बच्चों, Algae में सबसे पहले हम पढ़ेंगे जनरल कैरेक्टर। Algae के अंदर क्लोरोफिल मिलता है, इसलिए वो फोटोसिंथेसिस करता है और उसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन ऑटोट्रॉपिक होता है। अभी मैं कुछ easy easy point, general point cover कर रहा हूं, फिर मैं ब्रायोफाइट की लाइफ साइकिल समझाऊंगा, तब आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। सेकेंडरी प्रोटोनीमा पे जो बर्ड्स होती हैं वो जर्मिनेट करके लीफी गैमेटोफाइट बनाती हैं। प्राइमरी प्रोटोनीमा सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनाएगा और सेकेंडरी प्रोटोनीमा में जो बर्ड्स होती हैं वो जर्मिनेट करके लीफी गैमेटोफाइट बनाती हैं। Algae मोस्टली कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं। यूलोथ्रिक्स एक फिलामेंटस Algae है, बट होगा तो मल्टी सेलुलर ही ना, लेकिन उसकी बॉडी दिखती कैसे है? फिलामेंट की तरह है। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो एक बार मैं फिर हाजिर हूं देहरादून से हमारे सफर को आगे बढ़ाने के लिए। तो बच्चों, आज जो चैप्टर मैं लेकर आया हूं उसका नाम है Plant kingdom. इसके बाद हम biological classification, then morphology and then living world, इस सीक्वेंस में आपके सामने आएंगे। बच्चों, ये जो चैप्टर है काफी कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है, काफी तकड़ा चैप्टर है और neet के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो आप पूरा का पूरा फोकस करना, चीजों को अच्छे से समझना और पूरा लेक्चर आप देखिएगा और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं आपको बहुत मजा आएगा। और ये वन शॉट neet के लिए बहुत सफिशिएंट है। आप अगर इसको कर लेते हैं तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो बच्चों, इस चैप्टर में हम सबसे पहले algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, ये सीक्वेंस रहेगा। उसके बाद में आपको artificial classification, natural classification, phylogenetic classification, cytotaxonomy, chemotaxonomy, karyotaxonomy, इन टर्म्स को एक्सप्लेन करूंगा। तो बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए, बिना एक्स्ट्रा मोटिवेट किए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। बच्चों, Algae में सबसे पहले हम पढ़ेंगे जनरल कैरेक्टर। Algae के अंदर क्लोरोफिल मिलता है, इसलिए वो फोटोसिंथेसिस करता है और उसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन ऑटोट्रॉपिक होता है। बट Algae के अंदर आपका जाइगोट का फॉर्मेशन भी होता है। तो ये तीनों की तीनों चीजें Algae के अंदर प्रेजेंट होती है। तो हमने यहां पे लिख दिया प्रेजेंट। ठीक, दूसरी चीज देखिए, embryo, seed and vascular tissue. Vascular tissue का मतलब जाइलम एंड फ्लोएम, जो Algae में एब्सेंट होता है। तो एम्ब्रियो नहीं मिलता, सीड नहीं मिलता और वैस्कुलर टिश्यू नहीं मिलता। तो आप यहां पे लिखेंगे एब्सेंट। आप यहां पर क्या लिखेंगे? एब्सेंट। उसके बाद आप यहां पर एक लाइन खींच सकते हैं इस तरीके से। आपने यहां पर एक लाइन खींची और एक लाइन आपने यहां पर खींची।
तो Algae की जो बॉडी है वो थैलॉइड होती है। बच्चों थैलॉइड का मतलब है इसमें root, stem and leaf absent होता है। तो Algae की अगर मैं बॉडी की बात करता हूं कि भैया Algae कैसा है, तो आप बोलेंगे Algae के लिए वर्ड थैलॉइड। थैलॉइड का मतलब क्या हुआ? थैलॉइड का मतलब होता है root, stem, leaves. Root, stem, leaf जो होता है एब्सेंट होता है। Next point, mostly algae mostly aquatic होते हैं, जिसमें वो फ्रेश वाटर भी होते हैं और मैरीन भी होते हैं। फ्रेश वाटर जहां नमक नहीं मिलता, मैरीन जहां पे नमक मिलता है, समुंदर। तो अगर मैं बोलता हूं मोस्टली कैसे हैं, तो आप बोलेंगे मोस्टली एक्वेटिक है। एक्वेटिक में दोनों कंडीशन है, आपकी फ्रेश वाटर भी है और आपके मैरीन वाटर भी है। Algae टेरेस्ट्रियल कंडीशन में भी पाए जा सकते हैं, बट मोस्टली एक्वेटिक होते हैं। बच्चों अदर हैबिटेट की अगर मैं बात करता हूं, Algae आपका मॉइस्ट स्टोन पे मिल सकता है, आपका Algae सॉइल में मिलेगा, आपका Algae वुड पर मिलेगा। तो यह आपको समझ में आ गया होगा। लाइकन, Algae फंगस के साथ भी मिल सकते हैं, Algae किसी के साथ भी मिल सकते हैं। लाइकन का मतलब क्या हुआ? लाइकन का मतलब हुआ एक ऐसी सिंबायोटिक रिलेशन। किस किस के बीच में सिंबायोटिक रिलेशन? सर Algae के बीच में और फंगस के बीच में। तो Algae और फंगस के बीच में एक सिंबायोटिक रिलेशन, जिसमें जो फंगस होता है वो Algae को शेल्टर प्रोवाइड करता है और जो Algae होता है वो फंगस को फूड प्रोवाइड करता है। ये दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। ऐसी रिलेशनशिप को बोलते हैं सिंबायोटिक, जिसके बारे में डिटेल में आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ाया जाएगा। एनिमल, Algae एनिमल के साथ भी आ सकता है, वो एनिमल के ऊपर भी मिल सकता है और एनिमल के अंदर भी मिल सकता है। तो ncert में लिखा हुआ है कि algae present on, algae present on, algae present on sloth bear, sloth bear animal के अंदर नहीं मिला, यहां पर एनिमल के ऊपर मिला। तो ऐसे Algae को हम बोलते हैं एपिजोइक Algae. ऐसे Algae को हम बोलते हैं एपिजोइक Algae और इसका एग्जाम्पल है ट्राइकोफिलस। क्या एग्जाम्पल है? ट्राइकोफिलस। तो बच्चों वो कौन सा Algae है, वो कौन सा Algae है आपका जो स्लॉथ बियर के ऊपर मिलता है? ट्राइकोफिलस। तो ये आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट आइए, form and size of algae. तो Algae के जो फॉर्म है, जो साइज है ऑफ Algae है, वो काफी वेरिएबल है। Form and size of algae, ठीक है, हम यहां लिख सकते हैं काफी वेरिएबल है, काफी वेरिएशन मिलती है। यूनिसेलुलर हो सकता है, कॉलोनियल हो सकता है, फिलामेंटस हो सकता है। तो अब हम चेक करते हैं, आपका जो क्लोरेला है वो आपका यूनिसेलुलर होता है और कैसा होता है, ये आपका नॉन मोटाइल होता है। क्लाइमोडोमोनास भी यूनिसेलुलर होता है और ये आपका मोटाइल है, मतलब इनमें फ्लैजिला मिलते हैं, ये मूवमेंट कर सकते हैं। यूलोथ्रिक्स जो होता है वो फिलामेंटस होता है, मतलब इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होता है यूलोथ्रिक्स का, एक फिलामेंट की तरह आपको दिखेगा, इस तरीके से एक फिलामेंट की तरह, ये इसके अंदर इसकी सेल्स हैं, इस तरीके से आपको यूलोथ्रिक्स दिखता है। तो यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा फिलामेंटस होता है, जिसमें यूलोथ्रिक्स मोटाइल होता है, स्पाइरोगायरा नॉन मोटाइल होता है। वॉल्वॉक्स जो है वो कॉलोनियल Algae होता है, कॉलोनी की फॉर्म्स में मिलते हैं। यहां पर जो सेल्स होती हैं वो कॉलोनी की फॉर्म्स में एक ग्रुप की फॉर्म में असेंबल होती है। तो वॉल्वॉक्स कॉलोनियल Algae है और ये आपका मोटाइल होता है। कुछ मैरीन फॉर्म्स होते हैं जिनकी बॉडी काफी बड़ी होती है। Few marine, few marine algae, few marine algae, few marine algae. तो कुछ मैरीन Algae होते हैं जो काफी बड़े होते हैं, जिनकी बॉडी काफी मैसिव होती है, मतलब उनकी बॉडी काफी लार्ज होती है। ऐसे Algae को बोलते हैं कैल्प्स। और कैल्प्स आते हैं किसमें? ब्राउन Algae में। तो जो ब्राउन Algae हैं वो मोस्टली मैरीन होते हैं। तो कुछ ब्राउन Algae की जो बॉडी है वो काफी बड़ी होती है, ऐसे ब्राउन Algae को आप बोलते हैं कैल्प्स। तो ये आपको समझ में आ गया। हमने देख लिया कौन मोटाइल है, कौन नॉन मोटाइल है, कौन यूनिसेलुलर है, कौन कॉलोनियल है, कौन फिलामेंटस है। आगे बढ़ते हैं।
फाइकोकोलाइड्स। बच्चों ये जो Algae होते हैं ये कुछ ऐसे सब्सटेंस प्रोड्यूस करते हैं जिनकी वाटर एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी होती है, उनको फाइकोकोलाइड और हाइड्रोकोलाइड बोलते हैं। तो बच्चों फाइकोकोलाइड और हाइड्रोकोलाइड जो होते हैं उनकी वाटर एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी होती है। पूरा कवर करेंगे एकदम डिटेल में, बस पूरा फोकस करना। तो phycocolloid, phyco means phyco word आया फाइकोलॉजी, Algae की स्टडी को बोलते हैं फाइकोलॉजी। तो फाइकोकोलाइड लिखना मत, फाइकोकोलाइड और हाइड्रोकोलाइड की वाटर एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी होती है। तो ग्रीन Algae, ब्राउन Algae और रेड Algae, ठीक। कहीं कहीं पर यहां स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है क्योंकि ये टाइप करवाया गया है, है ना, ये मैंने नहीं लिखा है, ये ऑपरेटर से टाइप करवाया गया है, तो कई बार टाइपिंग में एरर आ सकता है। वो एरर मैं खुद ठीक करता हुआ चलूंगा, जहां मुझे लगेगा कुछ गड़बड़ है मैं स्पेलिंग को ठीक कर दूंगा, ठीक। तो बच्चों फाइकोकोलाइड्स ग्रीन, ब्राउन और रेड। तो ग्रीन फाइकोकोलाइड प्रोड्यूस नहीं करता, ब्राउन प्रोड्यूस करता है और रेड प्रोड्यूस करता है। ब्राउन जो फाइकोकोलाइड प्रोड्यूस करता है उसका नाम है एल्जिन। रेड जो प्रोड्यूस करता है उसका नाम है अगार अगार। तो अब नेम ऑफ Algae, यहां हमें Algae का नाम याद नहीं रखना है, बिल्कुल भी याद नहीं रखना है। यहां हमें Algae का नाम याद रखना है। वो कौन सा Algae है? एक का नाम है ग्रेसिलेरिया और एक का नाम है जेलिडियम। तो हमें यहां पर Algae का नाम याद नहीं रखना है, यहां ये प्रोड्यूस नहीं करता। जो जो मैं आपको बताऊंगा बस वही आपको याद रखना है, ठीक है। यहां एल्गिन कौन प्रोड्यूस करता है याद नहीं रखना। अगार अगार कौन प्रोड्यूस करता है? ग्रेसिलेरिया और जेलिडियम। कैसा Algae है? रेड Algae है। यूज जो है, यूज में हमें सिर्फ अगार अगार का पढ़ना है। इसको हम यूज करते हैं मेकिंग आइसक्रीम, आइसक्रीम में इसको यूज किया जाता है और लैब के अंदर अगार अगार को यूज कराया जाता है ताकि आप इस पे बैक्टीरिया को, माइक्रोब्स को ग्रो करा सको। तो आपका दूसरा जो इसका यूज है फॉर ग्रोइंग माइक्रोब्स।
in lab. तो ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। यहां हमें कुछ नहीं करना है, यहां हमें कुछ नहीं करना है। तो कौन-कौन है जो आपके फाइकोकोलाइड प्रोड्यूस करते हैं? आपके ब्राउन है और रेड है। रेड में एग्जाम्पल याद रखना है, ब्राउन में नेम ऑफ फाइकोकोलाइड। तो यहां आप क्या लिखेंगे? यहां लिखेंगे नेम, तो नेम ऑफ फाइकोकोलाइड, ठीक। फूड, कुछ Algae हैं जिन्हें हम फूड के तौर पे यूज करते हैं। जैसे मैं आपको बोलता हूं कि, जैसे मैंने आपको बोला कि 70% of marine algae used as food, use as food, जिसमें पहला जो नाम है आपका वो नाम है आपका पी से। पहला नाम किससे है? पी से, और दूसरा नाम है एल से, तीसरा है एस से। तो पी से आपका जाएगा पोरफायरा, क्या जाएगा? पोरफायरा। एल से आपका जाएगा लेमिनेरिया और एस से आपका जाएगा सारगेसम, जिसमें पोरफायरा आपका रेड Algae है। कैसा Algae है? रेड Algae है। लेमिनेरिया और सारगेसम आपके ब्राउन Algae है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद है रिप्रोडक्शन। हम जनरल कैरेक्टर पढ़ रहे हैं। हम क्या पढ़ रहे हैं? जनरल कैरेक्टर पढ़ रहे हैं। इसके बाद हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। तो बच्चों वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, तो आपका रिप्रोडक्शन में पहला है वेजिटेटिव, दूसरा है एसेक्सुअल। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जिससे होता है वो है आपका फ्रेगमेंटेशन। क्या है? फ्रेगमेंटेशन। मतलब ये आपका कोई Algae है, इसमें से छोटा सा फ्रेगमेंट टूटेगा और ये फ्रेगमेंट एक नया Algae बना लेगा। फ्रेगमेंटेशन, इसके बारे में और कुछ नहीं पढ़ना है। दूसरा है एसेक्सुअल। तो asexual, uh, reproduction by, asexual reproduction by, asexual reproduction by motile spore. किसके थ्रू हो रहा है? Motile spore. तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के काफी सारे मेथड हैं, बट उसमें जो सबसे कॉमन मेथड है वो है आपका जूस्पोर। क्या है आपका? जूस्पोर। तो बच्चों जो जूस्पोर होती है आपकी, जूस्पोर होती है, मान लीजिए, मान लीजिए ये आपका एक Algae है, ठीक है, ये आपका क्या है? Algae है। इस Algae में ये आपकी प्रेजेंट है सेल। क्या प्रेजेंट है? सेल, ठीक है। ये Algae है, Algae में आपकी प्रेजेंट है सेल, ठीक। इनके अंदर आपकी, इन सेल्स के अंदर आपकी स्पोर्स फॉर्म्ड होती हैं। ये देखिए, ये आपकी स्पोर फॉर्म्ड हो गई और ये इस पे फ्लैजिला प्रेजेंट है, ये इस पे फ्लैजिला प्रेजेंट है। इनका नंबर एक नहीं होता, इनका नंबर काफी होता है, फोर हो सकते हैं, एट हो सकते हैं, ट्वेल्व हो सकते हैं, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं। तो आप देखिए, ये एक Algae है जिसका नाम है यूलोथ्रिक्स। और Algae मोस्टली कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं। यूलोथ्रिक्स एक फिलामेंटस Algae है, बट होगा तो मल्टी सेलुलर ही ना, लेकिन उसकी बॉडी दिखती कैसे है? फिलामेंट की तरह है। तो अपीयरेंस फिलामेंट की तरह है, है तो मल्टी सेलुलर। तो यूलोथ्रिक्स में काफी सारी सेल्स हैं, इन सेल्स के अंदर स्पोर का फॉर्मेशन हुआ और जो स्पोर आपकी इसके अंदर बनी उस स्पोर को हमने बोला जूस्पोर। और जूस्पोर के अंदर आपका क्या प्रेजेंट है? जूस्पोर के अंदर आपका फ्लैजिला प्रेजेंट है, इसलिए जूस्पोर कैसी होती है? मोटाइल होती है। कैसी होती है? मोटाइल। और ये जिस सेल के अंदर बनी है उस सेल का नाम है जूस्पोरेंजियम, उस सेल का नाम है जूस्पोरेंजियम। तो अब ये जूस्पोर क्या करेगी? यहां से बाहर आएगी, यहां से बाहर आएगी। उसके बाद जूस्पोर जो है वो जर्मिनेट करेगी और जर्मिनेट करने के बाद वो आपका बनाएगी एक नया Algae. तो जूस्पोर यूलोथ्रिक्स में जिस सेल के अंदर बनी उस सेल का नाम है जूस्पोरेंजियम। जूस्पोर जूस्पोरेंजियम से बाहर आई, जर्मिनेट की और एक नया Algae बनाया। जूस्पोर में फ्लैजिला है इसलिए ये मोटाइल होता है। तो asexual reproduction by motile spore जिसका नाम है जूस्पोर, और जूस्पोर सबसे कॉमन स्पोर है, कॉमन मेथड है, कॉमन मेथड है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कौन सा? जूस्पोर। तो बच्चों ये चीज समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं, सेक्स ऑर्गन। बच्चों मेल सेक्स ऑर्गन जो मिलता है Algae के अंदर उसका नाम है एंथ्रीडियम। क्या नाम है? एंथ्रीडियम। ठीक है, Algae के अंदर जो सेक्स ऑर्गन मिलता है, भाई Algae सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए Algae को सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना है। क्या करना है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना है। वेजिटेटिव आया, फिर एसेक्सुअल आया, और एसेक्सुअल के बाद आपका कौन सा रिप्रोडक्शन आएगा? एसेक्सुअल के बाद आपका आएगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो हमने हेडिंग डाल दी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो पहले आपने क्या पढ़ा?
सबसे पहले आप जनरल कैरेक्टर पढ़ रहे हैं, ठीक। जनरल कैरेक्टर में form and size of algae आपने पढ़ा, आपने फाइकोकोलाइड्स के बारे में पढ़ा, आपने फूड के बारे में पढ़ा, आपने रिप्रोडक्शन में वेजिटेटिव एसेक्सुअल पढ़ा, अब आप पढ़ रहे हैं सेक्सुअल। तो Algae के अंदर भाई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए गैमेट्स चाहिए, और गैमेट्स जिस जगह पर फॉर्म्ड होंगे उनको हम बोल रहे हैं सेक्स ऑर्गन। तो मेल सेक्स ऑर्गन का नाम है एंथ्रीडियम। क्या नाम है? एंथ्रीडियम। एंथ्रीडियम में क्या फॉर्म्ड होगा? एंथ्रीडियम के अंदर आपके मेल गैमेट्स बनेंगे। क्या बनेंगे? Male gametes. फीमेल का नाम है आपका ऊगोनियम। क्या नाम है? ऊगोनियम। ऊगोनियम क्या बनाएगा? ऊगोनियम आपका बनाएगा फीमेल गैमेट। ऊगोनियम के अंदर बनेगा फीमेल गैमेट। बच्चों सेक्स ऑर्गन की कवरिंग को जैकेट बोलते हैं। तो इन सेक्स ऑर्गन के चारों तरफ जो कवरिंग है वो नहीं मिलती, मतलब इनके सराउंडिंग में जैकेट नहीं मिलती। तो सेक्स ऑर्गन की कवरिंग को क्या बोलते हैं? सेक्स ऑर्गन की कवरिंग को आप बोलते हैं जैकेट। तो यहां पर जो जैकेट है वो एब्सेंट होती है, तो इसके जो सेक्स ऑर्गन है वो जैकेट लेस होते हैं। एंथ्रीडिया और ऊगोनिया के सराउंडिंग में कवरिंग नहीं होती, इसलिए ये जैकेट लेस होते हैं। यूनिसेलर और मल्टीसेलर, ये जो सेक्स ऑर्गन होते हैं ये सेक्स ऑर्गन आपके यूनिसेलर होते हैं। आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। तो सेक्स ऑर्गन कैसे हैं आपके? यूनिसेलुलर होते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, मेल पता चल गया, फीमेल पता चल गया, कवरिंग आपकी पता चल गई, आपको यूनिसेलुलर है या मल्टीसेलुलर है ये आपको पता चल गया। नोट, नोट में आपका एक क्या है? एक्सेप्शन है। क्या है? एक्सेप्शन है। क्या एक्सेप्शन है? एक्सेप्शन है आपका कारा। क्या है? कारा। अब कारा कैसा Algae है? अगर मैं आपसे बोलूं कि कारा एक्सेप्शन कैसे है, कारा इसका एक्सेप्शन कैसे है, देखिए कारा के अंदर, कारा किस टाइप का Algae है? कारा आपका ग्रीन Algae है। कारा आपका ग्रीन Algae है। यहां मेल सेक्स ऑर्गन को बोलते हैं एंथ्रीडियम, और इस एंथ्रीडियम का एक और नाम है जिसको आप ग्लोब्यूल बोलते हैं। तो एंथ्रीडिया का नाम है ग्लोब्यूल। तो बच्चों कारा के अंदर, कारा के अंदर यहां हम लिख देते हैं मेल सेक्स।
organ, female sex organ, male sex organ, female sex organ. तो फीमेल सेक्स ऑर्गन का नाम है ऊगोनियम और इसी को आप बोलते हैं नोक्यूल। बच्चों कारा भी Algae है, इनमें भी सेक्स ऑर्गन है, बट इनके सेक्स ऑर्गन के चारों तरफ कवरिंग मिलती है, मतलब इनके सेक्स ऑर्गन जैकेटेड होते हैं। तो Algae के सेक्स ऑर्गन जैकेटलेस होते हैं, बट जो कारा है, जो कि आपका कैसा Algae है, ग्रीन, इसके सेक्स ऑर्गन जैकेटेड होते हैं और इसके सेक्स ऑर्गन आपके जैकेटेड होते हैं। और वो सेक्स ऑर्गन कैसे होते हैं, मल्टीसेलर होते हैं। तो कारा के जो सेक्स ऑर्गन है वो कैसे हैं, मल्टीसेलर हैं। बट हमने पढ़ा था कि Algae के जो सेक्स ऑर्गन है जनरली वो कैसे मिलते हैं, वो आपके यूनिसेलुलर मिलते हैं। बट जो कारा है, कारा के सेक्स ऑर्गन आपके मल्टीसेलुलर हैं। तो बच्चों कारा आपका एक्सेप्शन हो गया। नेक्स्ट हम चलते हैं, पोजीशन और देख लेते हैं, हम पोजीशन और देख लेते हैं। ध्यान से देखिएगा, जब आप कारा को देखोगे, ठीक है, जब आप कारा को देखोगे तो कारा के अंदर एक बार सेक्स ऑर्गन की पोजीशन पूछी गई थी, ठीक है। तो बच्चों यहां पर है आपका नीचे मेल सेक्स ऑर्गन और ऊपर है फीमेल सेक्स ऑर्गन। तो कारा में यह है आपका नोक्यूल, तो नोक्यूल ऊपर होता है और ये है ग्लोब्यूल। तो बच्चों नोक्यूल की जो पोजीशन है वो आपकी अपर है और इसकी जो पोजीशन है वो लोअर है। तो कारा में ग्लोब्यूल मतलब मेल सेक्स ऑर्गन की पोजीशन लोअर होती है और नोक्यूल फीमेल सेक्स ऑर्गन की पोजीशन अपर होती है। टाइप ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, हम अभी जनरल कैरेक्टर ही पढ़ रहे हैं, इसके बाद हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। Type of sexual reproduction, isogamous, anisogamous, oogamous, both gamete brown. देखो जैसे यहां इन्होंने ब्राउन गैमेट लिख दिया, ठीक है, यहां इन्होंने गलती से ब्राउन गैमेट टाइप कर दिया है बच्चों, तो यहां आपका आएगा मेल गैमेट, फीमेल गैमेट और एग्जाम्पल। देखिए आइसोगैमस, बच्चों मेरे पास, मेरे पास आपके मेल गैमेट और फीमेल गैमेट, अगर दोनों फ्यूजिंग गैमेट, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हैं, एक जैसे दिखते हैं, तो आप इसको बोलते हैं आइसोगैमस। तो आइसोगैमस क्या होता है? बोथ फ्यूजिंग गैमेट, मतलब both male and female gamete, both male and female gamete दोनों के दोनों एक जैसे दिखेंगे। तो मॉर्फोलॉजिकली कैसे हो गए? मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हो गए। इसको बोलते हैं आइसोगैमस। यहां पर दोनों फ्यूजिंग गैमेट मॉर्फोलॉजिकली और फिजियोलॉजिकली कैसा? फिजियोलॉजिकली कैसे होते हैं? डिसिमिलर होते हैं। कैसे होते हैं? डिसिमिलर। मतलब आप देखिए, ये क्या दोनों उंगलियां एक जैसी हैं? नहीं। तो इसमें एक मेल गैमेट है, एक फीमेल गैमेट है, दोनों की मॉर्फोलॉजी कैसी हो गई? अलग-अलग हो गई। फिजियोलॉजी का मतलब क्या हुआ? मेल गैमेट ज्यादा एक्टिव होता है, जो मेल गैमेट होता है आपका वो ज्यादा एक्टिव है, तो मेल गैमेट ज्यादा एक्टिव होता है। फीमेल गैमेट जो होता है वो आपका लेस एक्टिव होता है। तो दोनों की फिजियोलॉजी भी अलग-अलग हो गई। एनाइसोगैमस। ऊगैमस जो है, ऊगैमस जो है आपका वो एनाइसोगैमस का ही एडवांस फॉर्म है। तो ऊगैमस जो होता है, ऊगैमस जो होता है इसके अंदर भी आपके जो गैमेट्स होते हैं वो डिसिमिलर होते हैं। कैसे होते हैं? डिसिमिलर होते हैं। तो यहां पर भी आपके मॉर्फोलॉजिकली कैसे हैं? डिसिमिलर होते हैं। तो ऊगैमस भी आपका किसका मॉडिफिकेशन है? एनाइसोगैमस। और क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो मैं अभी आपको बताऊंगा। बच्चों आइसोगैमस में जो मेल गैमेट है, आइसोगैमस के अंदर ध्यान से देखिएगा, मेल गैमेट मोटाइल भी हो सकता है और नॉन मोटाइल भी हो सकता है। ठीक, मेल गैमेट मोटाइल भी हो सकता है और नॉन मोटाइल भी हो सकता है। तो अगर मैं आपको बोलता हूं कि इसके अंदर मोटाइल भी हो सकता है, नॉन मोटाइल भी हो सकता है, ठीक। फीमेल गैमेट, फीमेल गैमेट देखिएगा, फीमेल गैमेट देखिएगा। तो अगर मैं आपको बोला मेल गैमेट आपका कैसा है, मोटाइल भी हो सकता है और नॉन मोटाइल भी हो सकता है, ठीक। उसके बाद मैं आपको बोला फीमेल गैमेट, तो फीमेल गैमेट जो है वो भी मोटाइल हो सकता है और नॉन मोटाइल हो सकता है। तो ध्यान से देखिएगा, ठीक है।
आइसोगैमस में मेल गैमेट मोटाइल भी हो सकता है, नॉन मोटाइल भी हो सकता है, फीमेल गैमेट मोटाइल भी हो सकता है और नॉन मोटाइल भी हो सकता है। अगर मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों के दोनों मोटाइल हैं, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों के दोनों मोटाइल हैं, तो यहां पर एग्जाम्पल आता है आपका यूलोथ्रिक्स। क्या आएगा? यूलोथ्रिक्स। यूलोथ्रिक्स में दोनों फ्यूजिंग गैमेट जो हैं आपके मोटाइल हैं, ठीक है, तो मतलब उनमें फ्लैजिला प्रेजेंट है, उनमें फ्लैजिला प्रेजेंट है। लेकिन स्पाइरोगायरा जो होता है, कौन होता है? स्पाइरोगायरा, और ये भी आपका क्या है? ये भी है आपका स्पाइरोगायरा। तो बच्चों स्पाइरोगायरा फिलामेंटस Algae है जो मैंने भी आपको बताया था। स्पाइरोगायरा में दोनों फ्यूजिंग गैमेट नॉन मोटाइल होते हैं, लेकिन यूलोथ्रिक्स में दोनों फ्यूजिंग गैमेट आपके मोटाइल होते हैं। तो एग्जाम्पल में आपका आ गया यूलोथ्रिक्स और दूसरा आपका आ गया स्पाइरोगायरा। यूलोथ्रिक्स में गैमेट जो है वो मोटाइल है क्योंकि वहां फ्लैजिला प्रेजेंट है, इसलिए आप फ्लैजिलेटेड बोलेंगे और यहां आप बोलेंगे नॉन फ्लैजिलेटेड। तो बच्चों मोटाइल मेल और फीमेल गैमेट आपके यूलोथ्रिक्स में मिले और नॉन मोटाइल आपके स्पाइरोगायरा में मिले, तो आपको यह समझ में आ गया। अब यहां पर देखिए, यहां पर मेल गैमेट जो होता है, मेल गैमेट जो होता है वो आपका यूजुअली कैसा होता है? मोटाइल होता है। और फीमेल गैमेट यूजुअली कैसी होती है? आपकी नॉन मोटाइल होती है। और इसका एग्जाम्पल दिया है एनसीईआरटी में यूडोरीना। यूडोरीना एक ग्रीन Algae है। कैसा Algae है? एक ग्रीन Algae है, एक कॉलोनियल Algae है, कॉलोनियल Algae है, एक मोटाइल Algae है। तो यूडोरीना तीन चार साल पहले ही एनसीईआरटी में ऐड हुआ है, तो इसके बारे में याद रखना। ग्रीन Algae है, कॉलोनियल Algae है और मोटाइल Algae है। तो एनाइसोगैमस आपको समझ में आ गया। तीसरा है ऊगैमस। ऊगैमस के अंदर देखिएगा क्या होता है। ऊगैमस में जो मेल गैमेट होता है, ऊगैमस में जो मेल गैमेट होता है वो यूजुअली कैसा होता है? यूजुअली मोटाइल होता है। बट मेल गैमेट जो होता है, but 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 in red algae, In red algae male gamete is non motile. Male gamete कैसा है? नॉन मोटाइल है। तो बच्चों ऊगैमस अगर आपसे कोई पूछे तो उसमें मेल गैमेट यूजुअली मोटाइल होते हैं, लेकिन रेड Algae के अंदर ऊगैमस रिप्रोडक्शन मिलता है जहां पर मेल गैमेट नॉन मोटाइल होते हैं। इसका मतलब मेल गैमेट मोटाइल भी हो सकता है और नॉन मोटाइल भी हो सकता है, बट मेनली कैसा होगा? मेनली मोटाइल होगा। तो मेल गैमेट मोटाइल होता है और स्मॉल होता है। साइज में कैसा होता है? स्मॉल होता है। फीमेल गैमेट जो होती है, फीमेल गैमेट जो होती है वो ऑलवेज, फीमेल गैमेट जो होती है वो ऑलवेज कैसी होती है? नॉन मोटाइल होती है। तो रेड Algae में मेल गैमेट भी नॉन मोटाइल, फीमेल गैमेट भी नॉन मोटाइल। बाकी जो Algae हैं उनमें मेल गैमेट मोटाइल और female gamete non motile. Non motile है और साइज कैसा है? लार्ज साइज होता है। तो अच्छे से समझ में आ गया होगा। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है आपका कारा, वॉल्वॉक्स, फ्यूकस और पॉलीसिफोनिया। क्या बोलेंगे? पॉलीसिफोनिया। तो बच्चों कौन कौन से एग्जाम्पल हुआ? Chara, Volvox, Fucus and Polysiphonia, जिसमें कारा और वॉल्वॉक्स जो है वो आपके ग्रीन Algae है, फ्यूकस जो है वो आपका ब्राउन Algae है और पॉलीसिफोनिया जो है वो आपका रेड Algae है। तो आप देखिए एकदम शानदार टेबल की फॉर्म में पूरा का पूरा हो गया। नेक्स्ट चलते हैं लाइफ साइकिल। बच्चों ज्यादातर Algae जो होते हैं, मोस्ट ऑफ द Algae, ज्यादातर Algae जो हैं वो कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। तो most of the algae haploid, but आप आगे जाके पढ़ेंगे कि एक Algae है जिसका नाम है फ्यूकस, और फ्यूकस कैसा Algae है? बी ए, बी ए मतलब ब्राउन Algae. और फ्यूकस कैसा होता है? फ्यूकस आपका डिप्लॉइड होता है। ठीक, Algae की मोस्ट ऑफ द Algae में जो लाइफ साइकिल है, मोस्ट ऑफ द Algae में जो लाइफ साइकिल है वो हैप्लॉन्टिक होती है। अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि हैप्लॉन्टिक का मतलब क्या है।
मेन बॉडी जो होती है वो मेन बॉडी होती है आपकी गैमेटोफाइट। क्या होती है? गैमेटोफाइट। और गैमेटोफाइट कैसा स्ट्रक्चर है? हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है, ग्रीन कलर का होता है। और क्या प्रोड्यूस करता है गैमेटोफाइट? वो स्ट्रक्चर होता है जो आपका प्रोड्यूस करता है गैमेट, और गैमेट हैप्लॉइड होते हैं। तो गैमेट हैप्लॉइड है, इसका मतलब गैमेटोफाइट भी हैप्लॉइड होना चाहिए। तो ज्यादातर Algae में मेन बॉडी गैमेटोफाइट होती है। गैमेटोफाइट हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है, ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर है, और ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो Algae में गैमेट प्रोड्यूस करता है। तो इस बॉडी पर गैमेट का फॉर्मेशन होता है, इसका मतलब इसी बॉडी पर सेक्स ऑर्गन मिलते होंगे। अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो मान लीजिए Algae है, ये आपका Algae की मेन बॉडी है जिसको आप बोलते हैं गैमेटोफाइट। क्या बोलते हैं? गैमेटोफाइट। और गैमेटोफाइट पर होते हैं सेक्स ऑर्गन। ये रहा एक सेक्स ऑर्गन और ये रहा दूसरा सेक्स ऑर्गन। तो ये सब आपके क्या हैं? ये हैं आपके सेक्स ऑर्गन। एक सेक्स ऑर्गन का नाम है मेल सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडियम, इसका नाम हो गया आपका एंथ्रीडियम, और इसका नाम हो गया ऊगोनियम। तो बच्चों एंथ्रीडियम ऊगोनियम सेक्स ऑर्गन है, इनके अंदर गैमेट का फॉर्मेशन होता है और ये सेक्स ऑर्गन गैमेटोफाइट स्ट्रक्चर पर मिलते हैं। फर्टिलाइजेशन मोस्टली जो होता है एक्सटर्नल होता है, मतलब पानी में होता है। कहां पर होता है? पानी में होता है। मेल गैमेट भी पानी में होगा, फीमेल गैमेट भी पानी में होगा, वहां इनका मिलन होगा जिसको आप फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। ठीक, मोस्टली आपका फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, बट ऐसा नहीं है कि इंटरनल नहीं होता होगा। जहां फर्टिलाइजेशन ऊगोनियम में होगा वहां इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा। कहां होगा? ऊगोनियम में होगा। मतलब मेल गैमेट यहां से निकलता होगा और ऊगोनियम के अंदर जाता होगा, वहां आप इंटरनल बोलेंगे। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो आप बोलेंगे यूलोथ्रिक्स, आप बोलेंगे स्पाइरोगायरा, आप बोलेंगे क्लेमाइडोमोनास। तो ज्यादातर Algae हैप्लॉइड होते हैं, उनकी लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक होती है, मेन बॉडी गैमेटोफाइट है और ज्यादातर Algae में फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है। तो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के एग्जाम्पल हैं यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, क्लाइमोडोमोनास। अब जरा समझते हैं कि हैप्लॉन्टिक का मतलब क्या है।
नेक्स्ट हेडिंग है हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। तो इसको समझिएगा, हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल क्या है, ध्यान से समझिएगा, पूरा अच्छे से समझिएगा। बच्चों मेरे पास एक स्ट्रक्चर है, मेरे पास एक स्ट्रक्चर है, ये रहा एक स्ट्रक्चर, ये रहा स्ट्रक्चर, ठीक। इस स्ट्रक्चर, ये ग्रीन कलर का है, इसको मैंने बोला गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट होते हैं हैप्लॉइड। कैसे होते हैं? हैप्लॉइड, ठीक। गैमेटोफाइट पर प्रेजेंट है सेक्स ऑर्गन, ये मैंने आपके बनाए सेक्स ऑर्गन। इस सेक्स ऑर्गन का नाम है एंथ्रीडियम, मेल सेक्स ऑर्गन। क्या नाम है? एंथ्रीडियम। और ये फीमेल सेक्स ऑर्गन है जिसका नाम है ऊगोनियम। तो बच्चों एंथ्रीडियम क्या प्रोवाइड करेगा? गैमेटोफाइट हैप्लॉइड है, इसका मतलब यहां से जो गैमेट बनेंगे, यहां से जो गैमेट बनेंगे, ये बनेगा मेल गैमेट और ये बनेगा फीमेल गैमेट। एफजी मतलब मेल, एफजी मतलब फीमेल गैमेट, एमजी मतलब मेल गैमेट। तो ये आपके क्या प्रोड्यूस हुए बच्चों? ये आपके प्रोड्यूस हुए हैं गैमेट्स। और गैमेट्स कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है क्या आपका गैमेटोफाइट। तो हैप्लॉइड स्ट्रक्चर से हैप्लॉइड गैमेट बन रहे हैं, इसका मतलब क्या प्रोसेस हुआ होगा? इसका मतलब प्रोसेस हुआ होगा माइटोसिस। कौन सा प्रोसेस हुआ? माइटोसिस। तो बच्चों gametophyte main plant body haploid है, गैमेट्स हैप्लॉइड है, तो हैप्लॉइड से हैप्लॉइड स्ट्रक्चर तभी बन सकता है जब माइटोसिस हुआ हो। और इस प्रोसेस को, गैमेट फॉर्मेशन को, ये जो प्रोसेस है गैमेट फॉर्मेशन, इस प्रोसेस को बोलते हैं गैमेटोजेनेसिस। क्या बोलते हैं? गैमेटोजेनेसिस। अब आप देखिए इसके बाद क्या होगा। इसके बाद इनमें हो जाएगा फर्टिलाइजेशन। तो इस नेक्स्ट जो प्रोसेस हुआ वो आपका हुआ फर्टिलाइजेशन। तो बच्चों फर्टिलाइजेशन के बाद, जिसको आप कई जगह पे लिख देते हैं सिनगैमी, क्या लिख देते हैं? सिनगैमी। और आपकी जो चीज बनी, आपकी जो चीज बनी उसको हमने बोला जाइगोट। और जाइगोट आपका कैसा है? टू एन है, एन और एन टू एन है, ठीक। जाइगोट से एम्ब्रियो नहीं बनेगा, जाइगोट से एम्ब्रियो नहीं बनेगा। तो बच्चों जाइगोट से आपका एम्ब्रियो नहीं बनता। तो जाइगोट जो है आपका, जाइगोट में आपका हुआ मियोसिस। क्या हुआ? मियोसिस। अब आप बताओ, जाइगोट में मियोसिस हुआ तो मियोसिस से क्रोमोसोम का नंबर हाफ होता है, तो जो स्ट्रक्चर आपका अभी बनेगा वो स्ट्रक्चर आपका बना स्पोर, और स्पोर कैसा स्ट्रक्चर बना? स्पोर बना एन। स्पोर कैसा बना? एन, क्योंकि वो मियोसिस से बना। स्पोर आपका एन बना और स्पोर ने जर्मिनेट किया और जर्मिनेट करके गैमेटोफाइट बनाया। स्पोर ने क्या किया? Spore germinate to form gametophyte, germinate to form gametophyte. बताओ मियोसिस कहां हुआ? मियोसिस जाइगोट के अंदर हुआ। मियोसिस कहां हुआ? मियोसिस आपका जाइगोट के अंदर हुआ, इसलिए आप इसको बोलते हैं zygotic meiosis. Zygotic meiosis. Meiosis कहां हुआ बताइए? मियोसिस कहां हुआ? मियोसिस जाइगोट के अंदर हुआ। ठीक, पहली चीज तो ये हो गई। जो भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होते हैं, जो भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होते हैं, जो भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होते हैं वो गैमेटोफिटिक होते हैं। कैसे होते हैं याद रखना, जो भी स्ट्रक्चर हैप्लॉइड होते हैं वो गैमेटोफिटिक होते हैं, और जो भी आपके डिप्लॉइड स्ट्रक्चर होते हैं वो आपके स्पोरोफिटिक होते हैं। तो आप बताओ स्पोरोफिटिक स्ट्रक्चर आपका सिर्फ क्या है? यहां पर स्पोरोफिटिक स्ट्रक्चर आपका सिर्फ जाइगोट है, क्योंकि पूरी लाइफ साइकिल में सिर्फ जाइगोट ही डिप्लॉइड है, सिर्फ जाइगोट ही डिप्लॉइड है। तो बच्चों आपका पूरी लाइफ साइकिल में सिर्फ एक ही स्ट्रक्चर है जो स्पोरोफिटिक जनरेशन को रिप्रेजेंट करता है, जिसका नाम है जाइगोट। बाकी आप देखिए एन स्ट्रक्चर काउंट करिए, एन स्ट्रक्चर काउंट करिए, गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर काउंट करिए, एक, दो, तीन। तो हैप्लॉइड कितने हैं? हैप्लॉइड है तीन। अब जरा डिप्लॉइड स्ट्रक्चर काउंट करिए, डिप्लॉइड सिर्फ एक है, कौन है? जाइगोट। तो बच्चों ज्यादा स्ट्रक्चर कौन से हैं? ज्यादा स्ट्रक्चर हैप्लॉइड हैं, इसलिए लाइफ साइकिल क्या है? इसलिए लाइफ साइकिल है आपकी haplontic. Main plant body gametophyte क्यों है? क्योंकि ज्यादा स्ट्रक्चर आपके हैप्लॉइड हैं। मेन Plant बॉडी जो है आपकी वो कैसी है? मेन Plant बॉडी आपकी गैमेटोफिटिक है।
क्यों है? क्योंकि ज्यादा जो स्ट्रक्चर है वो हैप्लॉइड वाले बन रहे हैं, ज्यादा हैप्लॉइड वाले बने इसलिए हैप्लॉन्टिक है। स्पोरोफाइट जो होता है वो नॉन ग्रीन होता है। कैसा होता है? नॉन ग्रीन होता है। तो बच्चों क्वालिटी के साथ लाइफ साइकिल भी आपको समझ में आ गई, अच्छे से समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं। गैमेटोफाइट मैंने आपको बता दिया वहां पर कि गैमेटोफाइट जो है वो मेन बॉडी है ज्यादातर Algae की, जो क्या प्रोड्यूस करता है, जो आपका गैमेट प्रोड्यूस करता है। ठीक है, क्या प्रोड्यूस करता है? गैमेट प्रोड्यूस करता है। और ये आपका कैसा है? ग्रीन है। स्पोरोफाइट आपका नॉन ग्रीन है और ये स्पोर प्रोड्यूस करता है। क्या प्रोड्यूस करता है? स्पोर प्रोड्यूस करता है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, 50% फोटोसिंथेसिस जो होता है, 50% फोटोसिंथेसिस Algae के द्वारा होता है। तो 50% फोटोसिंथेसिस किसके द्वारा है? Algae के द्वारा है। तो 50% फोटोसिंथेसिस Algae के द्वारा है, और जब Algae फोटोसिंथेसिस करेंगे तो वो ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे, जिसकी वजह से level of oxygen in water क्या होगा? इंक्रीज होगा। तो ये आपके कैसे हैं? ये आपके प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं, क्योंकि ये खाना बनाते हैं और उस खाने पर बहुत सारे एनिमल डिपेंड हैं। तो अगर मैं कह सकता हूं most of the animal, most of animals depends upon algae for food. तो ज्यादातर एनिमल्स जो होते हैं वो Algae पर डिपेंड करते हैं फूड के लिए। तो आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आइए, अब है आपका क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ Algae. तो क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे किया गया? क्राइटेरिया बहुत सारे थे। पहला क्राइटेरिया जो सबसे मेन क्राइटेरिया है वो है आपका पिगमेंट। क्या है? पिगमेंट। तो क्लासिफिकेशन के क्राइटेरिया बहुत थे, आपका हो गया पिगमेंट्स। पिगमेंट्स आपका मेन क्राइटेरिया है। इसके अलावा है आपका स्टोर्ड फूड। इन Algae में कौन-कौन से फूड स्टोर्ड होते हैं। उसके बाद है आपका सेल वॉल कॉम्पोजिशन। क्या है? सेल वॉल कॉम्पोजिशन। और इसके बाद है आपका फ्लैजला, कि किन में कितने फ्लैजला मिलेंगे या मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, या फिर स्टोर्ड फूड क्या है, या फिर सेल वॉल का कॉम्पोजिशन क्या है, या फिर पिगमेंट कौन से हैं। तो बच्चों क्लोरोफाइसी का मतलब होता है ग्रीन Algae, फियोफाइसी का मतलब है ब्राउन Algae, रोडोफाइसी का मतलब है रेड Algae. पीछे फाइसी लगा हुआ है, फाइसी लगा हुआ है, फाइसी किसका सफिक्स होता है? क्लास का सफिक्स होता है, मतलब ये क्लासेस लिखी हुई हैं। क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी, ये सब क्या लिखी हैं? ये क्लास लिखी है। तो कितनी क्लास में डिवाइड किया? तीन में डिवाइड किया। आगे चलते हैं, पिगमेंट। बच्चों इसमें पिगमेंट मिलता है क्लोरोफिल ए बी, यहां मिलता है क्लोरोफिल ए सी और यहां मिलता है क्लोरोफिल ए डी। तो chlorophyll A B, chlorophyll A C, chlorophyll A D. Colour की हम बात करते हैं, स्पेलिंग ठीक कर लेना कलर की। कलर की हम बात करते हैं, ये जो है आपका, ये आपका ग्रास ग्रीन कलर होता है, ये आपका ग्रास ग्रीन कलर है, ये आपका ऑलिव ग्रीन से olive green to olive green to different shade of brown, different shade of brown, वो डिपेंड करता है पिगमेंट के बेसिस पर। और ये है आपका कौन सा कलर है? ये है रेड कलर। बच्चों शेप ऑफ क्लोरोप्लास्ट, तो यहां पे शेप काफी टाइप के होते हैं। आपके डिस्क टाइप का क्लोरोप्लास्ट हो सकता है, आपका, आपका कप लाइक हो सकता है, ठीक है, आपका रेटिकुलेट हो सकता है, ठीक है, आपका, आपका गर्डल शेप हो सकता है। कैसा हो सकता है? गर्डल शेप हो सकता है, ठीक है, आपका स्टार शेप भी हो सकता है। कैसा हो सकता है? स्टार शेप हो सकता है। और भी बहुत सारे टाइप हैं, आपका स्पाइरल शेप भी हो सकता है। तो अलग-अलग आपके शेप मिल सकते हैं, ठीक है। यहां हमें शेप नहीं पढ़ना है, जहां मैं आपको मना करूंगा वहां आपको नहीं पढ़ना है, यहां नहीं पढ़ना है, यहां नहीं पढ़ना है, ठीक है। इसके आपको शेप याद रखने हैं। नेक्स्ट है आपका पायरेनॉइड। पायरेनॉइड समझिएगा क्या होता है। पायरेनॉइड का स्ट्रक्चर अगर मैं आपको बनाऊं तो पायरेनॉइड एक स्टोरेज बॉडी है जो फूड स्टोर करती है। तो पायरेनॉइड जो है आपकी स्टोरेज बॉडी है। अब आप देखिए आपको ब्लू कलर से भी दिखा, ब्लू उतना क्लियरली नहीं दिख रहा होगा, रेड कर देता हूं उसको, उसको रेड कर देता हूं। ये देखिए आपको रेड भी दिख रहा है और येलो भी दिख रहा है। ये आपकी पायरेनॉइड है। तो सेंटर में जो चीज होती है उसको बोलते हैं प्रोटीन, और बाहर येलो कलर से जो है वो है आपका स्टार्च। तो पायरेनॉइड क्या हुआ? पायरेनॉइड स्टोर्ड बॉडी हुई, खाने को स्टोर कर रही है। तो पायरेनॉइड के सेंटर में क्या है? पायरेनॉइड के सेंटर में प्रोटीन है, और प्रोटीन किससे सराउंड है? प्रोटीन किसके सराउंड है? Starch. Protein covered by starch. तो हम यहां लिख सकते हैं प्रोटीनेशियस सेंटर किससे कवर्ड है? किससे कवर्ड है? Covered by starch. Proteinaceous centre covered by starch. ठीक, यहां पर आपके पैरानॉइड एब्सेंट है। तो पैरानॉइड मेनली ग्रीन Algae में मिलते हैं। यहां पैरानॉइड आपके क्या है? एब्सेंट है, और यहां पर भी आपके पैरानॉइड एब्सेंट है। मेनली आपके मिलते हैं ग्रीन Algae में, यहां बहुत ही रेयर है या मिलेंगे नहीं। स्टोर्ड फूड की बात करते हैं, स्टोर्ड फूड की बात करते हैं तो बच्चों जो स्टोर्ड फूड है वो आपका मेनली स्टार्च है, और इसके साथ साथ आपका क्या है? Oil droplet. Oil droplet mainly starch है। ठीक, यहां हम बात करते हैं तो यहां स्टोर्ड फूड जो है वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होता है। कैसा कार्बोहाइड्रेट है? कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, जिसका नाम है लैमिनेरिन, और दूसरा है आपका मैनिटॉल। पूरा लिख के पढ़ाऊंगा, पूरा लिख के पढ़ाऊंगा। लैमिनेरिन, मैनिटॉल। और यहां आपका होता है फ्लोरिडियन स्टार्च। क्या होता है? Floridean starch. यह भी कार्बोहाइड्रेट है और यह आपका सिमिलर होता है। किसके सिमिलर होता है? यह आपका सिमिलर होता है, similar to, similar to amylopectin and glycogen. Amylopectin and glycogen. Amylopectin भी स्टार्च का कंपोनेंट है, ठीक, और स्टार्च कार्बोहाइड्रेट होता है, ग्लाइकोजन भी कार्बोहाइड्रेट होता है। तो यहां स्टोर्ड फूड फ्लोरियन स्टार्च, यहां लैमिनेरिन मैनिटल, यहां स्टार्च एंड ऑयल ड्रॉपलेट। इसकी जो सेल वॉल है उसमें प्रेजेंट है सेलुलोज। यहां पर सेलुलोजिक सेल वॉल है और वो वॉल कवर्ड होती है, सेलुलोजिक वॉल है जो कवर्ड होती है किससे? एल्जिन से। एल्जिन फाइकोकोलाइट था जो मैंने आपको बताया था। तो सेल वॉल में सेलुलोज है और एल्जिन है। यहां पर सेल वॉल में आपका।
सेलुलोज है, आपका पैक्टिन है और इसके अलावा आपका पॉलीसल्फेट एस्टर है। क्या है? Polysulphate ester. सेलुलोज, एल्गिन, यहां पर सेलुलोज है, पैक्टिन है, पॉलीसल्फेट एस्टर है। आ गया होगा समझ में। हैबिटेट की बात करता हूं, ये आपका फ्रेश वाटर में भी मिलेगा, ये आपका फ्रेश वाटर में भी मिलेगा, आपका मैरीन वाटर में भी मिलेगा। फियोफाइसी जो होता है वो मेनली कहां मिलता है? वो मेनली आपका होता है मैरीन वाटर। मेनली कहां होता है? मेनली कहां होता है आपका? मैरीन वाटर में होता है। कहां होता है? मैरीन वाटर में होता है। थोड़ा बहुत आपका मिल सकता है फ्रेश वाटर में, तो फ्रेश वाटर में आपका थोड़ा बहुत मिल सकता है। मैं सम कहूं या मैं रेयर कहूं, ठीक है, बहुत ही कम मिलता है, बहुत ही कम मिलता है। और इसके अलावा देखिए फ्रेश वाटर में आपका नमक नहीं होता, ठीक है, फ्रेश वाटर जो होता है आपका उसमें आपका नमक नहीं होता, मैरीन वाटर में आपका नमक होता है। और इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में तो आप इसको, इन दोनों के बीच में एक और वाटर होता है जिसको आप बोलते हैं ब्रैकिश वाटर। क्या बोलते हैं? ब्रैकिश वाटर, जिसमें नमक है बट मैरीन से कम है। फ्रेश में नमक नहीं है, नदियां, मैरीन समुंदर जहां नमक ज्यादा है और इनके बीच में पानी है ब्रैकिश, जिनमें नमक कम है। तो ब्राउन Algae ब्रैकिश वाटर में मिलता है, मैरीन में मिलता है, फ्रेश में मिलता है, मेनली मिलता है मैरीन में। और यहां फ्रेश वाटर में ये रेयर होते हैं। कैसे होते हैं? रेयर होते हैं। अब आप जरा यहां पर देखिए, रेड Algae में देखिए, रेड Algae में क्या होगा? तो बच्चों रेड Algae में आप देखिएगा, रेड Algae में आपसे बात करता हूं, रेड Algae में भी मेनली क्या है? रेड Algae में भी आपका मैरीन है मेनली, ठीक है। फ्रेश वाटर क्या है? फ्रेश वाटर आपका कुछ में मिलेगा, फ्रेश वाटर में आप लिख दीजिए सम, कुछ में मिलेगा। और ये भी आपका थोड़ा बहुत मिलता है कहां पर? ब्रैकिश वाटर में। कहां मिलता है? ब्रैकिश वाटर में मिलता है। तो देखिए पूरा समझ में आ गया होगा। फॉर्म की बात करता हूं, फॉर्म की बात करता हूं। क्लोरोफाइसी यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर में आपका आ गया था क्लेमाइडोमोनास। क्या आ गया था? क्लेमाइडोमोनास। और आपका आ गया है क्लोरेला। बच्चों कंफ्यूज मत होना, neet का बहुत फेमस क्वेश्चन है। ये है तो Algae, लेकिन इनको प्लांटे kingdom में नहीं रखा, इनको प्रोटिस्टा kingdom में रखा है, क्योंकि ncert में एग्जाम्पल मेंशन किया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। ये ग्रीन Algae हैं, बट इनको कहां रखा है? प्रोटिस्टा kingdom में रखा है। मैं आपको क्लोरोफाइसी में लिखा जरूर रहा हूं, बट इनका kingdom प्लांटे नहीं है, इन दोनों का kingdom प्रोटिस्टा है, याद रखना। क्यों है ये बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में बताऊंगा, ठीक है। कॉलोनियल में एग्जाम्पल था आपका वॉल्वॉक्स, ठीक है, और दूसरा एग्जाम्पल है आपका यूडोरिना। फिलामेंटस में आपका एग्जाम्पल था यूलोथ्रिक्स, और दूसरा एग्जाम्पल है आपका स्पाइरोगायरा। अब देखिए फियोफाइसी में जो बॉडी है, फियोफाइसी में जो बॉडी है, अब फियोफाइसी के अंदर जो बॉडी है वो सिंपल ब्रांच और फिलामेंटस हो सकती है। अब सिंपल ब्रांच और फिलामेंटस बॉडी कैसी होगी, देखिए जरा। सिंपल ब्रांच और फिलामेंटस बॉडी इस तरीके से आपको बॉडी दिखेगी, इस तरीके से ब्रांच और फिलामेंटस सिंपल आपको दिख रही है, आपको पता चल रहा है, आप इसको अच्छे से देख पा रहे हो। तो बॉडी सिंपल ब्रांच और फिलामेंटस हो सकती है। इसका एग्जाम्पल होता है एक्टोकार्पस। इसका एग्जाम्पल क्या हुआ? इसका एग्जाम्पल आपका हुआ एक्टोकार्पस। इसका एग्जाम्पल हुआ Ectocarpus. Profusely branch, profusely branch मतलब अजीब सी दिखेगी, प्रोफ्यूजली क्लियर नहीं दिखेगी। जैसे मैं आपको बोला इस तरीके से आपको बॉडी दिख रही है, ये देखिए इस तरीके से आपको बॉडी दिख रही है, प्रोफ्यूजली ब्रांच बड़ी दिख रही है, मैसिव दिख रही है, प्रोफ्यूजली ब्रांच। तो इसका एग्जाम्पल है आपका लैमिनेरिया। क्या एग्जाम्पल है? लैमि मतलब बॉडी काफी हॉच-पॉच सी दिखेगी, मैसी दिखेगी, बड़ी दिखेगी, मैसिव दिखेगी, क्लियरली नहीं दिखेगी। Profusely branch, profusely branch, body कैसी है? प्रोफ्यूजली ब्रांच है, ठीक है। यहां आप एग्जाम्पल बोल सकते हैं लैमिनेरिया। और इनकी हाइट, इनकी जो हाइट है आपकी वो 100 मीटर तक हो सकती है। तो आप जब इसको देखेंगे, आप इसको जब देखेंगे, हाँ 100 मीटर तक आपकी इनकी हाइट हो सकती है। तो बच्चों, तो कुछ ब्राउन Algae इतने बड़े होते हैं, कुछ ब्राउन Algae इतने बड़े होते हैं कि उनकी जो हाइट है वो 100 मीटर तक हो सकती है। तो ऐसे ब्राउन Algae, ऐसे ब्राउन Algae जैसे मैं लैमिनेरिया बोला।
मैं सार्गेसम बोला, मैं मैक्रोसिस्टिस बोला, तो बच्चों इनकी बॉडी काफी बड़ी होती है, ये काफी जाइंट होते हैं, ये काफी लार्ज होते हैं, और ऐसे ब्राउन Algae को आप बोलते हैं कैल्प्स। क्या बोलते हैं? कैल्प्स। तो समझ में आ गया होगा। वापस से यहां पर आ जाते हैं, ये हो गया मोस्टली। तो ये जो है आपके, ये मोस्टली आपके कहां पाए जाते हैं? अच्छा, फॉर्म की बात कर रहे हैं, फॉर्म की बात कर रहे हैं। मोस्टली जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं, बट यूनिसेलुलर भी हो सकता है, बट ऑल्सो यूनिसेलुलर। तो ये मोस्टली मल्टी सेलुलर होते हैं, बट ये यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इनकी थोड़ी कॉम्प्लेक्स होती है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इनका कैसा है? कॉम्प्लेक्स है। तो ये आप याद रखिएगा, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इनका कैसे होता है? आपका कॉम्प्लेक्स होता है। बच्चों बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूं, पूरा फोकस करना और अच्छे से समझना। ये Algae के पूरा कैरेक्टर हो गए आपके। नेक्स्ट पे हम चलते हैं। नेक्स्ट पे भी पूरा नहीं हुआ है अभी, तो और भी बचा हुआ है, ध्यान से देखिएगा। क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी और रोडोफाइसी। क्लोरोफाइसी बस होने वाला है, दो स्लाइड है। क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी, ध्यान से समझना बच्चों। इसकी जो बॉडी है, ठीक है, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी और रोडोफाइसी, तो इसमें आप देखिएगा यहां हमें पढ़ना है, इसके लिए हमें कुछ नहीं पढ़ना, ठीक है। यहां बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जो है आपका कॉम्प्लेक्स होता है, तो मैं यहां लिख सकता हूं कि जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब इसकी बॉडी कॉम्प्लेक्स होती है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा है? कॉम्प्लेक्स है। जो ब्राउन Algae होता है इसकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइड होती है। तो यहां पर अगर मैं आपसे बोलूं body divided into, body divided into three parts, तो ये किसके लिए बोला गया? ये फियोफाइसी के लिए बोला गया। कौन कौन से तीन पार्ट हैं? एक को मैंने बोला फ्रॉन्ड, एक को मैंने बोला स्टाइप और एक को मैंने बोला होल्ड फास्ट। तो बॉडी कितने पार्ट में डिवाइड हुई? तीन पार्ट में डिवाइड हुई। देखिए अगर मैं यहां पर डायग्राम बनाऊं, डायग्राम के लिए मैं यहां पर यूज कर लेता हूं डायग्राम। तो ये है इसका फ्रॉन्ड, ये है इसका फ्रॉन्ड, ये है स्टाइप और ये है इसका होल्ड फास्ट। तो बच्चों वो पार्ट जो आपको लीफ जैसा दिख रहा है, लीफ तो मिलेगी नहीं, लीफ लाइक, जो पार्ट लीफ लाइक दिखता है उसको फ्रॉन्ड बोलते हैं।
जो ये पार्ट है आपका स्टाइप, जो एक डंडे की तरह दिख रहा है और जो Algae को अटैचमेंट में हेल्प करता है, किसमें हेल्प करता है? अटैचमेंट में, उसको बोलते हैं होल्ड फास्ट। तो ये Algae किसी रॉक पर, किसी सबस्ट्रेटम पर, किसी पत्थर पर अटैच है, किसके थ्रू अटैच है? Hold fast. तो होल्ड फास्ट किसमें हेल्प करता है? अटैचमेंट टू रॉक, रॉक बोल सकते हैं जिसको मैं बोल रहा हूं सबस्ट्रेटम। फ्रंट जो पार्ट है वो फोटोसिंथेसिस करेगा, मतलब खाना बनाएगा, खाना बनाएगा, और उस फूड का जो कंडक्शन करता है, फूड का जो कंडक्शन करता है वो आपका करता है कौन? वो आपका करता है स्टॉक। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तीन पार्ट में बॉडी डिवाइड हो गई, frond, stipe and hold fast. Vegetative reproduction यहां पर किससे होता है? फ्रेगमेंटेशन से होता है। ठीक है, यहां भी किससे है? यहां भी आपका फ्रेगमेंटेशन से है और यहां भी आपका फ्रेगमेंटेशन से है। तो समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, एसेक्सुअल स्पोर। बच्चों एसेक्सुअल स्पोर जो है यहां पर जू स्पोर है, और भी होती है, यहां पर भी आपकी जू स्पोर है। यहां जू स्पोर जो है आपकी एसेक्सुअल स्पोर, यहां पर जो जू स्पोर है एब्सेंट है, तो यहां पर आपका जू स्पोर जो है वो एब्सेंट है, बट एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन यहां नॉन मोटाइल स्पोर के थ्रू होता है, but non motile spore present. तो जू स्पोर कहां मिलेगी? जू स्पोर आपकी ब्राउन Algae में मिलेगी और ग्रीन Algae में मिलेगी, और जू स्पोर में मिलते हैं फ्लैजला, इसलिए जू स्पोर कैसी होती है? जू स्पोर मोटाइल होती है, क्योंकि जू स्पोर में आपके फ्लैजला मिलते हैं। Number of flagella in zoospore. तो बच्चों यहां पर जो जू स्पोर होती है उसमें फ्लैजला का जो नंबर होता है वो 2 टू 8 होता है और उनकी जो लेंथ होती है वो बराबर होती है। तो 2 टू 8 कैसे फ्लैजला है? इक्वल फ्लैजला है। और कहां पर प्रेजेंट है? फ्लैजला टिप पर प्रेजेंट है, एपेक्स पे प्रेजेंट है। इसका मतलब फ्लैजला की जो पोजीशन है, फ्लैजला की जो पोजीशन है वो आपकी कहां है? एपिकल एंड है। कहां है? एपिकल एंड है। यहां पर जूस्पोर जो होती है वो आपकी पियर शेप होती है। कैसी होती है? पियर शेप होती है। और यहाँ फ्लैजला दो होते हैं और फ्लैजला कैसे होते हैं? अनइक्वल होते हैं, मतलब फ्लैजला की लेंथ बराबर नहीं है। तो यहाँ आपके जो फ्लैजला हैं वो आपके एपिकल एंड पे नहीं होते। जो आपके यहाँ फ्लैजला हैं, देखिए दो फ्लैजला हैं, एक फ्लैजला पे हेयर है, दूसरे फ्लैजला पे हेयर नहीं है। यहाँ फ्लैजला की लेंथ इक्वल नहीं होती। तो क्या ये एपिकल एंड पर है? नहीं, फ्लैजला जो है आपके यहाँ एपिकल एंड पे नहीं होते, यहाँ फ्लैजला जो होते हैं वो लेटरल एंड पे होते हैं। कहां होते हैं? लेटरल एंड पे होते हैं। यहां फ्लैजला एपिकल एंड पे होते हैं और यहां फ्लैजला आपके एब्सेंट होते हैं। इसलिए यहां asexual reproduction non motile spore से होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखिए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखिए, यहां पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आइसोगैमस से भी है, एनाइसोगैमस से भी है, ऊगैमस से भी है। यहां पर आइसोगैमस से भी है, एनाइसोगैमस से भी है और ऊगैमस से भी आपका होता है। ठीक है, मैं तीनों के एग्जाम्पल आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूं। तीनों के एग्जाम्पल, यहां आइसोगैमस नहीं होता, एनाइसोगैमस नहीं होता, यहां सिर्फ ऊगैमस होता है। क्या उनसा होता है? Oogamous. Iso aniso oogamous, iso aniso oogamous, यहां आपका सिर्फ होता है oogamous. Gametes are pear shape pyriform with lateral flagella. ये बात बोली गई है ब्राउन Algae के लिए। किसके लिए बोली गई है? अब ये मैं आपको बता चुका हूं गैमेट कैसे है, मोटाइल नॉन मोटाइल कैसे है, ये सब मैं आपको कहां बता चुका हूं, ये सब मैं आपको बच्चों स्टार्टिंग में अच्छे से यहां पर बता चुका हूं। आइसोगैमस के एग्जाम्पल बता चुका हूं, एनाइसोगैमस के एग्जाम्पल बता चुका हूं, ऊगैमस के एग्जाम्पल बता चुका हूं। तो ये वाली जो लाइन है, ये लाइन किसके लिए बोली? गैमेट्स पीरी, पियर या फिर पायरीफॉर्म शेप, जहां पर फ्लैजला लेटरल एंड पे होते हैं। जूस्पोर में फ्लैजला लेटरल एंड पे थे और गैमेट में भी फ्लैजला लेटरल एंड पर है। ये बात बोली गई है फियोफाइसी। आ गया होगा बच्चों समझ। Next, Chlorophyceae, Phaeophyceae, Rhodophyceae. Greater concentration, greater concentration, इसके लिए हमें नहीं पढ़ना है कुछ, इसके लिए हमें कुछ नहीं पढ़ना है। ग्रेटर कॉन्सेंट्रेशन, तो बच्चों रेड Algae जो होता है, जहां तापमान थोड़ा ज्यादा होता है, गर्म एरिया, वार्मर एरिया, तो ग्रेटर कॉन्सेंट्रेशन में रेड Algae जो होते हैं वो आपके प्रेजेंट होते हैं कहां पर? वार्मर रीजन में, body well lighted region and depth. ये बात किसके लिए बोली गई है? ये बात बोली गई है रेड Algae के लिए। तो भैया जो रेड Algae होते हैं, हाँ जो रेड Algae होते हैं, एक और चीज, जब हम पिगमेंट में जाएँगे, पिगमेंट में आप एक चीज और ऐड कर लीजिए यहां पर ए सी, और आपका यहां पर मिलता है आपका फ्यूकोजेंथिन। क्या बोलते हैं? फ्यूकोजेंथिन। तो यहां आपका क्या मिलता है? यहां आपका मिलता है कैरोटिन मिलता है और आपका मिलता है जेंथोफिल। तो बच्चों जेंथोफिल का जो एग्जाम्पल है, जेंथोफिल का जो एग्जाम्पल है वो है आपका फ्यूकोजेंथिन। क्लोरोफिल ए और डी है और दो पिगमेंट मिलते हैं, एक को बोलते हैं आर फाइकोसाइनिन और एक को बोलते हैं आर फाइकोएरिथ्रिन। तो जो आर फाइकोएरिथ्रिन है, आर मतलब रेड Algae, आर फाइकोएरिथ्रिन है वो बहुत ज्यादा मिलता है, मोर अमाउंट में मिलता है। और इसके अलावा एक और मिलता है जिसको आप कहते हैं आर फाइकोसाइनिन। तो दो आपके यहां पर पिगमेंट मिलते हैं, एक आर फाइकोएरिथ्रिन, एक आर फाइकोसाइनिन। आर फाइकोएरिथ्रिन ज्यादा अमाउंट में मिलता है, आर फाइकोसाइनिन कम अमाउंट में मिलता है। तो यह आपको समझ में आ गया होगा। आओ वापस से चलते हैं, यहां पर आ जाइए। बोथ वेल लाइटेड रीजन, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मान लीजिए ये समुंदर है, ठीक है, समुंदर के अंदर मछलियां हैं, सॉरी समुंदर में ये है पानी, ये है पानी। तो आप बताइए लाइट ज्यादा कहां पर आएगी? लाइट जो आएगी वो सरफेस पे ज्यादा आएगी और नीचे लाइट जो आएगी वो लाइट यहां कम आएगी। सरफेस पे लाइट देखिए ज्यादा आएगी। तो बच्चों रेड Algae ऐसी जगह पे भी मिलता है जो वेल लाइट रीजन है, और ये रीजन कौन सा है? ये रीजन है डेप्थ। तो यहां पर जो लाइट है वो कम आएगी, डेप्थ में लाइट कम आएगी और सरफेस पर लाइट आपकी ज्यादा आएगी। तो ये दोनों जगह मिलता है, सरफेस पे भी मिलता है जहां लाइट बहुत आती है, वेल लाइटेड रीजन, और डेप्थ में भी मिलता है। Food similar to amylopectin and glycogen, ये बात बोली गई थी रेड Algae के लिए, जिसमें आप बोले थे क्या? जिसमें आप बोले थे फ्लोरिडियन स्टार्च। क्या बोले थे? Floridean starch. इसके अलावा इसके अलावा आप एक चीज और यहां पर लिखिएगा नोट करके कि जो रेड Algae होता है, क्या होता है? रेड Algae. तो बच्चों रेड Algae में फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बनेगा और उसके बाद जो स्ट्रक्चर बनते हैं वो स्ट्रक्चर काफी कॉम्प्लेक्स होते हैं। उनके नाम एनसीईआरटी में नहीं लिखे, इसलिए मैं आपको बताऊंगा नहीं, सिर्फ इत-, इसलिए इतना बताऊंगा कि फर्टिलाइजेशन के बाद, फर्टिलाइजेशन के बाद जो स्ट्रक्चर फॉर्म्ड होते हैं रेड Algae में, वो स्ट्रक्चर काफी कॉम्प्लेक्स होते हैं। तो मैं यहां पर लिखूंगा कि पोस्ट फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर, पोस्ट मतलब बाद में, तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर जो होते हैं वो आपके वेरी कॉम्प्लेक्स होते हैं। पोस्ट फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर आपके काफी कॉम्प्लेक्स होते हैं। कहां पर? रेड Algae में। इसकी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन भी आपकी कॉम्प्लेक्स थी, ठीक है। और यहां मैंने आपको, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। वापस से हम यहां चलते हैं, ये हमारा हो गया, ठीक है। दूसरा, ब्राउन Algae में एक चीज और लिखी है एनसीईआरटी में, वो भी बता देता हूं कि जैसे ये आपका ब्राउन Algae है, तो भैया ब्राउन Algae के अंदर आपका प्लास्टिड मिलेगा, आपका न्यूक्लियस है, आपका वैक्यूल है। कहां पर? ब्राउन Algae में। बी ए का मतलब है ब्राउन Algae. कहां पर? ब्राउन Algae के अंदर। अब आपके आते हैं यहां पर एग्जाम्पल। एग्जाम्पल तो हम एग्जाम्पल सारे पढ़ चुके हैं। यहां आपका एग्जाम्पल आया यूलोथ्रिक्स, आपका आ गया स्पाइरोगायरा, ठीक है, आपका दिखा हुआ है क्लाइमोडोमोनास हो गया, क्लोरेला हो गया, है ना, आपका आ गया यूडोरीना आ गया, आपका वॉल्वक्स आ गया, आपका कारा आ गया, ठीक है। फियोफाइसी के अंदर आपका फ्यूकस आ गया, आपका डिक्टियोटा आ गया, आपका लेमिनेरिया आ गया, एक्टोकार्पस आ गया, आपका सार्गेसम आ गया। तो फ्यूकस आ गया, डिक्टियोटा आ गया, लेमिनेरिया, एक्टोकार्पस, सार्गेसम आ गया। यहां आपका ग्रेसिलेरिया आ गया, जेलिडियम आ गया, ठीक, आपका पॉलीसिफोनिया आ गया।
आपका पोरफायरा आ गया। तो बच्चों कितने शानदार तरीके से Algae खत्म किया है एक घंटा तेरह मिनट में, फुल एनसीईआरटी, फुल डिटेल और स्लाइड भी आपके सामने बनाई है पूरा का पूरा, आप देख लीजिए पूरा का पूरा। कहने के लिए ये वन शॉट है, बट आप देख लीजिए हर चीज कितनी क्वालिटी के साथ कवर की गई है Algae के अंदर। तो हमने Algae क्वालिटी के साथ कंप्लीट किया। अब मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूं। तो बच्चों नेक्स्ट है, माइक चेक कर लेता हूं, कई बार माइक पॉज हो जाता है। नेक्स्ट है आपका ब्रायोफाइट। तो अब देखिए Algae थोड़ा थ्योरेटिकल था, अब यहां से कॉन्सेप्ट वाला पार्ट स्टार्ट हो जाएगा और बहुत अच्छे से कंप्लीट कराऊंगा बच्चों। लेक्चर पूरा देखना, बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। ये बहुत ही सुपर जाने वाला है, ये वन शॉट आपको बहुत काम आएगा बेटा, इसको अच्छे से आप देखिएगा, ठीक। तो नेक्स्ट है आपका ब्रायोफाइट। बच्चों ब्रायोफाइट की जो बॉडी होती है वो ज्यादा डिफरेंशिएटेड होती है Algae के कंपेयर में, ठीक है। ऐसा क्यों है? जब आप लाइफ साइकिल पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। यहां पर जो हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है वो ज्यादा मिलते हैं, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर जो है वो भी आपके ज्यादा मिलते हैं एज कंपेयर टू Algae. तो यहां गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर का नंबर ज्यादा है, स्पोरोफिटिक स्ट्रक्चर का नंबर भी ज्यादा है, यहां बॉडी ज्यादा डिफरेंशिएटेड होती है। तो पहला पॉइंट जनरल कैरेक्टर में बॉडी इज मोर डिफरेंशिएटेड। तो जो बॉडी है आपकी, जो बॉडी है वो आपकी body is more differentiated than Algae. पहला पॉइंट। ब्रायोफाइट में भी जाइलम फ्लोएम नहीं मिलते, यहां भी सीड का फॉर्मेशन नहीं होता। तो ब्रायोफाइट में भी वैस्कुलर टिश्यू एंड सीड का जो फॉर्मेशन है वो आपका एब्सेंट होता है। वैस्कुलर टिश्यू एंड सीड का फॉर्मेशन एब्सेंट होता है। एम्ब्रियो, एम्ब्रियो इसके अंदर फॉर्म्ड होता है। Algae में एम्ब्रियो नहीं बना, ब्रायोफाइट में एम्ब्रियो बना। तो फर्स्ट टाइम एम्ब्रियो कहां बना? अगर मैं कहूं कि फर्स्ट टाइम एम्ब्रियो का फॉर्मेशन कहां हुआ, तो फर्स्ट एम्ब्रियोफाइट्स कौन है? फर्स्ट एम्ब्रियोफाइट है आपके ब्रायोफाइट। ब्रायोफाइट में जो सेक्स ऑर्गन मिलते हैं, जिसमें मेल सेक्स ऑर्गन का नाम है एंथ्रीडियम। क्या नाम है? एंथ्रीडियम। आखिरी में टेबल बनाया है, Algae, bryo, pterido, gymno, angio, सबकी कंपैरेटिव स्टडी दी है। पहले इंडिविजुअल पढ़ेंगे फिर कंपैरेटिव स्टडी पढ़ेंगे।
फीमेल सेक्स ऑर्गन यहां पर नया आ गया जिसका नाम है आर्चीगोनियम। तो बच्चों male sex organ antheridium, female archegonium. Algae में फीमेल ऊगोनियम था। यहां कवरिंग प्रेजेंट होती है, मतलब ये सेक्स ऑर्गन जो होते हैं वो जैकेटेड होते हैं और इसके सेक्स ऑर्गन मल्टी सेलुलर होते हैं। Algae के सेक्स ऑर्गन यूनिसेलुलर और जैकेटलेस थे। हैबिटेट, हैबिटेट तो ये आपके, मैं कह सकता हूं कि अगर मैं बोलूं डैम्प या मैं बोलूं शेडी प्लेस, है ना, damp shady place, humid place, humid region, ऐसी जगह पर आपके ब्रायोफाइट मिलते हैं। जो काफी डार्क रीजन होता है, शेडी प्लेस होती है, वहां आपके ब्रायोफाइट मिलते हैं। नेक्स्ट, ब्रायोफाइट को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? दो पार्ट। तो मैं कह सकता हूं कि जो ब्रायोफाइट है वो आपका दो पार्ट में डिवाइड है। तो हम यहां लिख सकते हैं कि bryophyte divided into two parts. ठीक, ब्रायोफाइट जो है आपके वो दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। ध्यान से समझिएगा। शेप की बात करता हूं तो इसका जो शेप होता है वो आपका लीवर शेप होता है। कैसा होता है? लीवर शेप होता है और ये आपके ग्राउंड टचिंग होते हैं। कैसे होते हैं? ग्राउंड टचिंग होते हैं, जिसका एक सरफेस डॉर्सल है, एक वेंट्रल है, जिसको आप बोलते हैं डॉर्सी वेंट्रल। क्या बोलते हैं? Dorsy ventral. तो अब आप देखिएगा, ग्राउंड टचिंग मतलब ग्राउंड हगिंग, ग्राउंड टचिंग मतलब ग्राउंड हगिंग। तो आप यहां पर देखिएगा ध्यान से, ये देखिए, ये आपके लीवर वॉट्स हैं। ये आपके क्या हैं? लीवर वॉट्स हैं। देखिए ग्राउंड पे किस तरीके से फैल रहे हैं, ये इस तरीके से ग्राउंड पे फैल रहे हैं। Dorsal ventral, dorsi ventral, ground touching है। तो ये आपके कैसे हैं? ये आपके प्रोस्ट्रेट हो गए। ठीक है, कैसे हो गए? ये आपके हो गए प्रोस्ट्रेट। ठीक है, प्रोस्ट्रेट का मतलब होता है लेटा रहना, लेटे रहना, ये ग्राउंड पे लेटे हुए हैं। तो ये आपके हो गए हैं कैसे बच्चों? ये आपके हो गए हैं प्रोस्ट्रेट। तो मैं बोल सकता हूं ये आपके कैसे हो गए प्रोस्ट्रेट। प्रोस्ट्रेट का मतलब होता है ग्राउंड हगिंग। ठीक, मॉजेस देखिएगा, मॉजेस कैसे होते हैं? मॉजेस जो होते हैं वो आपके इरेक्ट होते हैं। तो आप मॉजेस के अंदर देखिएगा, ये देखिए मॉजेस देखिएगा, ठीक है, मॉजेस आपके खड़े हुए हैं इस तरीके से, इरेक्ट है, ठीक है, इस तरीके से आपके खड़े हुए हैं। आपके जो मॉजेस हैं वो आपके इरेक्ट होते हैं। तो ये आपका जो मॉज है वो कैसा है? मॉज आपका इरेक्ट है। लीवर वॉट एंड मॉजेस, ठीक। राइजॉइड्स, बच्चों राइजॉइड क्या होते हैं, राइजॉइड को समझिएगा। देखिए जैसे ये आपका एक लीवर what है, क्या है? लीवर what है, और मान लीजिए ये आपका क्या है? मॉज है, ये आपका क्या है? मॉज है। तो लीवर what पर वेंट्रल सरफेस पर, कौन से सरफेस पर? वेंट्रल सरफेस पर। तो राइजॉइड कहां प्रेजेंट है? राइजॉइड वेंट्रल सरफेस पे प्रेजेंट है। तो इसके राइजॉइड कैसे होते हैं? ये जो आपको हेयर लाइक स्ट्रक्चर दिखा, कैसा दिखा? हेयर लाइक स्ट्रक्चर दिखा। भाई ब्रायोफाइट है, रूट स्टेम लीव्स तो होंगी नहीं, तो आप याद रखिएगा ब्रायोफाइट के अंदर आपका जो रूट है, जो स्टेम है, जो लीव्स है, वो क्या होती है? एब्सेंट होती है। तो बच्चों रूट का काम कौन करेगा? एब्जॉर्प्शन और अटैचमेंट में कौन हेल्प करेगा? एब्जॉर्प्शन और अटैचमेंट में कौन हेल्प करेगा? तो आपके जो राइजॉइड होते हैं वो हेल्प करते हैं किसमें? एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं और अटैचमेंट में हेल्प करते हैं। तो एब्जॉर्प्शन और अटैचमेंट में हेल्प करते हैं आपके राइजॉइड। तो इसके जो राइजॉइड होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं और कैसे होते हैं? अनब्रांच होते हैं, ठीक। इसके जो राइजॉइड हैं मॉजेस के, वो होते हैं मल्टी सेलुलर और ब्रांच। तो अभी मैं कुछ easy easy point, general point cover कर रहा हूं, फिर मैं ब्रायोफाइट की लाइफ साइकिल समझाऊंगा, तब आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस, तो अब इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस जो है वो मॉजेस की इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस होती है। क्या होती है उसको समझते हैं। तो यहां पर हेडिंग डाल दीजिए आप, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस। तो इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस में किसका रोल है? रोल है आपका मॉजेस का। ध्यान से समझना, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस को ध्यान से समझना, बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, ठीक है। तो बच्चों अगर मैं आपसे कहा कि मेरे पास एक रॉक है, मेरे पास क्या है, एक रॉक है, ठीक है, ये मेरे पास मैंने एक चीज बनाई, ये मैंने एक चीज बनाई, ये मैंने एक चीज बनाई, ये क्या है? ये है मेरे पास रॉक, ये है मेरे पास रॉक। तो रॉक पर सॉइल नहीं है, रॉक पर कुछ नहीं है, ठीक है। कई हजारों साल पहले की बात है, कई हजारों साल पहले की बात है, रॉक पर नो वेजिटेशन, कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, रॉक पर आपका सॉइल भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो इस रॉक पर सबसे पहले फर्स्ट टाइम जो चीज आई, फर्स्ट टाइम रॉक पर जो लोग आए रहने के लिए, उनका नाम था लाइकन। क्या था? लाइकन। अब लाइकन ने क्या किया? लाइकन ने पत्थर को तोड़ा, ठीक है, ब्रेकिंग ऑफ रॉक्स, जिसको वेदरिंग बोलते हैं, ब्रेकिंग जिसको आप बोलते हैं वेदरिंग, पत्थर को तोड़ा। तो जब पत्थर को तोड़ा होगा, जब पत्थर को तोड़ा होगा तो बच्चों पत्थर से क्या निकला होगा बताइए? जब पत्थर को तोड़ा होगा लाइकन ने, तो पत्थर से क्या निकला होगा? पत्थर के टूटने की वजह से वहां पर ये क्या है? लाइकन। लाइकन ने किसको तोड़ा? पत्थर को तोड़ा। ये क्या है? ये है आपका रॉक, ये है आपका रॉक। तो पत्थर के टूटने की वजह से आपके क्या रिलीज हुए? आपके मिनरल रिलीज हुए। क्या रिलीज हुए? आपके मिनरल रिलीज हुए। मिनरल मतलब कैसा पार्ट? आपका इनऑर्गेनिक पार्ट है। कैसा पार्ट है? इनऑर्गेनिक पार्ट है। अब जब मिनरल रिलीज हो गए, ठीक है, और कुछ पार्ट लाइकन का, भाई लाइकन में क्या है? लाइकन में Algae है और फंगस है, तो लाइकन का कुछ पार्ट की डेथ होने लगी, लाइकन में कुछ Algae मरने लगे, कुछ फंगस मरने लगे, तो लाइकन का कुछ पार्ट क्या होने लगा? डिके होने लगा। तो इसके बाद हम यहां क्या लिख सकते हैं? हम यहां लिख सकते हैं कि some part of lichen also decay. तो हम यहां लिख सकते हैं some part of lichen also decay, कुछ पार्ट, भाई पेड़ है, पेड़ में से पत्ते गिरते हैं तो पत्ते तो मर गए। भाई पेड़ से पत्ते नीचे गिरे हैं धरती मां पर तो, तो मरे हुए हैं, पेड़ थोड़ी ना मरा है, पेड़ तो जमीन में लगा हुआ है, पत्ते गिर गए तो पत्ते मरे हुए हैं। ऐसे ही लाइकन में से कुछ Algae का पार्ट गिर गया होगा, कुछ फंगस का पार्ट गिर गया होगा, तो वो तो मर गया, उसको बोलते हैं डिके पार्ट। पूरा लाइकन नहीं मरा है, कुछ पार्ट मरा है। तो some part of lichen also decay, और वो पार्ट किसकी तरह काम करेगा? वो ऑर्गेनिक की तरह काम करेगा। इसका मतलब यहां इनऑर्गेनिक पार्ट भी आ गया और ऑर्गेनिक पार्ट भी आ गया। ये कौन सा पार्ट है? ये ऑर्गेनिक पार्ट है, डिके पार्ट। ये है आपका डिके पार्ट। कैसा पार्ट है? डिके पार्ट। और डिके पार्ट है ऑर्गेनिक, मिनरल है इनऑर्गेनिक। दोनों ने मिलकर किसका फॉर्मेशन किया? दोनों ने मिलकर किसका फॉर्मेशन किया? दोनों ने मिलकर soil formation start, soil formation start. पहले सॉइल नहीं थी, अब सॉइल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया। तो इसके बाद जो नेक्स्ट आपका जाएगा, हम यहां पे लाइन खींच देते हैं, इसके बाद जो आपका नेक्स्ट जाएगा उसको देखिएगा क्या जाएगा। तो ये हम मिटा देते हैं यहां से, ठीक है। अब इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्या हुआ, नेक्स्ट क्या हुआ, मैं डायग्राम बना देता हूं यहां पर। ये रहा, ये रहा हमारा रॉक, और रॉक पे बैठा हुआ है आपका लाइकन। क्या बैठा हुआ है? लाइकन। अब जब ये दोनों मिले तो लाइक यहां पर क्या आ गया, किसका फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया? यहां आपका हो गया, किसका फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया? ये आपका हो गया सॉइल। तो यहां पर है आपका सॉइल, ये है आपका सॉइल आ गया होगा, ठीक है, आपका सॉइल स्टार्ट हो गया। तो अब कंडीशन पहले से ज्यादा क्या हो गई? Now condition becoming, condition becomes more favourable, more favourable. पहले के मुकाबले कंडीशन अब ज्यादा फेवरेबल हो गई, क्योंकि पहले सॉइल नहीं है, अब आपका सॉइल प्रेजेंट है। तो इसलिए अब यहां पर new plant come, new plant जिसको मैं बोल रहा हूं न्यू Plant, जिसको मैं बोल रहा हूं कम्युनिटी, उस नए Plant को मैंने क्या बोला? कम्युनिटी। न्यू Plant कम्स। तो जो नए Plant अब आए, उन नए Plant का नाम है मोजेस। क्या है? मोजेस। तो नए Plant का नाम है मोजेस। ये बैठा है लाइकन, और लाइकन से बड़ा साइज था किसका? लाइकन से बड़ा साइज था मोजेस का। किसका था? मोजेस का साइज बड़ा था। तो ये आपके आ गए मोजेस, ये है आपका लाइकन। तो बच्चों लाइकन को मॉस रिप्लेस कर देगा क्योंकि मॉस का साइज बड़ा है। तो हम यहां लिख सकते हैं कि lichen replaced by mosses, lichen replaced by mosses. तो अब यहां से लाइकन रिप्लेस हो गया। अब आपका सिर्फ क्या बचा? अब आपका सिर्फ बचा मॉस। अब आपका यहां सिर्फ क्या बचा? मॉस बचा। मॉस ने भी क्या किया? मॉस ने भी वही काम किया। मॉस ने भी किसको तोड़ा? पत्थर को तोड़ा। Breaking of rock, breaking of rock किसकी हेल्प से तोड़ा? राइजॉइड की हेल्प से तोड़ा। तो जब इसने पत्थर को तोड़ा तो सॉइल का अमाउंट बढ़ गया। यहां सॉइल का फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ, यहां सॉइल का फॉर्मेशन एक्सेलरेट हुआ। तो जब इसने पत्थर को तोड़ा तो और ज्यादा सॉइल प्रोड्यूस हुई। तो यहां soil formation speed up, speed up. तो जब सॉइल फॉर्मेशन स्पीड अप हुआ तो कंडीशन और ज्यादा फेवरेबल हो गई, कंडीशन और ज्यादा फेवरेबल हो गई, सॉइल और ज्यादा आ गई, यहां पर सॉइल और ज्यादा आ गई, कंडीशन और ज्यादा फेवरेबल हो गई। Now condition becomes more favourable. इससे ज्यादा कंडीशन फेवरेबल अब है क्योंकि सॉइल ज्यादा है। तो condition becomes more favourable, more favourable, condition और ज्यादा फेवरेबल हो गई। तो बच्चों लाइकन सबसे पहले आया, पत्थर को तोड़ा, सॉइल निकाला, लाइकन का कुछ पार्ट डिके हुआ तो वो ऑर्गेनिक पार्ट की तरह काम किया, दोनों ने सॉइल का फॉर्मेशन स्टार्ट किया। कंडीशन पहले से फेवरेबल हो गई तो नई कम्युनिटी आई मॉसेस। मॉसेस का साइज बड़ा था, उसने लाइकन को हटा दिया, ठीक है। अब वहां सिर्फ मॉसेस है, मॉसेस ने पत्थर को तोड़ा, सॉइल फॉर्मेशन और हो गया। तो बच्चों अब यहां नई कम्युनिटी आएगी, ये मॉस था, अब यहां पर नई कम्युनिटी आ गई जिसको मैं बोल रहा हूं हब्स, जिसको मैं क्या बोल रहा हूं, जिसको मैं बोल रहा हूं हब्स। और हब्स, ठीक है, आ गए आपके हब्स, ठीक है। और हब्स में तो आपकी रूट प्रेजेंट होगी, क्या होगी? रूट प्रेजेंट होगी। तो अब ये किसको रिप्लेस कर देगा? ये मॉस को रिप्लेस करेगा। तो ये किसको रिप्लेस करेगा? ये मॉस को रिप्लेस करेगा। तो मैक्सिमम मॉस इसने रिप्लेस कर दिए, तो यहां सिर्फ कौन बैठा है? हब्स। तो यहां पर moss replaced by hubs, तो दुनिया का एक नियम है, इस दुनिया में जो भी आया वो किसी ना किसी को हटा के आया। लाइकन को मॉस ने हटाया, मॉस को हर्ब्स ने हटाया। तो देखिए मॉस का और लाइकन का रोल हो गया सॉइल फॉर्मेशन में, और सॉइल फॉर्मेशन को आप कह रहे हैं इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस। तो अब आप देखिए लाइकन और मॉसेस ने मिलकर सॉइल फॉर्मेशन स्टार्ट किया, सॉइल फॉर्मेशन को एक्सेलरेट किया, जिसका फायदा किसको मिला? जिसका फायदा मिला हर्ब्स को। तो मैं यहां पर कह सकता हूं, मैं यहां पर कह सकता हूं कि इसी तरीके से लाइकन आया, लाइकन के बाद क्या आया? मॉस आया, मॉस के बाद क्या आया? हर्ब्स आया, और हर्ब्स के बाद क्या आया होगा? श्रब आया, और श्रब के बाद आप देखते हैं ट्री। तो बच्चों लाइकन और मॉसेस जो थे इन्होंने सॉइल फॉर्मेशन को, भाई एनसीईआरटी पढ़ लेना, इसके बाद एक एक वर्ड क्रिस्टल क्लियर भाई, एक एक वर्ड, ये सब एनसीईआरटी है। सॉइल फॉर्मेशन को स्टार्ट किया और उसको स्पीड अप किया, जिसकी वजह से जो हायर Plant था उनको क्या हुआ? हायर Plant को बेनिफिट हुआ, जिनकी वजह से हायर Plant को बेनिफिट हुआ। तो लाइकन और मॉसेस सॉइल फॉर्मेशन को स्टार्ट करते हैं, स्पीड अप करते हैं, जिसकी वजह से हायर Plant को कंडीशन फेवरेबल मिलती है और वो अच्छी तरीके से जर्मिनेट करता है। एक कम्युनिटी को दूसरी कम्युनिटी ने रिप्लेस किया, लाइकन को मॉस ने रिप्लेस किया, मॉस को हर्ब्स ने रिप्लेस किया, हर्ब्स को श्रब्स ने रिप्लेस किया, श्रब्स को ट्री ने रिप्लेस किया। तो बच्चों एक कम्युनिटी को दूसरी कम्युनिटी ने रिप्लेस किया, तो इसको बोलते हैं replacement of one community, replacement of one community by other. इसको आप बोलते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन, इसको आप बोलते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन। तो आपको अच्छे से पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा। तो बच्चों हमने ब्रायोफाइट स्टार्ट किया, जनरल कैरेक्टर हम पढ़ रहे थे, उसके बाद मैं आपको यहां पर लेकर आया, इसके बाद मैं आपको इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस में लेकर आया। अब है कि ब्रायोफाइट है क्या, ठीक है, अभी फिर डायग्राम से बताऊंगा कि ब्रायोफाइट आपका क्या है। भाई ब्रायोफाइट की जो बॉडी है, बॉडी ऑफ ब्रायोफाइट, ठीक है, बॉडी इज, अब ब्रायोफाइट में कितने लोग आए? दो लोग आए, एक है लीवर वॉट और एक है मॉसेस। तो हम एक एक करके पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे लीवर वॉट, और लीवर वॉट क्या है? लीवर वॉट आपका ब्रायोफाइट है। तो लीवर वॉट आपका क्या है? लीवर वॉट आपका ब्रायोफाइट है। तो बच्चों इस ब्रायोफाइट के अंदर इसकी बॉडी को दो पार्ट में डिवाइड किया। कितने पार्ट में डिवाइड किया? दो पार्ट में डिवाइड किया। तो मान लीजिए ये इसकी बॉडी है, ठीक है, ये इसकी एक बॉडी है और इसके ऊपर ये एक बॉडी है। तो बच्चों जो ग्रीन कलर से बनाई है उसका नाम है आपका गैमेटोफाइट। एक है जी और एक है एस। जी का मतलब है गैमेटोफाइट और एस का मतलब है स्पोरोफाइट। तो जैसे मैं हूं, मेरे में सिर है, ये है, क्या है ये, पेट है, टांगे हैं, ठीक है। ऐसे ही जो ब्रायोफाइट है उसकी बॉडी दो पार्ट में डिवाइड है। एक ग्रीन कलर है आपका, इसको मैं बोल रहा हूं आपका ग्रीन, और इसको मैंने आपका बोल दिया क्या, नॉन ग्रीन। तो जो ग्रीन वाला है उसको मैंने बोला गैमेटोफाइट और जो नॉन ग्रीन है उसको मैंने बोला स्पोरोफाइट। तो जो गैमेटोफाइट होता है वो हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है और स्पोरोफाइट जो है वो डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है। बच्चों गैमेटोफाइट फोटोसिंथेसिस करता है, स्पोरोफाइट फोटोसिंथेसिस नहीं करता। इसका मतलब फूड की सिंथेसिस गैमेटोफाइट करेगा, स्पोरोफाइट नहीं करेगा। किन ब्रायोफाइट में? लीवर वॉर्ट्स के अंदर। तो कौन किसको फूड देगा भाई? गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट प्रोवाइड फूड और न्यूट्रिशन किसको प्रोवाइड करता है? स्पोरोफाइट को प्रोवाइड करता है। तो आप बताइए कौन किस पे डिपेंड हुआ, कौन डोमिनेंट है? भाई जो खाना खिला रहा है वही तो डोमिनेंट हुआ। तो डोमिनेंट बॉडी कौन है? गैमेटोफाइट। ये डोमिनेंट बॉडी नहीं है। जो डोमिनेंट है वही इंडिपेंडेंट है। ये इंडिपेंडेंट है, ये इंडिपेंडेंट नहीं है। तो जो डोमिनेंट है वही मेन बॉडी है, ये मेन बॉडी नहीं है। गैमेटोफाइट हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है। तो गैमेटोफाइट वो स्ट्रक्चर होता है, गैमेटोफाइट वो स्ट्रक्चर होता है जिसके ऊपर सेक्स ऑर्गन मिलते हैं। ये देखिए गैमेटोफाइट पर मिलते हैं सेक्स ऑर्गन। इस सेक्स ऑर्गन का नाम है मेल सेक्स ऑर्गन और इसका नाम है फीमेल सेक्स ऑर्गन। तो बताइए गैमेट कौन प्रोड्यूस करेगा? गैमेट सेक्स ऑर्गन प्रोड्यूस करेंगे। और सेक्स ऑर्गन किस पार्ट पर है? गैमेटोफिटिक वाली बॉडी पर है। इसका मतलब गैमेट्स फॉर्मेशन जो होता है वो आपका गैमेटोफाइट पर होता है।
तो गैमेट फॉर्मेशन कहां पर होगा? गैमेट फॉर्मेशन ब्रायोफाइट के किस पार्ट पर होगा? गैमेटोफाइट वाले पार्ट पर होगा। और ये आपका डिप्लॉइड होता है, तो यहां आपका स्पोर का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन होता है? स्पोर का फॉर्मेशन होता है। तो इसको समझिएगा जरा। देखिए, मान लीजिए मैंने आपको बोला ये है आपका गैमेटोफाइट, ये क्या है? गैमेटोफाइट। और ये है आपका स्पोरोफाइट। ये क्या है? ये है आपका गैमेटोफाइट। ये मैंने लिख दिया आपका गैमेटोफाइट, ये गैमेटोफाइट है और ये है आपका स्पोरोफाइट। तो एक है गैमेटोफाइट और एक है स्पोरोफाइट। गैमेटोफाइट कैसा था बताइए? गैमेटोफाइट हैप्लॉइड था, स्पोरोफाइट डिप्लॉइड था। तो ये जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर गैमेट बनाता है, ये स्ट्रक्चर स्पोर बनाता है। ये क्या बनाता है? ये आपका गैमेट बनाता है। ये आपका क्या बनाता है? स्पोर बनाता है। स्पोर हैप्लॉइड है, ये हैप्लॉइड है। अब आप मुझे बताइए, हैप्लॉइड से हैप्लॉइड बनाना है तो कौन सा प्रोसेस हुआ होगा? हैप्लॉइड से हैप्लॉइड तभी बनेगा जब माइटोसिस हुआ होगा। तो गैमेटोफिटिक बॉडी में माइटोसिस होता है। गैमेट पूरे Plant kingdom में माइटोसिस से बनते हैं, हमारे अंदर मियोसिस से बनते हैं। ये डिप्लॉइड है, ये हैप्लॉइड बना, तो बताइए यहां क्या हुआ होगा? यहां आपका मियोसिस हुआ होगा। तो स्पोरोफाइट डिप्लॉइड है और डिप्लॉइड से हैप्लॉइड तभी होगा जब मियोसिस हुआ होगा। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। इसके बाद है आपका लाइफ साइकिल। तो बच्चों, इसके बाद जो आप चीज पढ़ते हैं वो है आपका लाइफ साइकिल। तो हम अपनी जर्नी को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है वो है लाइफ साइकिल ऑफ लीवरवॉर्ट। तो पूरा का पूरा अच्छे से फोकस करना बच्चों, लाइफ साइकिल ऑफ लीवरवॉर्ट। तो ये तो आपको पता चल गया कि लीवरवॉर्ट्स के अंदर मेन Plant बॉडी गैमेटोफाइट होती है। अब गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट क्या है उनको अच्छे से समझना। तो मैं यहां पर सबसे पहले एक चीज बना लेता हूं। ये मैंने यहां पर एक चीज बनाई, इसको मैंने बोला गैमेटोफाइट। तो बच्चों इस स्ट्रक्चर को हम लिख देते हैं गैमेटोफाइट। तो ये है आपका गैमेटोफाइट, जो आपका कैसा है, हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है, ठीक है। इस गैमेटोफाइट पर आपके प्रेजेंट है सेक्स ऑर्गन। तो ये है आपके सेक्स ऑर्गन, जिसमें मैं इसको बोल रहा हूं मेल सेक्स ऑर्गन, जिसको मैंने क्या बोला, इसको मैंने बोला एंथ्रीडियम। क्या बोला? एंथ्रीडियम। और ये है फीमेल सेक्स ऑर्गन जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, इसको मैंने बोला आर्चीगोनियम, इसको मैंने बोला आर्चीगोनियम। तो मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन स्टार्टिंग में मैंने आपको बताए थे। <clears throat> ये है इसकी गैमेटोफाइट। एंथ्रीडियम क्या प्रोड्यूस करेगा बताइए? एंथ्रीडियम क्या प्रोड्यूस करेगा? एंथ्रीडियम आपका प्रोड्यूस करेगा मेल गैमेट। तो एंथ्रीडिया ने प्रोड्यूस किया मेल गैमेट। क्या प्रोड्यूस किया? Male gamete. और जो मेल गैमेट होते हैं उन्हीं को आप बोलते हैं एंथ्रोजॉइड्स। क्या बोलते हैं? उन्हीं को आप बोलते हैं एंथ्रोजॉइड्स। तो इसके मेल गैमेट मोटाइल होते हैं। तो एंथ्रीडिया से बाहर कौन आएगा? एंथ्रीडिया से बाहर कौन आएगा बताइए? तो पहला पॉइंट आपका जाएगा male gamete, male gamete release from, male gamete कहां से रिलीज होंगे? Release from antheridium. तो एंथ्रीडियम से मेल गैमेट को बाहर निकालने के लिए आपको वाटर चाहिए। तो एंथ्रीडिया से, एंथ्रीडिया से मेल गैमेट को बाहर निकालने के लिए आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए वाटर। <coughs> तो यहां से मेल गैमेट बाहर आ गया, यहां से मेल गैमेट बाहर आ गया, और बाहर जो है, बाहर भी पानी है, बाहर भी क्या है? पानी है, क्योंकि ब्रायोफाइट क्या है, ठीक है। देखिए तो एंथ्रीडियम से मेल गैमेट बाहर आया, वो मेल गैमेट वाटर में स्विमिंग कर रहा है। कहां स्विमिंग कर रहा है? वाटर में। तो इसके बाद ये जो मेल गैमेट है, मेल गैमेट आपका जो बाईफ्लैजिलेटेड है, कैसा है? बाईफ्लैजिलेटेड है, मतलब इसमें फ्लैजिला है, मतलब ये मोटाइल है। तो ये अब पानी में स्विमिंग कर रहा है। ये स्विम करता है कहां पर? स्विम करता है वाटर में। तो मेल गैमेट एंथ्रीडिया से बाहर निकला और बाहर इसको पानी मिला और ये पानी में स्विमिंग कर रहा है। तो पानी में स्विमिंग करने के बाद ये पहुंचेगा आर्चीगोनिया के अंदर। Now, now male gamete, male gamete enters into, male gamete enters into archegonia. अब मेल गैमेट किसके अंदर पहुंचा? आर्चीगोनिया में पहुंचा। आर्चीगोनिया का जो शेप है वो एनसीईआरटी में लिखा है फ्लास्क शेप। आर्चीगोनिया का शेप एनसीईआरटी में लिखा है फ्लास्क शेप। तो अब आर्चीगोनिया के अंदर क्या प्रेजेंट है? आर्चीगोनिया के अंदर प्रेजेंट है फीमेल गैमेट, जिसको आप बोलते हैं एग, जिसको आप बोलते हैं एग। तो आर्चीगोनिया में क्या है? फीमेल गैमेट है। तो बच्चों आर्चीगोनिया में आपका फीमेल गैमेट है, तो हम यहां लिख सकते हैं कि मेल गैमेट किसको फर्टिलाइज करेगा? Male gamete fertilize, male gamete fertilize female gamete. Female gamete non motile है। फीमेल गैमेट को मैं बोल रहा हूं एग। फीमेल गैमेट को मैं क्या बोल रहा हूं? फीमेल गैमेट को मैं बोल रहा हूं एग। एग कैसा है? हैप्लॉइड। मेल गैमेट कैसा है? हैप्लॉइड। गैमेटोफाइट कैसा है? हैप्लॉइड। तो फर्टिलाइजेशन कहां हुआ? Male gamete fertilize female gamete, कहां पर फर्टिलाइजेशन हुआ? फर्टिलाइजेशन हुआ आर्चीगोनियम के अंदर। तो बच्चों आपके पास मेन Plant बॉडी है गैमेटोफाइट, जिस पर सेक्स ऑर्गन है एंथ्रीडिया एंड आर्चीगोनिया। एंथ्रीडिया के अंदर मेल गैमेट फॉर्म्ड होते हैं, जिन्हें आप एंथ्रोजॉइड्स बोलते हैं, जो मोटाइल होते हैं, जो बाइफ्लैजिलेट होते हैं। एंथ्रीडिया से इन मेल गैमेट को बाहर आने के लिए वाटर की नीड पड़ती है। जब ये बाहर आ जाते हैं तो ये वाटर में स्विमिंग करते हैं और आर्चीगोनिया के अंदर चले जाते हैं। आर्चीगोनिया में इनका इंतजार कर रहा है फीमेल गैमेट, और फीमेल गैमेट को ये फर्टिलाइज करते हैं। इसका मतलब आर्चीगोनिया, इसका मतलब फर्टिलाइजेशन आर्चीगोनिया के अंदर होता है। जिसके बाद आपका क्या बनेगा? जिसके बाद आपका जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। तो इसके बाद आपका क्या होगा? फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। तो मैं यहां अगर सीधा आपको साइकिल बनाऊं, सीधी एक सिंपल सी साइकिल बनाऊं, तो बच्चों यहां से आपको दो चीजें मिली। एक को मैं बोला, अगर मैं इस तरीके से लिखूं आपका ये है मेल गैमेट, गैमेटोफाइट पर मेल गैमेट और गैमेटोफाइट पर है आपका फीमेल गैमेट। कौन सा गैमेट है? Female gamete. तो एंथ्रीडिया पर आपको मेल गैमेट भी मिला, एंड सॉरी गैमेटोफाइट पर मेल गैमेट भी मिला, गैमेटोफाइट पर फीमेल गैमेट भी मिला। अब यहां पर ये आपका कैसा स्ट्रक्चर है? ये स्ट्रक्चर आपका हैप्लॉइड है, ये आपका हैप्लॉइड है। तो अब इनके बीच में आपका क्या हुआ? इनके बीच में आपका प्रोसेस हुआ, जिस प्रोसेस को आपने बोला फर्टिलाइजेशन। क्या बोला? फर्टिलाइजेशन। तो ये जो प्रोसेस हुआ आपका, इस प्रोसेस को आपने बोला फर्टिलाइजेशन। तो इस प्रोसेस को आपने क्या बोला? इस प्रोसेस को आपने बोला फर्टिलाइजेशन। ये देखिए फर्टिलाइजेशन आपका हो गया। तो जब फर्टिलाइजेशन होगा तो बताइए आपका क्या बनेगा? सर फर्टिलाइजेशन होने के बाद हमारा बनेगा जाइगोट, और जाइगोट कैसा बनेगा? डिप्लॉइड बनेगा। आ गया होगा समझ में। तो जाइगोट से क्या बना? जाइगोट से आपकी एक चीज बनी जिसको आप बोलेंगे, जाइगोट से आपकी एक चीज बनी जिसको आप बोलेंगे एम्ब्रियो। तो जाइगोट से आपका बना एम्ब्रियो, एम्ब्रियो। अब मुझे बताइए क्या जाइगोट ने मियोसिस किया? नहीं किया। अगर जाइगोट मियोसिस करता तो हैप्लॉइड स्ट्रक्चर बनता, बट जाइगोट से एम्ब्रियो बना, मतलब टू एन से टू एन हुआ, मतलब माइटोसिस हुआ, मतलब मियोसिस नहीं हुआ। तो हम यहां पे लिख सकते हैं जाइगोट में अभी मियोसिस नहीं हुआ, zygote do not undergoes, do not undergoes. अभी सेंटेंस को मैं कंप्लीट करूंगा, अभी मैं इस सेंटेंस को कंप्लीट करूंगा। एम्ब्रियो, एम्ब्रियो के बाद आपका एक स्ट्रक्चर बनता है जिसको आप बोलते हैं स्पोरोफाइट। क्या बोलते हैं? स्पोरोफाइट। तो बच्चों एम्ब्रियो डिप्लॉइड है तो स्पोरोफाइट भी कैसा होगा? डिप्लॉइड होगा। तो अब आप ध्यान से समझिएगा, आपका जाइगोट बना, जाइगोट से आपका क्या बना? एम्ब्रियो बना। तो अगर मैं एक काम करता हूं, इस स्ट्रक्चर को, इसको मैं आपको यहीं पर दिखाता हूं, ठीक है, इसको मैं यहां से ऐसे करके मिटाता हूं, देखिएगा जरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है, ध्यान से आप इसको देखिएगा। अ, इसको हम थोड़ा सा, हम्म, देखिएगा जरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है, देखिएगा। तो फर्टिलाइजेशन कहां हुआ? फर्टिलाइजेशन हुआ आपका गैमेटोफाइट पर। तो फर्टिलाइजेशन आपका गैमेटोफाइट पर हुआ। तो जब फर्टिलाइजेशन आपका गैमेटोफाइट पर हुआ तो आपका यहां एक स्ट्रक्चर बना, इस स्ट्रक्चर को मैंने बोला जाइगोट। तो देखिए ये आपका एक स्ट्रक्चर बना, इस स्ट्रक्चर को मैंने बोला जाइगोट। जाइगोट किस पे बना? जाइगोट गैमेटोफाइट पर बना। अब इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद, इसके बाद क्या हुआ देखिएगा, इसके बाद आपका ये जो स्ट्रक्चर है इस पर जाइगोट किसमें कन्वर्ट हो गया? जाइगोट आपका कन्वर्ट हो गया एक स्ट्रक्चर में जिसको बोलते हैं एम्ब्रियो। ग्रीन कलर का क्या है? ग्रीन कलर का गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, ग्रीन कलर का एक गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर है और उसके ऊपर, उसके ऊपर आपका बन रहा है, इसको मैं ऐसे दिखाता हूं, ये आपका क्या बना? जाइगोट बना, ठीक है। जाइगोट से आपका ये क्या बना? ये जो आपका स्ट्रक्चर बना इसको मैं बोल रहा हूं एम्ब्रियो, इसको मैं बोल रहा हूं एम्ब्रियो। एम्ब्रियो कैसा है? टू एन है। जाइगोट कैसा है? टू एन है। जाइगोट किसमें बना? जाइगोट आर्चिगोनिया के अंदर बना। तो जो फीमेल सेक्स ऑर्गन है जो गैमेटोफाइट पर है उसके अंदर आपका जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ। जाइगोट से क्या बना? एम्ब्रियो बना। और एम्ब्रियो से देखिएगा क्या बनेगा, एम्ब्रियो से आप देखिएगा आपका क्या बनेगा, एम्ब्रियो से आप देखिए क्या बनेगा। एम्ब्रियो पर आपका एक स्ट्रक्चर बना, जिस स्ट्रक्चर को मैं बोल रहा हूं, ध्यान से देखिएगा, पूरा का पूरा फोकस करना। ये देखिए एक स्ट्रक्चर बना, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर बना है, ये जो स्ट्रक्चर बना, इस स्ट्रक्चर को आप बोलते हैं स्पोरोफाइट। इस स्ट्रक्चर को आप क्या बोलते हैं? इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं स्पोरोफाइट। और इस स्पोरोफाइट के तीन पार्ट हैं, एम्ब्रियो डिप्लॉइड तो स्पोरोफाइट भी डिप्लॉइड। ये वाला जो पार्ट है इसको बोलते हैं फुट, ये वाला जो पार्ट है इसको बोलते हैं सीटा, और इस वाले पार्ट को आप बोलते हैं कैप्सूल। इस वाले पार्ट को आपने क्या बोला? कैप्सूल बोला। आ गया होगा समझ में, फुट, सीटा एंड कैप्सूल। क्योंकि इन तीनों को स्पोरोफाइट बोलते हैं और स्पोरोफाइट डिप्लॉइड है, इसका मतलब फुट, सीटा और कैप्सूल भी कैसे होते हैं? ये भी आपके डिप्लॉइड होते हैं। कैसे होते हैं? डिप्लॉइड होते हैं। भाई एम्ब्रियो किसमें कन्वर्ट हुआ? एम्ब्रियो चेंज हो गया स्पोरोफाइट में। स्पोरोफाइट के कितने पार्ट हैं? तीन पार्ट हैं। एक है फुट, दूसरा है सीटा और तीसरा पार्ट है आपका capsule. Foot, seta and capsule, तीनों को मिलाकर बोलते हैं स्पोरोफाइट। तो यह आपको समझ में आ गया होगा। अब ये जो कैप्सूल होता है, इस कैप्सूल के अंदर एक सेल मिलती है जो डिप्लॉइड होती है। इस सेल को बोलते हैं स्पोर मदर सेल। इस सेल को बोलते हैं स्पोर मदर सेल, क्योंकि ये कैप्सूल के अंदर मिल रही है, ये कैप्सूल के अंदर मिल रही है, तो कैप्सूल डिप्लॉयड है, तो सेल भी कैसी होगी? डिप्लॉयड होगी। सेल भी कैसी होगी? डिप्लॉयड होगी। अब ये जो स्पोर मदर सेल होती है, ये स्पोर मदर सेल, इसको हम ब्लैक कर देते हैं, इसकी अभी हमें जरूरत नहीं है, तो इसको हम यहां से ब्लैक कर देते हैं। ये तो हमें पता ही है कि हम लाइफ साइकिल पढ़ रहे हैं। ये है स्पोर मदर सेल। अब स्पोर मदर सेल आपका किसमें प्रेजेंट है? कैप्सूल में। कैप्सूल कैसा है? डिप्लॉयड। क्यों डिप्लॉयड है? क्योंकि वो स्पोरोफाइट का पार्ट है और स्पोरोफाइट डिप्लॉयड है। स्पोरोफाइट डिप्लॉयड क्यों है? क्योंकि वो एम्ब्रियो से बना है, एम्ब्रियो डिप्लॉयड है। एम्ब्रियो डिप्लॉयड क्यों है? क्योंकि वो जाइगोट से बना है। जाइगोट डिप्लॉयड इसलिए है क्योंकि वो फर्टिलाइजेशन से बना है। तो अब ये स्पोर मदर सेल जो होती है, ये स्पोर मदर सेल के अंदर आपका होता है मियोसिस। तो spore mother cell undergoes meiosis, इसके अंदर आपका होगा मियोसिस। तो जब इसके अंदर मियोसिस होगा तो आपका क्या प्रोड्यूस होगा? इसके अंदर मियोसिस होगा तो आपका प्रोड्यूस होगा spore. Undergo meiosis and produce and produce spore. क्या प्रोड्यूस होगा? स्पोर। तो यहां से जब मियोसिस हुआ, यहां से मियोसिस हुआ, आपका क्या हुआ? मियोसिस हुआ, तो आपकी एक स्ट्रक्चर प्रोड्यूस हुई पिंक कलर की। इस पिंक कलर को मैं बोल रहा हूं स्पोर। तो इस पिंक कलर को मैं क्या बोल रहा हूं? इस पिंक कलर को मैं बोल रहा हूं स्पोर, जो हैप्लॉइड है। तो स्पोर मदर सेल में क्या हुआ? स्पोर मदर सेल में आपका हुआ मियोसिस। क्या हुआ? मियोसिस। येलो वाला क्या है? स्पोर मदर सेल है। इसमें क्या हुआ? मियोसिस। क्या बना? पिंक कलर का स्ट्रक्चर, जिसको मैं क्या बोल रहा हूं? स्पोर बोल रहा हूं। मियोसिस हुआ होगा तो कितनी स्पोर बनी होंगी? चार स्पोर फॉर्म्ड हुई होंगी। मियोसिस वाला चैप्टर अच्छे से देख लेना, उसका मैंने वन शॉट दिया है, इतना बेसिक से क्लियर किया है उस चीज को, अच्छे से आराम से देखिएगा उसको। तो अब आप देखिए, एम्ब्रियो से बना स्पोरोफाइट, एम्ब्रियो से बना स्पोरोफाइट, तो गैमेटोफाइट पर क्या है? स्पोरोफाइट है। गैमेटोफाइट पर क्या है? स्पोरोफाइट है। स्पोरोफाइट किस पे डिपेंड है? स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर डिपेंड है।
स्पोरोफाइट फूड किससे लेगा? गैमेटोफाइट से लेगा। और मैंने आपको बताया था कि इसका गैमेटोफाइट फोटोसिंथेटिक होता है, इसका गैमेटोफाइट डोमिनेंट होता है, इसका गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट होता है, इसका गैमेटोफाइट फ्री लिविंग होता है, बट स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर डिपेंड होता है। तो स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट के ऊपर है और इस स्पोरोफाइट के तीन पार्ट हैं, फुट, सीटा एंड कैप्सूल। और इस कैप्सूल में प्रेजेंट है स्पोर मदर सेल। वो स्पोर मदर सेल डिप्लॉयड है, उसमें मियोसिस हुआ और आपका बना स्पोर। अभी ये स्पोर कैप्सूल के अंदर प्रेजेंट है और कैप्सूल स्पोरोफाइट का पार्ट है। अब यहां से बाहर कौन आएगा? यहां से आपका बाहर आएगा स्पोर। तो यहां से आपका स्पोर बाहर आ गया। तो हम यहां पर क्या लिखेंगे? हम यहां पे लिखेंगे बेटा, हम यहां पे लिखेंगे spore released from capsule. Capsule, capsule से बाहर आ गया स्पोर और ये स्पोर आपका जर्मिनेट करेगा। ये स्पोर क्या करेगा? स्पोर आपका जर्मिनेट करेगा और जर्मिनेट करके बनाएगा गैमेटोफाइट। तो आप यहां लिख सकते हैं spore germinate to form, spore germinate to form gametophyte. आ गया होगा समझ में। आपके पास गैमेटोफाइट था, उसमें male sex organ antheridia, female sex organ archegonium. Antheridium के अंदर प्रोड्यूस हुआ मेल गैमेट जो पानी की हेल्प से बाहर आया, फिर पानी में स्विमिंग किया। ये आपका पानी है, पानी में स्विमिंग करके आर्चिगोनिया के अंदर गया जहां एग प्रेजेंट है। एग लार्ज होता है मेल गैमेट के कंपेयर में, एग नॉन मोटाइल होता है। आर्चिगोनिया में फर्टिलाइजेशन हुआ तो male gamete female gamete fertilization हुआ तो आपका आर्चिगोनिया में बना जाइगोट। और आर्चिगोनिया किसके ऊपर है? गैमेटोफाइट के ऊपर है। ये जो ग्रीन ग्रीन है ये गैमेटोफाइट है। अब जाइगोट एम्ब्रियो में कन्वर्ट हुआ, एम्ब्रियो से बना स्पोरोफाइट, उसके तीन पार्ट, ये उसके अंदर कैप्सूल में सेल है स्पोर मदर सेल, उसमें मियोसिस हुआ, स्पोर बना, स्पोर कैप्सूल से बाहर आया, स्पोर ने जर्मिनेट करके बनाया गैमेटोफाइट। तो अब आप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, जो भी स्ट्रक्चर आपका, जो भी स्ट्रक्चर आपका इस लाइन के नीचे आ रहा है, जो भी स्ट्रक्चर आपका इस लाइन के नीचे आ रहा है वो आपका डिप्लॉयड है। जो भी स्ट्रक्चर इसके अंदर आ रहा है वो स्ट्रक्चर आपका डिप्लॉयड है। देख लीजिए, स्पोर लाइन के बाहर है, spore mother cell, capsule, seta, foot, gametophyte नहीं कह रहा हूं, गैमेटोफाइट नहीं कह रहा हूं, गैमेटोफाइट के ऊपर तो स्पोरोफाइट है, ठीक है, गैमेटोफाइट नहीं कह रहा हूं, ठीक है। एम्ब्रियो देखिए, जाइगोट, एम्ब्रियो, Sporophyte, foot, seta, capsule, spore mother cell, ये सब कैसा है? ये सब डिप्लॉयड स्ट्रक्चर है। तो इस पार्ट को आप बोलते हैं स्पोरोफिटिक जनरेशन। तो इस डब्बे के अंदर जो भी चीज है उसको आप बोलते हैं स्पोरोफिटिक जनरेशन। क्या बोलते हैं? Sporophytic generation. इसको आप बोलते हैं स्पोरोफिटिक जनरेशन। इस डिब्बे के बाहर जो भी चीजें हैं वो हैप्लॉइड है। तो इस डब्बे के बाहर जो भी चीज है वो हैप्लॉइड है, तो इसको आप बोलते हैं गैमेटोफिटिक जनरेशन। गैमेटोफिटिक जनरेशन। तो गैमेटोफिटिक जनरेशन की फर्स्ट सेल कौन सी है? गैमेटोफिटिक जनरेशन की फर्स्ट सेल आपकी स्पोर है। गैमेटोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल कौन सी है? गैमेटोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल आपकी मेल गैमेट है और फीमेल गैमेट है। तो गैमेटोफिटिक जनरेशन की अगर मैं आपसे कहूं गैमेटोफिटिक जनरेशन की फर्स्ट सेल कौन सी है, अगर मैं आपसे कहूं गैमेटोफिटिक जनरेशन की फर्स्ट सेल कौन सी है तो आप बोलेंगे स्पोर। और अगर मैं आपसे कहूं कि गैमेटोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल कौन सी है, गैमेटोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल कौन सी है, तो आप मेरे को बोलेंगे लास्ट सेल का नाम है गैमेट। तो गैमेटोफिटिक जनरेशन की पहली सेल कौन सी हुई? स्पोर। गैमेटोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल कौन सी है? Male gamete and female gamete. Sporophytic generation की फर्स्ट सेल, स्पोरोफिटिक जनरेशन की फर्स्ट सेल कौन सी है? स्पोरोफिटिक जनरेशन की जो फर्स्ट सेल है वो है आपका जाइगोट। कौन सी है? जाइगोट। और स्पोरोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल कौन सी है? स्पोरोफिटिक जनरेशन की जो लास्ट सेल है वो है आपकी spore mother cell. No confusion, देख लीजिए। गैमेटोफिटिक जनरेशन, जो भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है वो गैमेटोफिटिक है। तो गैमेटोफिटिक जनरेशन की पहली सेल कौन सी है? स्पोर। गैमेटोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल है आपकी गैमेट। यहां से स्पोरोफिटिक जनरेशन शुरू हो गई। तो स्पोरोफिटिक जनरेशन की पहली सेल है जाइगोट और स्पोरोफिटिक जनरेशन की लास्ट सेल है स्पोर मदर सेल, क्योंकि इसके बाद गैमेटोफिटिक जनरेशन स्टार्ट हो जाएगी, इसके बाद हैप्लॉइड स्ट्रक्चर स्टार्ट हो जाएगा। तो बच्चों ये लीवर वॉट की लाइफ साइकिल हो गई। ये किसकी लाइफ साइकिल हो गई? लीवर वॉट की लाइफ साइकिल हो गई। आ गया होगा समझ में, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। अब आप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, यहां फर्टिलाइजेशन कैसा हुआ? यहां फर्टिलाइजेशन वाटर की हेल्प से हुआ। तो फर्टिलाइजेशन के लिए they depends upon water. So so ये किस पे डिपेंड होते हैं? ये आपके वाटर पे डिपेंड होते हैं। दे डिपेंड्स अपॉन वाटर। और फर्टिलाइजेशन किसके अंदर हुआ? फर्टिलाइजेशन आर्चिगोनिया के अंदर हुआ। कहां हुआ? आर्चिगोनिया के अंदर हुआ। मेल गैमेट को बाहर निकालने के लिए पानी चाहिए, फीमेल गैमेट के पास स्विमिंग करता हुआ जाएगा तब पानी चाहिए, और आर्चिगोनिया को खोलने के लिए पानी चाहिए ताकि अंदर मेल गैमेट घुस सके। तो दे डिपेंड्स अपॉन वाटर और फर्टिलाइजेशन होता है आर्चिगोनिया में, इसलिए इनको बोलते हैं amphibians of plant kingdom. Both sex organ present on, both sex organ present on. तो इसको समझिएगा, इसका क्या मतलब है। एक चीज होती है इस तरीके से, एक Plant होता है जिसको आप बोलते हैं रिक्शिया। क्या बोलते हैं? रिक्शिया। तो पहले मैं यहां पर एक लाइन खींच देता हूं, देखिए यह है रिक्शिया। तो रिक्शिया पर आप देख लीजिए, यहां पर ये देखिए, ये आपका एक ब्रायोफाइट है जिसका नाम है लीवर वॉट। हम क्या पढ़ रहे हैं? हम लीवर वॉट पढ़ रहे हैं। लीवर वॉट के बाद मैं आपको मॉसेस पढ़ाऊंगा। तो मैंने आपको किसकी लाइफ साइकिल पढ़ाई बच्चों? मैंने आपको लीवर वॉट की लाइफ साइकिल पढ़ाई। ये किसकी लाइफ साइकिल पढ़ाई? ये मैंने आपको किसकी लाइफ साइकिल पढ़ाई? ये मैंने आपको पढ़ाया लाइफ साइकिल ऑफ लीवर वॉट्स। तो हम आपके लीवर वॉट की लाइफ साइकिल पढ़ रहे हैं और हमने क्वालिटी के साथ कंप्लीट कर लिया। इसके बाद हमारा क्या चल रहा है? इसके बाद हमारा लीवर वॉट ही चल रहा है। क्या चल रहा है? लीवर वॉट चल रहा है। अब ये एक लीवर वॉट है, ये आपका क्या है? रिक्शिया आपका एक ब्रायोफाइट है और ब्रायोफाइट में भी क्या है? लीवर वॉट है। ये है आपका मेल सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडिया और ये है आपका फीमेल सेक्स ऑर्गन। अब आप मुझे बताइए रिक्शिया की मेन Plant बॉडी क्या है? रिक्शिया की मेन Plant बॉडी है गैमेटोफाइट। तो आपको रिक्शिया दिख रहा है, मतलब रिक्शिया की कौन सी बॉडी दिख रही है? गैमेटोफाइट दिख रही है। तो जब दोनों सेक्स ऑर्गन आपके एक ही Plant पर हो, देखिए male sex organ and female sex organ, male sex organ and female sex organ present on.
प्रेजेंट ऑन, दोनों के दोनों सेम Plant पर हैं, मतलब दोनों के दोनों सेम थैलस पर हैं, सेम Plant पर हैं। इस कंडीशन को आप बोलते हैं मोनोशियस। इस कंडीशन को आप बोलते हैं मोनोशियस। तो मेरे घर में रिक्शिया का एक Plant है जिसमें मेल सेक्स ऑर्गन भी है और फीमेल सेक्स ऑर्गन भी है। इस कंडीशन को बोलते हैं मोनोशियस। बट अगर मैं आपसे बात करूं कि एक चीज होती है जिसको आप कहते हैं मार्केंशिया, मार्केंशिया भी क्या है? मार्केंशिया भी आपका लीवर वॉट है। मार्केंशिया भी आपका लीवर वॉट है। तो अगर आप मार्केंशिया के अंदर जाते हैं, अगर आप मार्केंशिया के अंदर जाते हैं तो आप देखिएगा इसके अंदर क्या होता है। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा कि मार्केंशिया में आपका क्या होता है। तो देखिएगा, ये स्टॉक, ये स्टॉक, और इसके ऊपर आपका देखिएगा, तो ध्यान से देखिएगा, ये खूबसूरत दिख रहा है, ये खूबसूरत दिख रहा है। तो ये है फीमेल मार्केंशिया का Plant, ये है फीमेल मार्केंशिया का Plant, और ये है मेल मार्केंशिया का Plant. कैसे पहचानोगे? जो थोड़ा अच्छा सा दिखेगा वो फीमेल होगा, जो थोड़ा उबड़ू खुबड़ू होगा वो मेल होगा। तो बच्चों ये जो डंडा है, इस डंडे को बोलते हैं एंथ्रीडियोफोर। क्या बोलते हैं? एंथ्रीडियोफोर। और इस डंडे को बोलते हैं आर्चीगोनियोफोर। तो आर्चीगोनियोफोर और एंथ्रीडियोफोर क्या है? ये आपका स्टॉक है, ये भी आपका स्टॉक है, एक डंडा है। और आर्चीगोनियोफोर के ऊपर यहां पर ये प्रेजेंट है, यहां आपके मिलेंगे आर्चीगोनिया और यहां आपके मिलेंगे एंथ्रीडिया, यहां मिलेंगे एंथ्रीडिया। तो यहां स्टॉक मिलती है, रिक्शिया में स्टॉक नहीं होता, वहां सेक्स ऑर्गन थैलस में एम्बेडेड होते हैं, थैलस में रखे होते हैं सेक्स ऑर्गन। यहां थैलस में एम्बेडेड नहीं है, थैलस में स्टॉक है। इसको बोलते हैं फीमेल स्टॉक को आर्चिगोनियोफोर, मेल स्टॉक को बोलते हैं एंथ्रीडियोफोर। आर्चिगोनियोफोर में यहां आर्चिगोनिया होंगे, यहां एंथ्रीडिया होंगे। तो अब आप मुझे बताइए दोनों सेक्स ऑर्गन सेम Plant में है या डिफरेंट Plant में है? बताइए, दोनों सेक्स ऑर्गन सेम Plant में है या डिफरेंट Plant में है? तो आप यहां पर बोलेंगे both sex organ present on different plant, और इस कंडीशन को हम बोलते हैं डायशियस। इस कंडीशन को हम बोलते हैं डायशियस। तो मार्केंशिया डायशियस होता है, रिक्शिया मोनोशियस होता है। तो आपको ये पॉइंट समझ में आ गया, both sex organ present on, या तो आप बोल सकते हैं सेम Plant, एग्जाम्पल रिक्शिया, या आप बोल सकते हैं डिफरेंट Plant, मतलब मार्केंशिया के दो Plant होंगे, तो यहां आप बोल सकते हैं मार्केंशिया। आ गया होगा समझ में, ठीक। ये हमने आपको समझाया। Zygote do not, zygote do not, इसका मतलब समझिएगा, जाइगोट डू नॉट, देखिए क्या जाइगोट के अंदर मियोसिस हुआ? हुआ, पर एकदम से नहीं हुआ। जाइगोट में पहले एम्ब्रियो बना, एम्ब्रियो से स्पोरोफाइट बना, स्पोरोफाइट के स्पोर मदर सेल में मियोसिस हुआ। स्पोरोफाइट किसका मॉडिफिकेशन? एम्ब्रियो का मॉडिफिकेशन। एम्ब्रियो किसका मॉडिफिकेशन? जाइगोट का मॉडिफिकेशन। तो इनडायरेक्टली स्पोरोफाइट किसका मॉडिफिकेशन हुआ? जाइगोट का मॉडिफिकेशन हुआ। जाइगोट में एकदम से मियोसिस नहीं होता। Zygote do not undergo meiosis immediately. Zygote meiosis करेगा बट इमीडिएटली नहीं करेगा। जाइगोट पहले अपने रूप को चेंज करेगा, किसमें? एम्ब्रियो में। एम्ब्रियो अपने रूप को चेंज करेगा किसमें? स्पोरोफाइट में। और स्पोरोफाइट में जो स्पोर मदर सेल होती है वो मियोसिस करती है। इसका मतलब जाइगोट में एकदम से मियोसिस नहीं हुआ। Zygote do not undergoes meiosis immediately, NCERT की line. Zygote, zygote do not undergo meiosis immediately. Zygote एकदम से मियोसिस नहीं करेगा, पहले वो एम्ब्रियो में चेंज होगा, एम्ब्रियो स्पोरोफाइट में चेंज होगा और स्पोरोफाइट की सेल आपकी मियोसिस करेगी। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, अगर मैं हैबिटेट की बात करता हूं, हैबिटेट की बात करता हूं तो आप देखिए bank of stream, wood, moist place, shady region, दुनिया भर का इसमें हैबिटेट दिया हुआ है। तो अगर मैं हैबिटेट की बात करता हूं तो आप देखिएगा, अगर मैं हैबिटेट की यहां पर बात करता हूं तो आप देखिएगा।
हम्म, एक और चीज मैं आपको बताना चाहूँगा Algae के अंदर कि एक Algae होता है जिसको आप क्लोरेला बोलते हो। क्या बोलते हैं? क्लोरेला। Algae में आया था क्लोरेला। तो जब हम स्पेस में जाते हैं तो क्लोरेला को फूड के तौर पे काम पे यूज करते हैं। अब हम स्पेस में जा रहे हैं तो आलू पराठा तो लेके नहीं जाएँगे, मोमोज की चटनी भी नहीं लेके जाएँगे, क्योंकि वहाँ बैठ के चटनी नहीं चाटनी है बेटा, है ना। तो वहाँ पर फूड के तौर पर आप या तो स्पाइरुलिना यूज करते हैं जो कि एक ब्लू ग्रीन Algae है और प्रोटीन का रिचेस्ट सोर्स है, या फिर आप क्लोरेला यूज करते हैं। तो स्पेस ट्रेवलर क्लोरेला भी यूज कर सकते हैं और ये आपका एक प्रोटीन का सोर्स होता है, सेकंड रिचेस्ट सोर्स होता है प्रोटीन का स्पाइरुलिना। इसी को सिंगल सेल प्रोटीन भी आप बोल सकते हैं, जिसको स्पेस ट्रेवलर यूज करते हैं एज अ फूड। तो ये चीज मैं वहाँ पर आपको नहीं बताई थी, अब मैंने आपको ये चीज बता दी। देखिए liverworts, liverworts grow usually in moist shady dark region जो होता है, बैंक ऑफ स्ट्रीम, ठीक है, जहाँ पानी बह रहा है वहाँ का किनारा, नदी का किनारा, मार्शी ग्राउंड, ठीक है, मार्शी एरिया जहाँ पे पानी थोड़ा थोड़ा भरा भरा सा रहता है, ठीक है, डैम्प सॉइल, ठीक है, बार्क ऑफ ट्री, ट्री के बार्क पर जो उसके बाहर एक खाल होती है ट्री के, उसको बार्क बोलते हैं। जब एनाटॉमी पढ़ाऊँगा तो बार्क को दूसरे लैंग्वेज में बोलूँगा कि वो टिश्यू जो वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर मिलते हैं, बट अभी नहीं बोल रहा हूँ, अभी सिंपल बोला, पेड़ की जो खाल है उसको बार्क बोल दिया और वुड के अंदर मिलता है। तो ये आपकी क्या हो गई है, ये आपकी हो गई है हैबिटेट। तो ये आपकी क्या हो गई है, हैबिटेट हो गया है। तो हम वापस से वहीं पर चलते हैं, तो हम वापस से वहीं पर चलते हैं, ये हम आ गए। तो अगर हम हैबिटेट की बात करते हैं तो भैया ये बहुत जगह पे मिल सकता है। जैसे मैं आपको बोला, अभी अभी आपने देखा कि भैया ये आपका मॉइस्ट प्लेस पे मिल सकता है, ठीक है, और आपका कहाँ मिल सकता है, ये आपका शेडी रीजन में मिल सकता है, ये आपका डैम्प सॉइल में मिल सकता है, ये आपका बैंक ऑफ बड़ौदा नहीं, ये आपका बैंक ऑफ स्ट्रीम में मिल सकता है, बार्क में मिल सकता है, डीप इन वुड में मिल सकता है, ठीक है। तो बहुत सारी जगह मिल सकता है आपका ईटीसी। किसकी बात कर रहे हैं हम, तब से क्या पढ़ रहे हैं हम, लीवर वॉट्स ही पढ़ रहे हैं। ये देखिए, ये सब पॉइंट किसके थे, ये पॉइंट आपके किसके थे, ये पॉइंट आपके किसके थे? ये सारे पॉइंट आपके लीवर वॉट्स के थे। तो हमने लीवर वॉट ही पढ़ रहे हैं। ये आपने किसकी लाइफ साइकिल पढ़ी? लीवर वॉट की। ये पॉइंट किसके? लीवर वॉट। ये पॉइंट किसके हैं? लीवर वॉट्स के हैं। तो इसका जो थैलस होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, थैलस जो होता है वो आपका डॉर्सी वेंट्रल होता है। डॉर्सल सरफेस भी है और वेंट्रल सरफेस भी है। और ये कैसा होता है? प्रोस्ट्रेट होता है। ये भी मैंने आपको बताया था। ग्राउंड हगिंग होता है, ग्राउंड टचिंग होता है, खड़ा नहीं होता है। रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होगा वो आपका होगा फ्रेगमेंटेशन से। दूसरा है गैमा कप। गैमा कप को समझिएगा, गैमा कप को समझिएगा बच्चों। ये आपका मार्केंशिया है। क्या है आपका? मार्केंशिया है। तो गैमा कप जो होते हैं, गैमा कप आपके प्रेजेंट होते हैं कहां पर? लीवर वॉट्स के अंदर। कहां होते हैं? लीवर वॉट्स के अंदर आपके गैमा कप मिलते हैं। तो बच्चों ये कौन सी बॉडी बनाई? ग्रीन कलर की बॉडी है, मतलब ये गैमेटोफाइट है। किसका गैमेटोफाइट है? गैमेटोफाइट मतलब हैप्लॉइड। ये मैंने किसका डायग्राम बनाया? ये मैंने डायग्राम आपका बनाया है मार्केंशिया का। किसका बनाया? मार्केंशिया का बनाया। और इसके वेंट्रल सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं आपके राइजॉइड। ये है राइजॉइड। राइजॉइड गैमेटोफाइट का पार्ट है। अगर गैमेटोफाइट हैप्लॉइड है तो राइजॉइड भी कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। ये मैं आपको पहले लिखा चुका हूं कि इसके राइजॉइड यूनिसेलुलर हैं और अनब्रांच हैं। तो इसके ऊपर एक कप लाइक स्ट्रक्चर मिलते हैं। इसके ऊपर आपके एक कप लाइक स्ट्रक्चर मिलते हैं। इसके किस सरफेस पे मिलते हैं? डॉर्सल सरफेस पे मिलते हैं। तो ये एक स्ट्रक्चर है जिसको आप बोलते हैं गैमा कप। कहां मिलता है? इस मार्केंशिया के डॉर्सल सरफेस पे मिलता है। कहां मिलता है? डॉर्सल सरफेस से मिलता है। और इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं आपके गैमा। तो ये अंदर आपके क्या प्रेजेंट हैं? गैमा कप में मिलते हैं गैमा। गैमा, गैमा कप में मिलती है चाय, तो गैमा कप में मिलेगा गैमा। तो गैमा क्या है? गैमा आपका ग्रीन एसेक्सुअल स्ट्रक्चर है। कैसा है? ग्रीन, आपका ग्रीन और एसेक्सुअल स्ट्रक्चर है जो किसमें मिलता है, जो आपका गैमा कप में मिलता है। तो गैमा आपका ग्रीन एसेक्सुअल स्ट्रक्चर है जो आपका गैमा कप के अंदर मिलता है। तो ग्रीन आप यहां पर देख सकते हैं, गैमा में आप यहां पर आइए, थोड़ा ऊपर, हाँ यहां पर आप आइएगा तो हम यहां आपको लीवर वॉट्स में लेके चलेंगे। तो ये मल्टी सेलर भी होते हैं। कैसे होते हैं? मल्टी सेलर भी होते हैं। तो gemma are green multicellular asexual bud जो किसमें डेवलप होते हैं? रिसेप्टिकल में। उन रिसेप्टिकल्स को आप कहते हैं गैमा कप, जो लोकेटेड होते हैं थैलस के किस सरफेस पे लोकेटेड होते हैं? ये आपके टॉर्सल सरफेस पर लोकेटेड होते हैं। तो बच्चों वापस से हम वहीं पर चलते हैं, वापस से हम वहीं पर चलते हैं, ये हम आ गए। तो ग्रीन एसेक्सुअल स्ट्रक्चर है और कैसे हैं? ये आपके मल्टी सेलुलर होते हैं। इन्हीं को बर्ड्स बोल रहे हैं। इन्हीं को आप, ये जो स्ट्रक्चर है गैमा कप में जो गैमा है, इन्हीं को आप बर्ड्स बोल रहे हैं, ये मल्टी सेलुलर हैं। तो होता क्या है, यहां से गैमा बाहर आ जाएंगे। तो यहां से कौन बाहर आ जाएंगे? यहां से गैमा बाहर आ जाएंगे। तो गैमा अलग हो गए, गैमा अलग हो गया। गैमा कप में से क्या निकल गया? गैमा अलग हो गया। तो गैमा डिटैच, डिटैच का मतलब होता है separate, separate from main thallus, from main thallus. ये गैमेटोफाइट है, मार्केंशिया की main plant body, from main thallus. और उसके बाद from main thallus and germinate to form, germinate to form new bryophyte, new bryophyte. तो ये हैप्लॉइड है। गैमा कैसे स्ट्रक्चर है? गैमा भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होते हैं। कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं, क्योंकि गैमेटोफाइट पर प्रेजेंट है। तो गैमेटोफाइट जो है आपका, गैमेटोफाइट जो है आपका, वैसे गैमा का कोई प्लॉइडी लेवल नहीं पूछेगा, ठीक है, कोई पूछ ले तो आप हैप्लॉइड बता देना, जो पूरी तरीके से सही भी नहीं है, लेकिन हैप्लॉइड बता देना, वैसे कोई पूछेगा नहीं, ठीक है। गैमेटोफाइट पर राइजॉइड है जो हैप्लॉइड है। गैमेटोफाइट पर गैमा कप मिलते हैं और उन कप के अंदर ग्रीन मल्टीसेलुलर और एसेक्सुअल स्ट्रक्चर होते हैं, इनको गैमा बोलते हैं। ये गैमा मेन पेरेंट से अलग होगा और उसके बाद ये गैमा यहां से निकलेगा और मेन थैलस से अलग हो गया, मतलब इससे अलग हो गया। ये मार्केंशिया का थैलस है, इससे अलग हो गया और गैमा ने जर्मिनेट करके आपका नया ब्रायोफाइट बना लिया। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। सेक्स ऑर्गन की पोजीशन और लीफी मेंबर। ये सेक्स ऑर्गन की पोजीशन मैं आपको बता चुका हूं, एंथ्रीडियोफोर, आर्चिगोनियोफोर, वहां पर मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। लीफी मेंबर, लीफी मेंबर को समझिएगा, लीफी मेंबर को आप यहां पर समझिएगा। तो बच्चों लीफी मेंबर का एग्जाम्पल है आपका पोरेला। सेक्स ऑर्गन की पोजीशन मैं आपको बता चुका हूं, याद करिए अभी अभी मैंने आपको बताया था, एक रिक्शा के केस में बताया था और एक मार्केंशिया के केस में बताया था। रिक्शिया कैसा था? रिक्शिया आपका मोनोशियस था, मार्केंशिया आपका डायशियस था, अभी अभी मैंने आपको बताया था, ठीक। लीफी मेंबर को समझिएगा, लीफी मेंबर को समझिएगा। तो इन्होंने कहा, इन्होंने कहा लीफी मेंबर के लिए क्या कहा, क्या बोला? Leaf like appendages, leaf like, leaf like appendages. देखिए ध्यान से देखिएगा, देखिए ये जो स्ट्रक्चर है ये आपको स्टेम जैसा दिख रहा है और ये स्ट्रक्चर आपको कैसा दिख रहा है, ये आपको लीफ के जैसा दिख रहा है। कैसे दिख रहा है? लीफ के जैसा दिख रहा है। तो ब्रायोफाइट में तो ना आपकी स्टेम होती है ना आपकी लीफ होती है। ब्रायोफाइट में आपकी ना तो स्टेम होती है ना लीफ होती है। तो ये जो व्हाइट कलर से दिखा ये आपकी वन रो और ये आपकी वन रो, तो टोटल रो कितनी दिखी? दो दिखी। तो ये जो दो रो दिखी आपको ये कैसी दिखी? ये स्टेम लाइक दिखी। ये दोनों रो आपको कैसी दिखी? स्टेम लाइक दिखी। और ये ग्रीन कलर से जो स्ट्रक्चर दिखा वो आपको लीफ लाइक दिखा। तो मतलब इसके अंदर कुछ ऐसे मेंबर होते हैं जो आपको कैसे दिखते हैं? लीफ जैसे दिखते हैं। ये देखिए, तो स्टेम लाइक स्ट्रक्चर पर लीफ जैसे स्ट्रक्चर हैं। एग्जाम्पल पोरेला। तो ये पॉइंट भी, ये स्लाइड भी किसकी है? ये स्लाइड भी आपकी लीवर वॉट्स की है।
तो लीवर वॉट्स की है। तो लीवर वॉट्स में एग्जाम्पल है पोरेला, जो लीफी मेंबर है। इसका मतलब यह हुआ कि आपको एक ब्रायोफाइट ऐसा दिखेगा जिसमें आपको दो रो दिखेंगी और वो दो रो आपको स्टेम जैसी दिखेंगी और उसके ऊपर जो स्ट्रक्चर होंगे वो आपको लीफ के जैसे दिखेंगे। एक्चुअल में ना ये स्टेम है ना ये लीफ है, तो इसको लीफी मेंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लीफी मेंबर। तो अब जरा आप इस लाइन को देखिएगा, इस लाइन को आप देखिएगा, यहां पर देखिएगा, ठीक है, यहां पर आप देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ये देखिए, the leafy member, leafy member, ठीक है, have tiny leaf like appendages. कितनी रोज में? Two rows on the stem like structure. तो कितनी रोज थी वहां पर बताइए, कितनी रोज थी जो आपको स्टेम लाइक लग रही थी? दो रोज दिख रही थी, one row and one row, और उसके ऊपर कैसे स्ट्रक्चर थे? लीफ लाइक स्ट्रक्चर थे। आपको समझ में आ गया होगा। Plant body of liverwort is thalloid. Thalloid का मतलब root, stem and leaf absent. Example Marchantia. Thallus is dorsiventral and closely appressed to substrate. Appress का मतलब होता है क्लोजली अटैच टू सबस्ट्रेट। और सबस्ट्रेट किसकी हेल्प से अटैच होगा? किसकी हेल्प से अटैच होगा बताइए, किसकी हेल्प से अटैच होगा? अटैचमेंट में जो हेल्प करेगा वो है आपका rhizoid. Asexual reproduction by fragmentation और by formation of gemma. Gemma green ये आपका हो गया। Gemma detach from the parent body और germinate to form new individual बता दिया। During sexual reproduction male and female sex organ produce either on same और डिफरेंट थैलस। सेम में एग्जाम्पल रिक्शा बताया, डिफरेंट में एग्जाम्पल मार्केंशिया बताया। Sporophyte differentiated into foot seta capsule. After meiosis spore are produced within capsule और स्पोर जर्मिनेट करके बनाएगा फ्री लिविंग गैमेटोफाइट। तो बच्चों लीवर वॉट में मैंने आपको एक एक चीज यहां पर आपको बता दी। तो हमने क्या पढ़ा? हमने आपका पढ़ा लीवर वॉट। तो हमारा लीवर वॉट कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है आपका मॉजेस। तो अब मैं आपको मॉस की लाइफ साइकिल पढ़ाऊंगा, इसके बाद आपको वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन वाला बताऊंगा मॉस का, फिर मैं आपको ये इंपॉर्टेंस बताऊंगा, फिर लीवर वॉट और मॉसेस में क्या डिफरेंस है कुछ डिफरेंस बताऊंगा और आपका ये खत्म हो जाएगा। तो मैं पानी पी लेता हूं, थोड़ा सा पानी पी लेता हूं, पॉज कर लेता हूं।
तो बच्चों नेक्स्ट है आपका लाइफ साइकिल ऑफ मॉसेस। तो अब जो हम पॉइंट पढ़ेंगे वो मॉसेस के बारे में पढ़ेंगे। हमने लीवर वॉर्ट्स के बारे में पूरा का पूरा पढ़ लिया, आप एनसीईआरटी देखिएगा, आपको एक एक चीज समझ में आएगी। मॉसेस की लाइफ साइकिल को समझते हैं, मॉसेस की लाइफ साइकिल को समझते हैं। तो स्टार्ट कहां से करेंगे? स्टार्ट जो हम करेंगे वो हम करेंगे गैमेटोफाइट से। तो हम स्टार्ट करेंगे गैमेटोफाइट से। लीवर वॉट हो या मॉसेस हो, मेन Plant बॉडी जो होती है वो गैमेटोफाइट होती है। तो इसका जो गैमेटोफाइट होता है वो कैसा होता है? इसका गैमेटोफाइट लीफी होता है। कैसा होता है? लीफी होता है। ध्यान से देखिएगा, इसका गैमेटोफाइट लीफी होता है। मैं बना देता हूं यहां पर गैमेटोफाइट, देखिएगा जरा। इसके ऊपर आपको ये देखिए लीफ जैसा आपको दिख रहा है, ये इसका गैमेटोफाइट है। ये इसका क्या है? गैमेटोफाइट है। ये है इसका गैमेटोफाइट, लीफी गैमेटोफाइट। तो अब आप देखिए ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है स्टेम जैसा, ये स्टेम नहीं है, ये स्ट्रक्चर स्टेम लाइक है। और इसमें आपको ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है रूट जैसा, जो रूट नहीं है, ये रूट लाइक है, इसको हमने बोला राइजॉइड। इसको हमने क्या बोला? इसको हमने आपका बोला है राइजॉइड। माइक चेक कर रहा था, इसको हमने बोला राइजॉइड। तो root like structure rhizoid, stem like structure stem like, और ये स्ट्रक्चर आपका है लीफ लाइक। क्या है? लीफ लाइक। और इस पूरे स्ट्रक्चर को मिलाकर, इस पूरे स्ट्रक्चर को मिलाकर आप बोलते हैं गैमेटोफाइट। तो बच्चों इसका गैमेटोफाइट आपको कैसा लगा? सर इसका गैमेटोफाइट मुझे लीफी लगा, बिल्कुल सही है। और गैमेटोफाइट हैप्लॉइड होता है, जिसके कितने पार्ट हैं? जिसके तीन पार्ट हैं। पहला लीफ लाइक, दूसरा स्टेम लाइक, तीसरा रूट लाइक। क्योंकि ये गैमेटोफाइट के पार्ट हैं, इसका मतलब ये स्ट्रक्चर हैप्लॉइड है, स्टेम लाइक भी हैप्लॉइड है और लीफ लाइक भी आपका क्या है? हैप्लॉइड है। तो बच्चों इसके एपेक्स पर यहां पर ध्यान से देखिएगा, एक स्ट्रक्चर यहां पर और एक स्ट्रक्चर यहां पर। ये जो आपको दिख रहा है ये, इसको मान लीजिए कि ये आपको दिख रही है फीमेल ब्रांच। कौन सी ब्रांच दिख रही है? ये आपको दिख रही है फीमेल ब्रांच। पूरा लिख के पढ़ा रहा हूं एकदम पूरा का पूरा फीमेल ब्रांच। और ये आपको जो दिख रहा है, ये स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है कौन सी ब्रांच? ये आपको दिख रहा है मेल ब्रांच। इस ब्रांच को क्या बोलेंगे? इस ब्रांच को बोलेंगे मेल ब्रांच। इसको हमने बोला मेल ब्रांच। तो इस ब्रांच को हमने बोला मेल ब्रांच। तो बच्चों मेल ब्रांच पर ये है एंथ्रीडियम। क्या है एंथ्रीडियम? मतलब मेल सेक्स ऑर्गन। और फीमेल ब्रांच पे आपका प्रेजेंट है आर्चिकोनियम। क्या प्रेजेंट है? आर्चिकोनियम। आर्चिगोनियम मतलब फीमेल सेक्स ऑर्गन। तो बच्चों सेक्स ऑर्गन कहां पे प्रेजेंट है? पहला पॉइंट, जो सेक्स ऑर्गन है आपके वो कहां प्रेजेंट है? एपेक्स पे प्रेजेंट है। किसके एपेक्स पर? लीफी ब्रांच, लीफी ब्रांच। तो sex organ present at the apex of leafy shoot, at the apex of leafy shoot आ गया होगा। तो ये आपका जो लीफी गैमेटोफाइट है ये क्या बियर करता है? Leafy gametophyte bear sex organ. तो leafy gametophyte bears, leafy gametophyte bears sex organ, leafy gametophyte bear sex organ. और सेक्स ऑर्गन इन गैमेटोफाइट के एपेक्स पे है। ये एंथ्रीडिया और ये आर्चिगोनिया। अब आप बताओ एंथ्रीडिया से क्या निकलेगा? एंथ्रीडिया से निकलेगा मेल गैमेट। एंथ्रीडिया से क्या निकलेगा? Male gamete. तो बच्चों एंथ्रीडिया से आपका क्या निकलेगा? मेल गैमेट। और किसके अंदर जाएगा? आर्चिगोनिया के अंदर जाएगा। तो अगर मैं यहां पे ये स्ट्रक्चर बनाऊं आपका, तो ये आपका आर्चिगोनिया है, ये आपका क्या है? आर्चिगोनिया है। ये क्या है? एंथ्रीडियम है। आर्चिगोनिया के अंदर क्या होगा? आर्चिगोनिया के अंदर होगा आपका एग। एग कैसा? हैप्लॉइड। और यहां से इसमें क्या एंटर किया? यहां से इसमें एंटर किया मेल गैमेट। और मेल गैमेट कैसा है? हैप्लॉइड है। फर्टिलाइजेशन हो गया। इस प्रोसेस को आप क्या बोलेंगे? इसको आप बोलेंगे फर्टिलाइजेशन। इसको आप बोलेंगे फर्टिलाइजेशन, जिसके बाद आपका क्या बनेगा, इसके बाद आपका फीमेल ब्रांच पर क्या बनेगा, इसके बाद आपका फीमेल ब्रांच पर एक स्ट्रक्चर बनेगा जिसको आप बोलेंगे जाइगोट। तो ये आज स्ट्रक्चर जो फीमेल ब्रांच पे आपको दिखा, इस स्ट्रक्चर को आप बोलेंगे जाइगोट। जाइगोट कैसा है? डिप्लॉयड है। जाइगोट किसके अंदर बना? जाइगोट आपका आर्चिगोनिया के अंदर बना। तो जाइगोट किसके अंदर बना? जाइगोट आपका आर्चिगोनिया के अंदर बना। उसके बाद ये कौन सी ब्रांच थी? मेल ब्रांच, ये फीमेल ब्रांच। और ये पूरा स्ट्रक्चर क्या है? ये पूरा स्ट्रक्चर आपका गैमेटोफाइट है। ये स्ट्रक्चर आपका क्या है? ये स्ट्रक्चर आपका गैमेटोफाइट है। तो गैमेटोफाइट देख लीजिए, ये स्ट्रक्चर आपका क्या है? गैमेटोफाइट है। ये राइजॉइड है, ये राइजॉइड है। तो आपका फर्टिलाइजेशन, यहां से मेल गैमेट निकला एंथ्रीडिया से, कहां गया? आर्चिगोनिया में। फर्टिलाइजेशन हुआ तो क्या बना? जाइगोट बना। और इसके बाद आपका यहां पर एक स्ट्रक्चर बना जिसको आप बोलेंगे एम्ब्रियो। तो ये स्ट्रक्चर आपका जो बना इसको आप बोलेंगे एम्ब्रियो। और एम्ब्रियो कैसा है? एम्ब्रियो भी आपका टू एन है। एम्ब्रियो किसके ऊपर बना? गैमेटोफाइट पर बना। और इसके बाद आपका एक स्ट्रक्चर बनेगा, इसके बाद आपका एक स्ट्रक्चर बनेगा, ध्यान से देखिएगा, एक स्ट्रक्चर आपका बनेगा। ये रहा आपका वो स्ट्रक्चर, ये, इसके बाद आपका ये, और इसके बाद आपका ये। तो अब आप देखिए यहां से लेके यहां तक का जो स्ट्रक्चर है वो आपका गैमेटोफाइट है। क्या है? गैमेटोफाइट है। ये इस पे लीफ जैसा स्ट्रक्चर, लीफ जैसा स्ट्रक्चर, ये आपका गैमेटोफाइट है। अब जो स्ट्रक्चर बना यहां से लेके यहां तक गैमेटोफाइट पर, किससे बना? एम्ब्रियो से बना। किससे बना? एम्ब्रियो से जो स्ट्रक्चर बना इसको बोलते हैं स्पोरोफाइट। कैसा है? डिप्लॉयड। गैमेटोफाइट कैसा? हैप्लॉइड। इस वाले पार्ट को क्या बोलेंगे? फुट। इसको क्या बोलेंगे? सीटा। इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे कैप्सूल। और कैप्सूल के अंदर प्रेजेंट है आपकी सेल, डिप्लॉयड सेल, जिसको मैंने बोला स्पोर मदर।
सेल। क्या बोला? स्पोर मदर सेल। तो देखिए आपको लाइफ साइकिल पूरी समझ में आ रही होगी। स्पोर मदर सेल, और ये स्पोर मदर सेल आपका बनाएगी मियोसिस करके। मियोसिस करके क्या बनाएगी? ये मियोसिस करके बनाएगी स्पोर। स्पोर है हैप्लॉइड। कौन सा प्रोसेस किया इसने, बताओ जरा, कौन सा प्रोसेस किया इसने? यहां पर प्रोसेस किया आपका मियोसिस। क्या किया? मियोसिस। फिर से समझिएगा, main plant body leafy gametophyte, जिसमें दो ब्रांच हैं, एक मेल ब्रांच है और एक फीमेल ब्रांच है। मेल ब्रांच पर एंथ्रीडिया है, फीमेल ब्रांच पर आपका आर्चिगोनिया है। एंथ्रीडिया से मेल गैमेट निकला, फीमेल ब्रांच के आर्चिगोनिया में गया, आर्चिगोनिया में जाइगोट बना, वो जाइगोट से एम्ब्रियो बना और वो एम्ब्रियो से स्पोरोफाइट बना। स्पोरोफाइट के तीन part, foot, seta and capsule. तो ये स्पोरोफाइट के पार्ट हैं, इसलिए ये भी कैसे होंगे? डिप्लॉयड होंगे। और इस कैप्सूल के अंदर एक डिप्लॉयड सेल प्रेजेंट है जिसको बोलते हैं स्पोर मदर सेल। उसमें मियोसिस हुआ तो आपकी क्या बनी? आपकी बनी स्पोर। अब ये स्पोर यहां से बाहर आ गई, ये स्पोर यहां से बाहर आ गई, ये रही आपकी स्पोर, और ये स्पोर आपकी है हैप्लॉइड। कैसी है? हैप्लॉइड। तो स्पोर कहां से बाहर आई? स्पोर कैप्सूल से बाहर आई। उसके बाद देखिए, उसके बाद ये स्पोर आपका जर्मिनेट करेगी। क्या करेगी? जर्मिनेट करेगी। तो स्पोर ने जर्मिनेट किया और जर्मिनेट करने के बाद एक स्ट्रक्चर बनाया। जर्मिनेट करने के बाद एक स्ट्रक्चर बनाया, ये स्ट्रक्चर बनाया, ग्रीन कलर का एक स्ट्रक्चर बनाया, ग्रीन कलर का एक स्ट्रक्चर बनाया। ठीक है, इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं आप प्राइमरी प्रोटोनीमा। क्या बोलते हैं? प्राइमरी प्रोटोनीमा। क्या बोलते हैं? प्राइमरी प्रोटोनीमा। तो एक ग्रीन कलर का एक स्ट्रक्चर बना है जिसको आप बोलते हैं प्राइमरी प्रोटोनीमा। कैसा दिख रहा है? ग्रीन कलर का दिखता है। ठीक है, अब स्पोर से बना, स्पोर हैप्लॉइड, तो प्राइमरी प्रोटोनीमा भी कैसा होगा? हैप्लॉइड होगा। और इसमें प्रेजेंट है आपकी बड्स। क्या प्रेजेंट है आपकी? आपकी प्रेजेंट है बड्स। फिर से समझिएगा, स्पोर यहां फॉर्म्ड हुआ, ठीक, यहां पर क्या फॉर्म्ड हुआ? स्पोर फॉर्म्ड हुआ। ये स्पोर स्पोरोफाइट से बाहर आया, ये स्पोर स्पोरोफाइट के कैप्सूल से बाहर आया, क्योंकि स्पोरोफाइट कितने पार्ट में डिवाइड है? तीन, फुट, सीटा एंड कैप्सूल। तो कहां से बाहर आया? कैप्सूल से बाहर आया। कौन बाहर आया? स्पोर बाहर आया। और ये स्पोर जब कैप्सूल से बाहर आया तो इसने जर्मिनेट किया। स्पोर हैप्लॉइड है तो इससे जो स्ट्रक्चर बनेगा वो भी हैप्लॉइड बनेगा। तो स्पोर के जर्मिनेशन से प्राइमरी प्रोटोनीमा बना। प्राइमरी प्रोटोनीमा कैसा स्ट्रक्चर है?
प्राइमरी प्रोटोनीमा कैसा स्ट्रक्चर है, यहां पे लिख देता हूं। आपका जो प्राइमरी प्रोटोनीमा है, अगर मैं आपसे कहूं आपका जो प्राइमरी प्रोटोनीमा है वो प्राइमरी प्रोटोनीमा कैसा स्ट्रक्चर है, वो आपका ग्रीन है, क्रीपिंग है, मतलब ग्राउंड पे ट्रेवल कर रहा है, रेंग रहा है, और कैसा दिख रहा है आपको, ग्रीन है, क्रीपिंग है, फिलामेंटस है, और आपको कैसा दिख रहा है, आपको ब्रांच दिख रहा है। किससे बना है? स्पोर से बना है। अब इसके ऊपर क्या प्रेजेंट है? इसके ऊपर बर्ड्स प्रेजेंट है। अब ये बर्ड्स क्या करेंगी? ये बर्ड्स जर्मिनेट करेंगी और जर्मिनेट करके एक और स्ट्रक्चर बना लेंगी। इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं सेकेंडरी प्रोटोनीमा। तो प्राइमरी प्रोटोनीमा पर जो बर्ड है उन्होंने बनाया सेकेंडरी प्रोटोनीमा। तो यहां स्पोर सीधा गैमेटोफाइट नहीं बनाती, मोजेस में जो स्पोर होती है वो जर्मिनेट करती है और जर्मिनेट करके प्राइमरी प्रोटोनीमा बनाती है, और प्राइमरी प्रोटोनीमा पे जो बर्ड्स होती हैं वो बर्ड्स जर्मिनेट करके सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनाती है, और सेकेंडरी प्रोटोनीमा पर भी आपकी लेटरल साइड में बर्ड्स होती हैं, इनको बोलते हैं लेटरल बर्ड्स, इनको बोलते हैं लेटरल बर्ड्स। और जो ये बर्ड्स होती हैं ये बर्ड्स जर्मिनेट करके बना लेती हैं गैमेटोफाइट। हो गई लाइफ साइकिल कंप्लीट। ये बर्ड्स जर्मिनेट करके बना लेती हैं गैमेटोफाइट। तो इसकी लाइफ साइकिल में दो चीजें आई, एक तो आपका ये लीफी गैमेटोफाइट आया और एक आपका प्रोटोनीमा आया। तो अब आप देखिएगा स्पोर कैप्सूल से बाहर आया, तो स्पोर जब कैप्सूल से बाहर आया तो उसने जर्मिनेट करके एक ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर बनाया जिसको प्राइमरी प्रोटोनीमा बोलते हैं। उस पे जो बर्ड्स होती हैं वो बर्ड्स जर्मिनेट करती हैं और सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनाती हैं। सेकेंडरी प्रोटोनीमा भी हैप्लॉइड है। सेकेंडरी प्रोटोनीमा पे जो बर्ड्स हैं उनको मैं लेटरल बर्ड्स बोल रहा हूं और वो बर्ड्स जर्मिनेट करके गैमेटोफाइट बनाती हैं। तो बच्चों जो चीज, जो चीज आपकी इस लाइन के नीचे आ रही है वो सब आपका इसके अंदर जो आपका आ रहा है वो सब आपका स्पोरोफिटिक जनरेशन है। कौन सी जनरेशन है? स्पोरोफिटिक जनरेशन है। ये इसको छोड़ देना, गैमेटोफाइट को छोड़ देना, भाई जो स्ट्रक्चर बनेगा स्पोरोफाइट वो तो गैमेटोफाइट पे बनेगा ना। अब ये मत कहना सर गैमेटोफाइट तो हैप्लॉइड है, मैं गैमेटोफाइट की बात नहीं कर रहा हूँ। गैमेटोफाइट को छोड़ के जो भी स्ट्रक्चर है वो सब कौन सा है, वो सब आपका स्पोरोफिटिक है। और इस लाइन के बाहर जितने भी स्ट्रक्चर हैं वो हैप्लॉइड हैं, मतलब वो कैसे हैं, मतलब वो आपके गैमेटोफिटिक हैं, हैप्लॉइड हैं और ये आपके डिप्लॉयड है। इस डब्बे के अंदर जो भी है वो डिप्लॉयड है, इस डब्बे से बाहर जो भी है वो हैप्लॉइड है। स्पोर गैमेटोफिटिक जनरेशन का पार्ट है, बना अंदर है बट पार्ट किसका है, गैमेटोफिटिक जनरेशन का। ये हो गई आपकी मोजेस की लाइफ साइकिल, समझ में आ गई होगी। तो इसके अंदर दो स्टेजेस होती हैं, इसकी लाइफ साइकिल में दो स्टेजेस हैं, एक लीफी स्टेज है आपकी और एक प्रोटोनीमा है। एक लीफी स्टेज है तो मोजेस इंक्लूड, मोजेस इंक्लूड, तो हम यहां लिख सकते हैं आपका मोजेस इंक्लूड पहला लीफी स्टेज, लीफी स्टेज, और दूसरा था आपका प्रोटोनीमा। दूसरा आपका क्या था, प्रोटोनीमा। एक आपका लीफी स्टेज है, दूसरा है आपका प्रोटोनीमा। ये आपकी मोजेस की कंप्लीट लाइफ साइकिल हो गई, समझ में आ गया होगा। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन किससे होता है, फ्रेगमेंटेशन से होता है। And, and budding, budding in secondary protonema, budding in secondary protonema. अब इस लाइन का मतलब क्या है, बडिंग इन सेकेंडरी प्रोटोनीमा का मतलब क्या है, आप लाइफ साइकिल में देखिए, लाइफ साइकिल में देखिए, सेकेंडरी प्रोटोनीमा पे जो बर्ड्स होती हैं वो जर्मिनेट करके लीफी गैमेटोफाइट बनाती हैं। प्राइमरी प्रोटोनीमा सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनाएगा और सेकेंडरी प्रोटोनीमा में जो बर्ड्स होती हैं वो जर्मिनेट करके लीफी गैमेटोफाइट बनाती हैं। तो मोजेस की लाइफ साइकिल में गैमेटोफाइट भी है और स्पोरोफाइट भी है। ये गैमेटोफाइटिक है, ये स्पोरोफिटिक है, यहां आप देख सकते हैं। तो लेटरल बर्ड्स जो सेकेंडरी प्रोटोनीमा में है वो बडिंग कर रही हैं, इसमें बर्ड्स हैं और ये बर्ड्स टर्मिनेट करके गैमेटोफाइट बना रही हैं। तो आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, fragmentation and budding in secondary protonema, ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस देखिएगा, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस मैं आपको बता चुका हूं, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस मैं आपको बता चुका हूं, याद करिए वो जो सक्सेशन वाला बताया था, सॉइल फॉर्मेशन। तो इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस में मैंने आपको बताया था सॉइल।
फॉर्मेशन। तो बच्चों रूट लाइक, स्टेम लाइक और लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपका मॉजेस के अंदर मिलता है। ठीक है, मॉजेस के अंदर आपका root like, stem like, leaf like structure मिलता है। यह आपको समझ में आ गया होगा। और इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस में क्या है, और इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस में क्या है देखिएगा। जो मॉजेस होते हैं, मॉजेस कैसे, कैसे वो करते हैं, मॉजेस जो होते हैं वो आपके ग्रुप्स में, देखिए मॉजेस जो होते हैं आपके, डायग्राम दिखाते हैं अगर होगा, ये रहा, ये आपका मॉजेस है। देखिए कैसे ग्रो कर रहे हैं। तो मॉज जो होता है, मॉस ग्रो इन ग्रुप्स, तो जिसकी वजह से ये होल्ड करते हैं सॉइल को टाइटली, सॉइल को टाइटली होल्ड करेंगे। तो जब बारिश का पानी यहां गिरेगा, ठीक है, जब यहां बारिश का पानी गिरेगा तो बारिश का पानी बहेगा, तो जब वो पानी बहेगा तो अपने साथ मिट्टी को लेके नहीं जा पाएगा, क्योंकि मिट्टी को किसने होल्ड किया हुआ है, मॉस ने होल्ड किया है। मॉजेस ग्रुप्स में ग्रो करते हैं, तो मॉजेस सॉइल को टाइटली होल्ड करते हैं। तो जब यहां से रेन होगी, raining water can't, so soil will not move, तो soil will not move, soil will not move with the help of, with the help of raining water. तो रेनिंग वाटर, तो जब बारिश का पानी यहां गिरेगा तो वो अपने साथ मिट्टी बहा के नहीं ले पाएगा, क्योंकि मिट्टी को होल्ड किया हुआ है किसने, मॉज ने। इसका मतलब मॉज क्या करते हैं, मॉज क्या करते हैं, they reduce impact of rain on soil, on soil, क्योंकि जो मिट्टी है वो आपकी मूव नहीं कर पाएगी पानी के साथ। तो ये आपकी हो गई इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस। तो हम इसको उठाते हैं और इसको भी हम बेटा वहीं पर लगा देते हैं। तो ये भी हमने आपकी वहीं पर लगा दी। तो आप देख लीजिए, ये हमने आपका वहां पर ये स्लाइड लगा दिया। तो भैया, तो हम यहां लिख देते हैं, तो जिसकी वजह से ये क्या प्रिवेंट कर रहा है, जिसकी वजह से ये प्रिवेंट कर रहा है सॉइल इरोजन, मिट्टी का लॉस नहीं होगा, ये प्रिवेंट कर रहा है सॉइल इरोजन। तो हम यहां लिख देते हैं so prevent सॉइल इरोजन। आ गया होगा समझ में। सो प्रीवेंट सॉइल इरोजन। तो इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस हमारी डन हो गई। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, तो some species of mosses, some species of mosses used as food for birds and mammals, ठीक है। दूसरा पीट मॉस। बच्चों एक मॉस का एग्जाम्पल है स्फैग्नम। क्या बोलते हैं? स्फैग्नम। तो स्फैग्नम जब डेड हो जाता है तो इसके बाद ये डिके होता है। स्फैग्नम है, स्फैग्नम क्या है? मॉस है। मॉस क्या है? ब्रायोफाइट है। तो हम जितनी भी चीज अब पढ़ रहे हैं, हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? हम मॉस के बारे में पढ़ रहे हैं। ये देख लीजिए, हम मॉस के बारे में पढ़ रहे हैं। तब से किसके बारे में पढ़ रहे हैं? मॉस के बारे में। तो स्फैग्नम भी एक मॉस है, एक ब्रायोफाइट है, मॉस है, पीट मॉस। तो इसको आप बोलते हैं पीट मॉस। ये है आपका पीट मॉस। तो पीट का मतलब क्या है? स्फैग्नम मर जाता है, उसके बाद स्फैग्नम डिके होता है। स्फैग्नम क्या होता है? डिके। और इसके डिके होने की वजह से एक, एक ऑर्गेनिक मैटर प्रोड्यूस होता है। क्या प्रोड्यूस होता है? इसके डिके होने की वजह से आपको एक चीज मिलती है जिसको आप बोलते हैं पीट, और पीट आपका होता है फ्यूल। तो स्फैग्नम मॉस के डिके होने की वजह से एक चीज प्रोड्यूस होती है जिसको आप पीट बोलते हैं, और पीट को यूज करते हैं लोग एज अ फ्यूल। तो पीट मॉस किसको बोलते हैं? पीट मॉस आप स्फैग्नम को बोलते हैं। हाइग्रोस्कोपिक, हाइग्रोस्कोपिक का मतलब होता है इट होल्ड मॉइस्चर और वाटर। तो आपको मान लीजिए आपको फ्लावर्स एक जगह से दूसरी जगह पे भेजने हैं, ठीक, तो आप उनको रैप करोगे किसके साथ? स्फैग्नम के साथ रैप करोगे। तो स्फैग्नम जो मॉइस्चर होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, जो वाटर है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। तो एक जगह से दूसरे जगह पर ट्रक में आप, आप किसी Plant को भेज रहे हो तो उस Plant को आप किससे कवर कर दोगे? स्फैग्नम से, जो अपने अंदर किसको होल्ड करेगा? वाटर को होल्ड करके रखेगा, एब्जॉर्ब कर लेता है ये वाटर को, जिसकी वजह से जो Plant होंगे वो फ्रेश रहेंगे, आपकी जो सीडलिंग रहेगी वो फ्रेश रहेगी। तो इट होल्ड मॉइस्चर और water to keep, to keep सीडलिंग और Plant fresh during transshipment. ये पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। कौन सा मॉस पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है? इसका नाम है स्फैग्नम। इसलिए इसको एक और नाम देते हैं आप, एब्जॉर्बेंट कॉटन। तो भैया ये अपने आप को इसके चारों तरफ रैप कर दो, किसी Plant को भेजना है, इसके चारों तरफ रैप कर दो, किसको? स्फैग्नम को। स्फैग्नम अपने अंदर पानी को होल्ड रखेगा, तो ये जो Plant है ये आपका फ्रेश रहेगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। लीवर वॉट और मोजेस में डिफरेंस देखिए, लीवर वॉट और मोजेस में डिफरेंस देखिए। अभी तक मैंने आपको क्या बताया था? अभी तक मैंने आपको बताया था कि लीवर वॉट में जो स्पोरोफाइट था, मैंने आपको बताया था लीवर वॉट में स्पोरोफाइट कैसा था? नॉन फोटोसिंथेटिक था, ठीक है। और गैमेटोफाइट कैसा था? सर लीवर वॉट का जो गैमेटोफाइट था वो आपका फोटोसिंथेटिक था। कैसा था? फोटोसिंथेटिक था। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि यहां पर आपका स्पोरोफाइट जो था, स्पोरोफाइट लीवर वॉट में sporophyte completely depends upon, completely depends upon gametophyte. तो आपका जो स्पोरोफाइट होता है वो कंप्लीटली डिपेंड होता है किस पर? गैमेटोफाइट पर। बट मोजेस में ऐसा नहीं होता। मोजेस में जो स्पोरोफिटिक स्ट्रक्चर है वो भी फोटोसिंथेटिक है, यस, और जो गैमेटोफिटिक है वो भी फोटोसिंथेटिक है। तो बट स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट जो है वो कंप्लीटली डिपेंड नहीं होता। Sporophyte partially depend upon gametophyte. तो स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर फूड पे, फूड के लिए डिपेंड नहीं होता। यहां स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर फूड के लिए डिपेंड होता है, क्योंकि यहां स्पोरोफाइट नॉन फोटोसिंथेटिक होता है। यहां पर स्पोरोफाइट भी खाना बना सकता है, बट वो गैमेटोफाइट पर वाटर के लिए डिपेंड होता है। तो स्पोरोफाइट को गैमेटोफाइट से क्या चाहिए? गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट को क्या प्रोवाइड करता है? वाटर। तो स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर वाटर के लिए डिपेंड होता है, फूड के लिए डिपेंड नहीं होता, इसलिए यहां स्पोरोफाइट पार्शियली डिपेंड होता है। आ गया होगा समझ में बच्चों। इसका जो स्पोरोफाइट है, इसका स्पोरोफाइट देखिए, इसका स्पोरोफाइट जो होता है आपका, इसका स्पोरोफाइट मोर इलॉबरेट है, इसका स्पोरोफाइट मोर इलॉबरेट है। इलॉबरेट का मतलब कॉम्प्लेक्स है, मोर डिफरेंशिएटेड है। इसका स्पोरोफाइट लेस डिफरेंशिएटेड है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए बोला कि भैया इसके स्पोरोफाइट के कितने पार्ट थे? तीन पार्ट थे। एक को बोला कैप्सूल, एक को बोला सीटा और एक को बोला फुट। इसके स्पोरोफाइट के भी तीन पार्ट हैं, एक को बोला कैप्सूल, एक को बोला सीटा और एक को बोला फुट। लेकिन इसके कैप्सूल के भी तीन पार्ट होते हैं जो एनसीईआरटी में नहीं है, इसलिए मैं नहीं लिख रहा। इसका कैप्सूल फर्दर डिवाइडेड है तीन पार्ट में, इसका कैप्सूल फर्दर डिवाइडेड है तीन पार्ट में, इसका कैप्सूल फर्दर डिवाइडेड है इनटू थ्री पार्ट्स, बट इसका कैप्सूल फर्दर डिवाइड नहीं है, इसलिए इसका स्पोरोफाइट ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। इसका स्पोरोफाइट जो होता है वो सिंपल होता है। आ गया होगा। तो इसका स्पोरोफाइट सिंपल है, तो स्पोर डिस्पर्सल मेथड, कैप्सूल में से स्पोर बाहर आती हैं। बच्चों कैप्सूल में से कौन बाहर आता है? कैप्सूल में से स्पोर बाहर आती हैं। तो यहां पर स्पोर को बाहर निकालने का मेथड बहुत कॉम्प्लेक्स है, बट लीवर वॉट में स्पोर को बाहर निकालने का मेथड इजी है, वो मेथड एनसीईआरटी में नहीं दिया। तो स्पोर डिस्पर्सल का क्या मतलब है? स्पोर डिस्पर्सल का मतलब है कैप्सूल में से स्पोर को बाहर निकालना। तो मॉजेस में कैप्सूल में से जो स्पोर बाहर आती है उस मेथड को बोलते हैं स्पोर डिस्पर्सल। स्पोर डिस्पर्सल का मतलब होता है कैप्सूल में से स्पोर को बाहर आना। तो यहां स्पोर डिस्पर्सल मेथड कॉम्प्लेक्स होता है, बट लीवर वॉट में स्पोर कॉम्प्लेक्स, लीवर वॉट में स्पोर डिस्पर्सल मेथड इजी होता है। देखिए इस कैप्सूल में से किसका बाहर आना? इस कैप्सूल में से स्पोर का बाहर आना, इसको बोलते हैं स्पोर डिस्पर्सल। तो मॉजेस के अंदर स्पोर को कैप्सूल से निकालने का जो मेथड है वो कॉम्प्लेक्स है, लीवर वॉट में इजी है। तो आप यहां क्या लिख सकते हैं? आप यहां लिख सकते हैं कि यहां पर स्पोर डिस्पर्सल का मतलब क्या हुआ? स्पोर डिस्पर्सल का मतलब हुआ स्पोर रिलीज फ्रॉम कैप्सूल। तो यहां पर इलॉबरेट, इलॉबरेट का मतलब क्या हुआ? इलॉबरेट का मतलब हुआ complex. Elaborate method of spore dispersal. यहां का जो मेथड है वो आपका सिंपलेस्ट मेथड है। तो लीवर वॉट और मॉजेस। तो बच्चों हमने क्वालिटी के साथ आपका ब्रायोफाइट कंप्लीट कर लिया। आप ncert पढ़ना, आपको एक एक चीज समझ में आएगी। हम अपनी जर्नी को आगे बढ़ाते हैं। नया जो टॉपिक है वो है टेरिडोफाइट। बच्चों हमने Algae और ब्रायोफाइट को क्वालिटी के साथ कंप्लीट किया है। अब जो नेक्स्ट आने वाला है आपका वो है टेरिडोफाइट। तो पूरा का पूरा फोकस करना। आपका जो ब्रायोफाइट था उसके अंदर मैंने आपको पूरा बताया कि मेन Plant बॉडी कौन थी, गैमेटोफाइट थी, पूरा बना के बताया आपको, ठीक। ऐसे टेरिडोफाइट जो Plant होता है उसके अंदर भी दो पार्ट होते हैं, एक को आप बोलते हैं गैमेटोफाइट और एक को आप बोलते हैं स्पोरोफाइट। तो जैसा ब्रायोफाइट में था वैसे ही गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट यहां पर भी होगा। क्या डिफरेंस है वो हम लोग देखेंगे। तो बच्चों पहले मैं आपको स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट के कुछ थियोरेटिकल पॉइंट बताता हूं, इनके कैरेक्टर बताता हूं, उसके बाद मैं पूरी की पूरी लाइफ साइकिल आपको समझाऊंगा। आ जाइए बच्चों, स्पोरोफाइट जो होता है वो डिप्लॉइड होता है, गैमेटोफाइट हैप्लॉइड होता है, ठीक। दोनों के दोनों, चाहे स्पोरोफाइट हो या गैमेटोफाइट हो, दोनों के दोनों कैसे होते हैं? हमेशा दोनों के दोनों कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं। कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं। ब्रायोफाइट में भी गैमेटोफाइट एंड स्पोरोफाइट मल्टी सेलुलर होंगे। डोमिनेंट, स्पोरोफाइट जो होता है वो डोमिनेंट बॉडी होती है, गैमेटोफाइट डोमिनेंट बॉडी नहीं होती। ब्रायोफाइट में गैमेटोफाइट डोमिनेंट बॉडी थी। फोटोसिंथेटिक, बच्चों स्पोरोफाइट भी फोटोसिंथेटिक है, और गैमेटोफाइट भी फोटोसिंथेटिक है। स्पोरोफाइट भी इंडिपेंडेंट है, गैमेटोफाइट भी इंडिपेंडेंट है। यहां पर दोनों ही इंडिपेंडेंट है, बट मेन Plant बॉडी कौन सी है? स्पोरोफाइट है। तो मेन Plant बॉडी मतलब डोमिनेंट बॉडी। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसकी मेन बॉडी क्या है तो आप स्पोरोफाइट बोलेंगे, क्योंकि दोनों ही फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, इसलिए गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट है। मतलब ये भी फ्री लिविंग है और ये भी फ्री लिविंग है। रूट स्टेम लीफ, इसका जो स्पोरोफाइट होता है वो तीन पार्ट में डिवाइड हो जाता है। तो इसका जो स्पोरोफाइट है तो हम यहां लिख सकते हैं sporophyte divided into three parts, जिसको मैंने बोला रूट स्टेम लीफ। तो यहां पर रूट स्टेम लीफ नहीं है, तो पहली बार टेरिडोफाइट में रूट स्टेम लीफ आई, ब्रायोफाइट में रूट स्टेम लीफ नहीं थी, टेरिडोफाइट में पहली बार रूट स्टेम लीफ आई। और रूट स्टेम लीफ किसका पार्ट होता है? स्पोरोफाइट का पार्ट होता है। तो स्पोरोफाइट डिप्लॉयड होता है, इसलिए रूट स्टेम और लीफ आपकी डिप्लॉयड होती हैं। आ गया होगा समझ में। पहली बार रूट स्टेम लीफ टेरिडोफाइट में आई। रूट स्टेम लीफ किसका पार्ट है? स्पोरोफाइट का पार्ट है। स्पोरोफाइट डिप्लॉयड है तो रूट स्टेम लीफ डिप्लॉयड है। और हमें मालूम है कि रूट स्टेम लीफ में जाइलम और फ्लोएम मिलते हैं और रूट स्टेम लीफ स्पोरोफाइट का पार्ट है। इसका मतलब वेस्कुलर टिश्यू कहां मिलेंगे? स्पोरोफाइट में मिलेंगे, गैमेटोफाइट में नहीं मिलेंगे। तो फर्स्ट टाइम आपके जाइलम और फ्लोएम कहां पर आए? टेरिडोफाइट में आए। तो टेरिडोफाइट की किस बॉडी में जाइलम फ्लोएम मिलेंगे? स्पोरोफाइट वाली बॉडी में मिलेंगे। स्पोरोफाइट का पार्ट रूट स्टेम और लीफ में डिफरेंशिएट होगा और इनके अंदर जाइलम एंड फ्लोएम मिलेंगे। नेक्स्ट, एम्ब्रियो इसके अंदर आपका प्रेजेंट होता है, सीड इसके अंदर एब्सेंट होता है। इट इंक्लूड, इट इंक्लूड, इनके अंदर कौन-कौन आपके आते हैं? It include horse tail, horse tail को आप बोलते हैं इक्विसिटम। क्या बोलते हैं? इक्विसिटम। एंड फर्न, फर्न आपके एडवांस टेरिडोफाइट हैं। फर्न जो है आपके, वो आपके एडवांस टेरिडोफाइट होते हैं, एडवांस टेरिडोफाइट होते हैं, जिसमें आपका एग्जाम्पल हो गया, एक एग्जाम्पल लिख देता हूं मैं, हमने एक एग्जाम्पल लिख दिया आपका टेरिस लिख दिया, हमने एग्जाम्पल लिख दिया टेरिडियम। क्या लिख दिया? टेरिडियम। एडिएंटम भी है, मार्सिलिया भी है, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो इनके अंदर हॉर्स टेल आते हैं और आपके फर्न आते हैं। हॉर्स टेल का साइंटिफिक नेम है इक्विसिटम। इक्विसिटम हैबिटेट कहां मिलेंगे? ये आपके कूल डैम्प शेडी प्लेस में मिलते हैं, ठीक है। तो ये आपके जो मिलेंगे कूल डैम्प और शेडी प्लेस में मिलेंगे, ठीक है। कुछ ये आपके सैंडी सॉइल में मिलेंगे, some in sandy soil, some in sandy soil. तो जहां इनको कूल डैम्प और शेडी प्लेस मिलेगी वहां ये ग्रो करेंगे। और इनको भी नीड है किसकी? वाटर की। क्या करने के लिए? फर्टिलाइजेशन। क्या करने के लिए? फर्टिलाइजेशन। इनको भी पानी की नीड होती है फर्टिलाइजेशन करने के लिए, इसलिए so its distribution is limited, its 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 distribution is limited. तो इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो लिमिटेड है, नैरो रेंज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब ये बहुत जगह नहीं पाए जाते क्योंकि इनको ग्रो करने के लिए ये पर्टिकुलर कंडीशन चाहिए, इसलिए इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो लिमिटेड होता है। ऑर्नामेंटल डेकोरेशन के लिए यूज करते हैं, मेडिसिन में भी ये यूज होते हैं। सॉइल बाइंडर, सॉइल बाइंडर का मतलब होता है ये भी होल्ड करते हैं किसको? सॉइल को। तो ये भी क्या प्रिवेंट करते हैं बच्चों? ये भी आपके प्रिवेंट करते हैं सॉइल इरोजन को। आ गया होगा समझ में, इजी पॉइंट थे। नेक्स्ट, टेरिडोफाइट में दो तरह की लीफ होती है, एक छोटी लीफ होती है और एक बड़ी लीफ होती है। जो छोटी लीफ होती है उसको आप बोलते हैं माइक्रोफिल, और जो बड़ी लीफ होती है उसको आप बोलते हैं मैक्रोफिल, और कहीं-कहीं पे लिखा होता है मेगाफिल। क्या लिखा होता है? मेगाफिल। तो छोटी पत्ती को आप बोलते हैं माइक्रोफिल और बड़ी पत्ती को आप बोलते हो मेगाफिल। तो छोटी पत्ती भी है और बड़ी पत्ती भी है। छोटी पत्ती का आपका एग्जाम्पल हो गया।
सिलेजिनेला। क्या हो गया? सिलेजिनेला। और दूसरा एग्जाम्पल आपका हो गया यहां पर इक्विसिटम। तो पहला हो गया सिलेजिनेला, दूसरा हो गया इक्विसिटम। और लार्ज लीफ जो मिलती है आपकी, वो आपकी मिलती है कहां पे? फर्न्स में। कहां मिलती है? फर्न्स में। ठीक है, इसमें आपका एग्जाम्पल हो गया एडिएंटम हो गया, आपका मार्सिलिया हो गया। तो यहां इन टेरिडोफाइट में लीफ बड़ी मिलेगी, इन टेरिडोफाइट में जो लीफ है वो छोटी मिलेगी। दो तरह की पत्तियां हो गई। टेरिडोफाइट जो होते हैं वो मोस्टली होमोस्पोरस होते हैं। तो टेरिडोफाइट जो होते हैं वो मोस्टली कैसे होते हैं? होमोस्पोरस, मतलब वो एक ही टाइप की स्पोर प्रोड्यूस करते हैं, वन टाइप ऑफ स्पोर, एक ही तरह की स्पोर प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन आपके कुछ टेरिडोफाइट, आपके कुछ टेरिडोफाइट, फ्यू टेरिडोफाइट, बच्चों जब आपने ब्रायोफाइट की लाइफ साइकिल पढ़ी थी तो ब्रायोफाइट भी होमोस्पोरस था, ऑल ब्रायोफाइट होमोस्पोरस। बच्चों याद करो जब आपने ब्रायोफाइट की लाइफ साइकिल पढ़ी थी तो उसमें लाइफ साइकिल में क्या वर्ड आता था? स्पोर मदर सेल में मियोसिस हुआ, आपका क्या बना? स्पोर। तो स्पोर बना मतलब स्पोर लिखा हुआ है, वहां कहीं माइक्रोस्पोर मैक्रोस्पोर ये सब वर्ड नहीं लिखा हुआ, सिर्फ स्पोर लिखा हुआ है। इसका मतलब जो ब्रायोफाइट थे आपके वो भी कैसे थे? ब्रायोफाइट भी आपके कैसे थे? ब्रायोफाइट भी आपके होमोस्पोरस थे। ऑल ब्रायोफाइट आर होमोस्पोरस, उनमें एक ही तरह की स्पोर मिलती है। लेकिन कुछ टेरिडोफाइट हैं वो कैसे होते हैं? वो हेटेरोस्पोरस होते हैं। हेटेरोस्पोरस का मतलब हुआ उनमें स्पोर जो होती है वो टू टाइप्स की मिलती है। कितने टाइप की मिलती है? दो टाइप की स्पोर मिलती है। एक स्पोर को हम बोलते हैं माइक्रोस्पोर। एक को हमने क्या बोला? एक को हमने बोला माइक्रोस्पोर और दूसरे को हमने बोला मेगास्पोर। मैक्रोस्पोर भी लिखा हो सकता है कहीं कहीं पर, मैक्रोस्पोर भी हो सकता है। माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर। माइक्रोस्पोर जो होती है वो आपकी स्मॉल होती है और ये आपकी लार्ज होती है। इसको आप मेल स्पोर बोलते हो और इसको आप फीमेल स्पोर बोलते हो। तो मोस्टली टेरिडोफाइट होमोस्पोरस है, मतलब उनमें एक ही तरह की स्पोर मिलेगी। लेकिन कुछ टेरिडोफाइट हैं जो आपके हेटेरोस्पोरस होते हैं, उनमें दो टाइप की स्पोर मिलती है। एग्जाम्पल आपका हो गया है।
सिलेजिनेला। क्या हो गया? सिलेजिनेला। दूसरा आपका हो गया है सेल्विनिया, तीसरा आपका हो गया एजोला और चौथा आपका हो गया है मार्सिलिया। तो सिलेजिनेला, सेल्विनिया, एजोला, मार्सिलिया, कितनी तरह की स्पोर मिलेंगी? दो तरह की स्पोर मिलेंगी। ये कैसे हैं? ये हेटेरोस्पोरस है। ज्यादातर कैसे होते हैं? होमोस्पोरस, एक ही टाइप की स्पोर मिलती है, छोटी पत्ती और बड़ी पत्ती। Life cycle of homosporous pteridophyte. तो बच्चों अब हम पढ़ेंगे life cycle of homosporous pteridophyte. तो ये जो वर्ड मैंने यहां लिखा स्पोरोफाइट, गैमेटोफाइट, ये सब क्या है, ये एक एक चीज आपको क्लियर हो जाएगा। ये अब मैं लाइफ साइकिल में एक्सप्लेन करूंगा, लाइफ साइकिल में मैं एक्सप्लेन करूंगा, तो आप ध्यान से देखिएगा। मेन Plant बॉडी क्या है? मेन Plant बॉडी है आपकी स्पोरोफाइट। क्या है? स्पोरोफाइट, जो कैसा है? जो है आपका two N. Main plant body है स्पोरोफाइट। तो जो मेन Plant बॉडी है वहां से लाइफ साइकिल को हमने स्टार्ट करते हैं। तो मेन Plant बॉडी है स्पोरोफाइट। बच्चों इस स्पोरोफाइट पर, इस स्पोरोफाइट पर ऑन, इस स्पोरोफाइट पर आपकी मिलती है लीव्स। क्या मिलती है? लीव्स। भाई स्पोरोफाइट का पार्ट क्या है? लीव्स। इस स्पोरोफाइट पर जो लीव्स मिली उन लीफ को मैंने बोला स्पोरोफिल। क्या बोला? स्पोरोफिल। तो ये लीफ स्पोरोफाइट पर मिली। अगर स्पोरोफाइट डिप्लॉयड है तो ये लीफ भी कैसी होंगी? डिप्लॉयड होंगी। इन स्पोरोफिल पर मुझे मिले स्पोरेंजिया। क्या मिले? मुझे आपके मिले स्पोरेंजिया। तो इन लीफ पर मुझे मिलते हैं स्पोरेंजिया। तो अगर मैं आपको यहां पर इसको डायग्राम में दिखाऊं, देखिए ये लीफ है और लीफ पर आपको क्या दिख रहे हैं? लीफ पर आपको स्पोरेंजिया दिख रहे हैं। तो बच्चों लीफ पर आपको क्या दिख रहे हैं? लीफ पर आपको स्पोरेंजिया दिख रहे हैं। तो स्पोरोफिल क्या है? लीफ है। तो स्पोरोफाइट कहां मिला? स्पोरोफाइट ऑन लीफ। तो स्पोरोफाइट जिस लीफ पे मिला उस लीफ को हमने बोला स्पोरोफिल। और स्पोरोफिल पर क्या मिला? ऑन स्पोरोफिल आपका मिला स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया भी क्या है? डिप्लॉयड है। तो इसको हम एक काम करते हैं, तो स्पोरोफाइट के ऊपर जो लीफ मिलेंगी स्पोरोफाइट पर, ऑन स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट पर जो लीफ मिलेंगी उन लीव्स को मैंने बोला स्पोरोफिल। और स्पोरोफिल पर मिला स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया के अंदर, अंदर मतलब इन, स्पोरेंजिया के अंदर आपकी मिली सेल जिसको मैंने बोला स्पोर मदर सेल। और स्पोर मदर सेल कैसी है? स्पोर मदर सेल डिप्लॉयड है। कैसी है? डिप्लॉयड है। अब इस स्पोर मदर सेल के अंदर आपका हुआ मियोसिस, उस मियोसिस को मैंने बोला स्पोरिक मियोसिस, जिसकी वजह से आपका बना स्पोर। और स्पोर कैसा है? हैप्लॉइड है। तो अब ये स्पोर कहां बना? स्पोर स्पोर मदर सेल से बना। स्पोर मदर सेल किसके अंदर है? स्पोरेंजिया के अंदर है। तो स्पोरेंजिया के अंदर स्पोर मदर सेल ने स्पोर बनाया, इसका मतलब ये स्पोर किसके अंदर है? ये स्पोर स्पोरेंजिया के अंदर है। तो यहां से अब क्या होगा, जो स्पोर है वो बाहर आएगी। स्पोर, देखिए स्पोर लिखा हुआ है, कोई माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर नहीं लिखा, इसका मतलब एक ही टाइप की स्पोर है। तो ये लाइफ साइकिल किसकी पढ़ रहे हैं? ये लाइफ साइकिल हम पढ़ रहे हैं किसकी? ये लाइफ साइकिल हम पढ़ रहे हैं होमोस्पोरस टेरिडोफाइट की। तो स्पोर रिलीज्ड, कहां से रिलीज हुई? स्पोर रिलीज हुई बेटा, कहां से रिलीज हुई? स्पोरेंजिया से रिलीज हुई। ये स्पोर स्पोरेंजिया से बाहर आ गई। तो जब ये स्पोर स्पोरेंजिया से बाहर आ गई तो मैं यहां लिख देता हूं, ये रही आपकी स्पोर। तो इस स्पोर, इस स्पोर में क्या डिफरेंस है? ये स्पोर स्पोरेंजिया में थी, अब ये स्पोर रिलीज हुई स्पोरेंजिया से और बाहर आ गई। इसके बाद इस स्पोर ने क्या किया? इस स्पोर ने जर्मिनेट किया। ये देखिए, इस स्पोर ने आपका क्या किया? जर्मिनेट किया। जर्मिनेट करने के बाद इसने एक स्ट्रक्चर बनाया जिसको हम बोलते हैं प्रोथैलस। तो अगर मैं इसको डायग्राम में दिखाऊं आपका, इसने एक स्ट्रक्चर बनाया आपका, ये रहा आपका प्रोथैलस। तो प्रोथैलस कैसा स्ट्रक्चर है देखिएगा, प्रोथैलस कैसा स्ट्रक्चर होता है, मैं यहां लिख देता हूं प्रोथैलस के बारे में। प्रोथैलस जो होता है वो आपका फ्री लिविंग है। कैसा है? फ्री लिविंग है, वेल डेवलप नहीं होता, इसलिए हम इसको बोलते हैं इनकॉन्स्पिकियस। इनकॉन्स्पिकियस तो इस ये आपका वेल डेवलप नहीं होता है।
इसलिए हम इनको बोलते हैं इनकॉन्स्पिकियस। इनकॉन्स्पिकियस का मतलब है नॉट वेल डेवलप, इतना वेल डेवलप नहीं होता। ये स्ट्रक्चर आपका मल्टी सेलुलर होता है। कैसा होता है? मल्टी सेलुलर। तो फ्री लिविंग है, मतलब फ्री लिविंग का मतलब क्या हो गया? मतलब ये किसी पे डिपेंड नहीं है, मतलब ये कैसा है? इंडिपेंडेंट है। फ्री लिविंग, इंडिपेंडेंट, इनकॉन्स्पिकियस मतलब not well develop, multi cellular, thalloid gametophyte, thalloid gametophyte. Thalloid क्यों बोला? क्योंकि इसमें रूट स्टेम लीफ नहीं है। थैलॉइड क्यों बोला? क्योंकि इस स्ट्रक्चर में रूट स्टेम लीफ एब्सेंट है। क्योंकि रूट स्टेम लीफ किसका पार्ट होती है? रूट स्टेम लीफ स्पोरोफाइट का पार्ट होती है और स्पोरोफाइट डिप्लॉइड होता है। ये स्ट्रक्चर कैसा है? ये स्ट्रक्चर हैप्लॉइड है। ये स्ट्रक्चर कैसा है? हैप्लॉइड। तो इसी प्रोथैलस को लोग गैमेटोफाइट बोल देते हैं। इसी प्रोथैलस को लोग क्या बोल देते हैं? गैमेटोफाइट भी बोल देते हैं। तो प्रोथैलस वर्ड आप सिर्फ होमोस्पोरस टेरिडोफाइट में यूज करेंगे। कहां यूज करेंगे? होमोस्पोरस। तो प्रोथैलस वर्ड जो होता है, प्रोथैलस वर्ड आप वर्ड यूज करेंगे किन टेरिडोफाइट के लिए? होमोस्पोरस। और इसी को और गैमेटोफाइट, इसी को आप क्या बोल देते हैं? गैमेटोफाइट भी बोल देते हैं। तो स्पोर ने जर्मिनेट करके आपका एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाया जो इंडिपेंडेंट है, फ्री लिविंग है, बट वेल डेवलप नहीं है, ठीक है। और इस स्ट्रक्चर को आप प्रोथैलस बोल रहे हैं, इसी को आप इक्विवेलेंट मान रहे हैं किसके? थैलॉइड गैमेटोफाइट के। थैलॉइड मतलब इस स्ट्रक्चर में रूट स्टेम लीफ नहीं है, और इस स्ट्रक्चर को आप क्या बोल सकते हो? गैमेटोफाइट बोल सकते हो। बट बेस्ट वर्ड आप यूज करते हैं प्रोथैलस। और ये वेल डेवलप नहीं है क्योंकि टेरिडोफाइट में मेन Plant बॉडी स्पोरोफाइट होती है, गैमेटोफाइट नहीं होती। इस प्रोथैलस पर आपके मिलते हैं सेक्स ऑर्गन। ये देखिए, इस प्रोथैलस पर आपके क्या मिले? Sex organ. इसको मैंने बोला मेल सेक्स ऑर्गन और इसको मैंने बोला female sex organ. Male sex organ का नाम है एंथ्रीडियम। क्या नाम है? एंथ्रीडियम। और फीमेल सेक्स ऑर्गन का नाम है आर्चिकोनियम। क्या नाम है? आर्चिकोनियम। यहां भी सेक्स ऑर्गन मल्टीसेलुलर है, यहां भी सेक्स ऑर्गन जैकेटेड है। तो ये एंथ्रीडियम क्या प्रोड्यूस करेगा?
ये एंथ्रीडियम प्रोड्यूस करेगा एंथ्रोजॉइड। क्या प्रोड्यूस करेगा? एंथ्रोजॉइड। और इस एंथ्रोजॉइड को आप बोलेंगे मेल गैमेट। क्या बोलेंगे? Male gamete. और इस आर्चीगोनिया के अंदर प्रोड्यूस होगा क्या? एग। और ये मेल गैमेट इस एग को फर्टिलाइज करेगा। ये मेल गैमेट वाटर की हेल्प से जाएगा और किसके पास जाएगा? ये मेल गैमेट एंथ्रीडिया से निकलेगा, पानी में तैरेगा और आर्चीगोनिया के अंदर जाएगा और एग को फर्टिलाइज करेगा। तो इस प्रोसेस को हम बोलेंगे फर्टिलाइजेशन, जिसका प्रोडक्ट क्या बनेगा? जिसका प्रोडक्ट बनेगा जाइगोट। और जाइगोट कैसा है? जाइगोट डिप्लॉइड है। और जाइगोट से आपका बनेगा एम्ब्रियो। एम्ब्रियो कैसा है? एम्ब्रियो डिप्लॉइड है। और एम्ब्रियो से बनेगा स्पोरोफाइट। ये है लाइफ साइकिल। देखिए, main plant body sporophyte, sporophyte पर जो लीफ मिली स्पोरोफिल, स्पोरोफिल पर क्या मिले? स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया के अंदर क्या मिली? स्पोर मदर सेल, उसमें क्या हुआ? स्पोरिक मियोसिस हुआ, क्या बना? स्पोर। ये स्पोर कहां से बाहर आ गई? स्पोरेंजिया से बाहर आ गई। क्या किया? जर्मिनेट किया। क्या बनाया? प्रोथैलस। कैसा स्ट्रक्चर है? इंडिपेंडेंट है, फ्री लिविंग है। इंडिपेंडेंट क्यों है? क्योंकि ये मोस्टली कैसा होता है? ये मोस्टली कैसा होता है? ये मोस्टली फोटोसिंथेटिक होता है। मतलब ये स्ट्रक्चर फोटोसिंथेसिस कर सकता है, ये स्ट्रक्चर भी फोटोसिंथेटिक होता है, दोनों के दोनों फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। ये स्ट्रक्चर भी फोटोसिंथेटिक है और इसी ये स्ट्रक्चर वेल डेवलप नहीं है, इसलिए लिखा है इनकॉन्स्पिकियस मल्टीसेलुलर है और इसी को बोलते हैं थैलॉइड गैमेटोफाइट। थैलॉइड इसलिए बोला क्योंकि रूट स्टेम लीफ नहीं है और इसको आपने गैमेटोफाइट बोल दिया। इस पर सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट है, एंथ्रीडियम एंड आर्चिगोनियम दोनों सेक्स ऑर्गन मल्टीसेलुलर है और जैकेटेड होते हैं। एंथ्रीडिया ने बाहर निकाले मेल गैमेट, आर्चिगोनिया में है एग, ये मेल गैमेट आर्चिगोनिया में गया, फर्टिलाइजेशन किया, जाइगोट बनाया, जाइगोट से एम्ब्रियो और एम्ब्रियो से आपका बना स्पोरोफाइट। तो जो भी स्ट्रक्चर आपका डिप्लॉयड है, जो भी स्ट्रक्चर आपका डिप्लॉयड है, इस लाइन के ऊपर आ रहा है ये वाला स्ट्रक्चर, ये इसको आप बोलते हैं स्पोरोफिटिक जनरेशन, इसको आप बोलते हैं स्पोरोफिटिक जनरेशन। और जो यहां बाहर आपको दिख रहा है इस लाइन के बाहर, उसको वो सब हैप्लॉइड दिख रहा है, उसको बोलते हैं गैमेटोफिटिक जनरेशन। तो इसी को बोलते हैं independent alternation of generation. Sporophyte independent है, गैमेटोफाइट भी इंडिपेंडेंट है। स्पोरोफाइट आएगा फिर गैमेटोफाइट आएगा, फिर स्पोरोफाइट आएगा फिर गैमेटोफाइट आएगा, इंडिपेंडेंट ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। तो आपको ये लाइफ साइकिल समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं। स्पोरोफिल, ध्यान से देखिएगा, कहीं कहीं पर क्या होता है, स्पोरोफिल आपकी एग्रीगेट हो जाती है। कहीं कहीं पर क्या होता है, देखिए ध्यान से देखिएगा, कहीं कहीं पर जो स्पोरोफिल होती है वो एग्रीगेट हो जाती है। ये देखिए एग्रीगेट हो गई स्पोरोफिल, ये देखिए स्पोरोफिल एग्रीगेट हो गई है ना, ये देखिए स्पोरोफिल एग्रीगेट हो गई, ये देखिए स्पोरोफिल एग्रीगेट हो गई। तो कहीं कहीं पर जो लीफ होती है, मान लीजिए आपकी, मान लीजिए ये आपकी लीफ है, ये लीफ एग्रीगेट होकर एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाती है जिसको बोलते हैं कोन। देखिए यहां पर लीफ एग्रीगेट नहीं हुई, अलग-अलग दिख रही हैं, यहां गुच्छा दिख रहा है। तो जब लीफ ग्रुप में आ जाए, ऐसे एग्रीगेट हो जाए, तो इसको बोलते हैं कोन। तो बच्चों कोन क्या हुआ आपका, अगर मैं आपसे बोलूं कि भैया कोन क्या हुआ, तो कोन क्या हुआ, जो स्पोरोफिल होती हैं, स्पोरोफिल जो होती हैं, देखिएगा स्पोरोफिल, स्पोरोफिल क्या थी, स्पोरोफिल आपकी डिप्लॉइड थी, ठीक है, स्पोरोफिल आपकी डिप्लॉइड थी। और स्पोरोफिल आपने किसके लिए बोला था, लीव्स के लिए बोला था। तो कभी-कभी क्या होता है, sporophyll aggregate, sporophyll aggregate to form cone, और इसी कोन को बोलते हैं स्ट्रोबिलस। स्पोरोफिल एग्रीगेट हो जाती है और आपका बनाती है कोन। ऐसा आपका मिलता है कहां पर, ऐसा आपका मिलता है सिलेजिनेला में, और आपका मिलता है इक्विसिटम में। सिलेजिनेला और इक्विसिटम। सोरस क्या है, सोरस है group of sporangia, group of sporangia, group of sporangia is called sorus. मान लीजिए ये आपकी लीफ है और लीफ में आपके क्या प्रेजेंट है, लीफ में आपके प्रेजेंट, ये आपकी लीफ है, लीफ पर आपके प्रेजेंट है स्पोरेंजिया, बट कहीं कहीं पर स्पोरेंजिया ग्रुप में मिलेंगे। तो जहां जहां स्पोरेंजिया ग्रुप में मिलते हैं उस स्ट्रक्चर को बोलते हैं सोरस, उस स्ट्रक्चर को बोलते हैं आप सोरस। तो सोरस क्या है, सोरस क्या है, किसका एग्रीगेशन, किसका ग्रुप, स्पोरेंजिया का ग्रुप। तो ये सब क्या है, ये सब क्या है, ये है आपके स्पोरेंजिया। ये है आपके स्पोरेंजिया। आ गया होगा समझ में अच्छे से। अब देखिए हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट, हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट के बारे में समझिएगा, हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट के बारे में समझिएगा, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि फर्स्ट टाइम सीड कहां बने, क्या टेरिडोफाइट में सीड बने? नहीं बने। पहली बार जो सीड बनेंगे वो आपके बनेंगे जिम्नोस्पर्म में। कहां बनेंगे? जिम्नोस्पर्म में। जिम्नोस्पर्म के बाद सीड कहां बने? जिम्नोस्पर्म के बाद सीड बने एंजियोस्पर्म में। तो सबसे पहले जिम्नोस्पर्म में बने और बाद में कहां बने? एंजियोस्पर्म में बने। लेकिन इनमें सीड क्यों बने? इनमें सीड क्यों बने? सीड बनने के लिए दो कंडीशन चाहिए। पहले एक बताता हूं, एक थोड़ी देर में बताऊंगा। सीड बनने के लिए क्या कंडीशन चाहिए? सीड बनने के लिए क्या कंडीशन चाहिए? सीड बनने के लिए plant should be heterosporous for seed formation. Plant heterosporous होना चाहिए तभी सीड बनते हैं। Plant कैसा होना चाहिए बच्चों? पूरा फोकस करना, अच्छे से समझना, एकदम बेसिक से बता रहा हूं। Plant कैसा होना चाहिए? Plant आपका हेट्रोस्पोरस होना चाहिए तभी सीड बनते हैं। ये दोनों के दोनों कैसे थे? ये भी कैसा था? हेट्रोस्पोरस था। कैसा था? हेट्रोस्पोरस। और ये भी कैसा था? हेट्रोस्पोरस था। हेट्रोस्पोरस का मतलब दो टाइप की स्पोर बननी चाहिए, माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर। इन दोनों में दो टाइप की स्पोर बनती है और इनमें सीड बनते हैं। तो plant should be heterosporous for seed formation. तो यहां से आपके दिमाग में क्या आया? यहां से आपके दिमाग में आया कि कुछ टेरिडोफाइट थे सर, आपने अभी लिखा था, कुछ टेरिडोफाइट कैसे थे? हेट्रोस्पोरस थे, बट उनमें सीड क्यों नहीं बने? बट उनके अंदर सीड क्यों नहीं बने? उनके अंदर सीड क्यों नहीं बने? कुछ देखिए, सारे ब्रायोफाइट होमोस्पोरस थे, सीड नहीं बनेंगे। जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म हेट्रोस्पोरस है, दो तरह की स्पोर मिलेंगी, माइक्रोस्पोर एंड मेगास्पोर, सीड बन गए। टेरिडोफाइट मोस्टली होमोस्पोरस थे, सीड नहीं बने। बट सर कुछ टेरिडोफाइट तो हेट्रोस्पोरस थे ना, उनमें सीड क्यों नहीं बने? नेशन वांट्स टू नो, उनमें सीड क्यों नहीं बने? अगर मैं आपको कहूं कि प्रीकर्सर टू सीड हैबिट क्या है? प्रीकर्सर वो कौन सी कंडीशन है जो सीड फॉर्मेशन के लिए जरूरी है? तो अगर मैं आपसे कहूं वो कौन सी कंडीशन है, प्रीकर्सर मतलब पहले, किसके पहले? सीड हैबिट से पहले। तो सीड हैबिट का मतलब हुआ सीड का फॉर्मेशन। सीड का फॉर्मेशन जिम्नोस्पर्म में हुआ, सीड का फॉर्मेशन जिम्नोस्पर्म में हुआ। But precursor to seed habit, precursor to seed habit मतलब कंडीशन फॉर सीड फॉर्मेशन। इस लाइन का मतलब है कंडीशन फॉर सीड फॉर्मेशन। तो सीड फॉर्मेशन के लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए? सीड फॉर्मेशन के लिए कंडीशन होनी चाहिए हेटेरोस्पोरस। तो आप बताओ पहली बार ये कंडीशन किस में आई? टेरिडोफाइट में आई, जिम्नोस्पर्म में आई या एंजियोस्पर्म में आई? सबसे पहली बार प्रीकर्सर टू सीड हैबिट सबसे पहली बार ये कहां आई? ऑरिजिनेटेड इन टेरिडोफाइट। ध्यान से समझिएगा, मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि पहली बार सीड कहां बने, पहली बार सीड तो जिम्नोस्पर्म में बने। मैं ये कह रहा हूं कि सीड बनाने के लिए प्रीकर्सर, सीड बनाने के लिए कंडीशन क्या है? सीड बनाने के लिए कंडीशन है कि Plant हेटेरोस्पोरस होना चाहिए। तो पहली बार हेटेरोस्पोरस कंडीशन जिम्नोस्पर्म में नहीं आई, पहली बार हेटेरोस्पोरस कंडीशन टेरिडोफाइट के अंदर आई। तो सीड बनाने वाली कंडीशन कहां अराइज हुई? टेरिडोफाइट में हुई। बट पहली बार सीड कहां बने? जिम्नोस्पर्म में बने। तो सर जब यहां कंडीशन अराइज हुई तो यहां सीड क्यों नहीं बने, वो मैं अब आपको बताऊंगा। तो हम आगे चलते हैं। ये समझ में आ गया ना? सीड बनाने के लिए कैसा होना चाहिए Plant? हेटेरोस्पोरस होना चाहिए। ब्रायोफाइट होमोस्पोरस थे, टेरिडोफाइट पहली बार हेटेरोस्पोरस कंडीशन टेरिडोफाइट में आई थी। अभी अभी मैंने आपको यहां लिखा था कि पहली बार हेटेरोस्पोरस कंडीशन टेरिडोफाइट में आई थी। दो तरह की स्पोर होनी चाहिए, तो ये आपको समझ में आ गया। अब सीड क्यों नहीं बने उसको भी देख लीजिए। सीड क्यों नहीं बने, ध्यान से देखिएगा, सीड क्यों नहीं बनते इसके अंदर। अब मैं आपको हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट की लाइफ साइकिल बताऊंगा तो आपको समझ में आएगा कि सीड क्यों नहीं बने। एग्जाम्पल लिख देता हूं यहां पर सिलेजिनेला, यहां मैंने एग्जाम्पल लिख दिया सिलेजिनेला, ठीक। तो बताइए मेन Plant बॉडी क्या है? मेन Plant बॉडी है स्पोरोफाइट, और स्पोरोफाइट कैसा है? डिप्लॉयड है। कैसा है? डिप्लॉयड है। बताइए जरा स्पोरोफाइट पर आपकी क्या मिलती थी? बताइए स्पोरोफाइट पर आपकी क्या मिलती थी? सर स्पोरोफाइट पर मेरी लीफ मिलती थी, बिल्कुल सही है। उस लीफ को क्या बोलते थे? सर उस लीफ को मैं बोलता था स्पोरोफिल। तो उस लीफ को मैं क्या बोलता था? उस लीफ को मैं बोलता था स्पोरोफिल। स्पोरोफाइट पर मिलती थी लीफ, जिनको मैं बोलता था स्पोरोफिल। तो स्पोरोफाइट पर क्या मिलती थी? स्पोरोफाइट पर मिलती थी लीव्स, जिनको मैं बोलता था स्पोरोफिल। अब सर दो बार स्पोरोफिल क्यों लिखा? क्योंकि इनको बोलेंगे मेल लीफ और इनको बोलेंगे फीमेल लीफ। मेल लीफ को बोलते हैं माइक्रोस्पोरोफिल, फीमेल लीफ को बोलते हैं मेगास्पोरोफिल। तो सिलेजिनेला क्या हुआ? सिलेजिनेला आपका टेरिडोफाइट है, जिसकी मेन Plant बॉडी क्या है? स्पोरोफाइट है। सिलेजिनेला कैसा है? हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट है। तो हमें इसकी साइकिल समझनी पड़ेगी, तब तुम्हें क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। ये वन शॉट नहीं है, ये पूरा डिटेल है बेटा, ठीक है। स्पोरोफाइट पर क्या है? स्पोरोफाइट पर लीफ है। एक लीफ को आपने बोला माइक्रोस्पोरोफिल, दूसरी को बोला मेगास्पोरोफिल। मेल लीफ को माइक्रोस्पोरोफिल, फीमेल लीफ को मेगास्पोरोफिल। बताओ जरा स्पोरोफिल पर क्या मिलते थे? सर स्पोरोफिल पर मिलते थे स्पोरेंजिया, बिल्कुल सही है, स्पोरोफिल पर मिलते थे स्पोरेंजिया। तो यहां भी स्पोरोफिल पर क्या मिलेंगे? यहां भी आपके मिलेंगे स्पोरेंजिया। अब मेल स्पोरेंजिया को बोलते हैं माइक्रोस्पोरेंजिया और फीमेल स्पोरेंजिया को बोलते हैं मेगास्पोरेंजिया। सही है, माइक्रोस्पोरेंजिया, मेगास्पोरेंजिया। अब स्पोरेंजिया में क्या मिलती थी? स्पोरेंजिया में मिलती थी स्पोर मदर सेल। यहां स्पोर मदर सेल को बोलते हैं माइक्रोस्पोर मदर सेल। क्या बोलते हैं? माइक्रोस्पोर मदर सेल। ये कैसे हैं? ये टू एन है, ये टू एन है, ये टू एन है। मेगास्पोरेंजिया में मिलेगा आपका मेगा स्पोर मदर सेल। कैसा है? टू एन। कैसा है? टू एन। कैसा है? टू एन। ठीक, अब आप देखिए माइक्रोस्पोर मदर सेल कहां है? माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर है। तो अगर मैं इसको डायग्राम में आपको दिखाऊं, अगर मैं डायग्राम में आपको दिखाऊं तो भैया ये रहा आपका माइक्रोस्पोरेंजिया। ये क्या है आपका? ये है माइक्रोस्पोरेंजिया। और माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर आपकी प्रेजेंट है सेल। इस सेल को मैंने बोला माइक्रोस्पोर मदर सेल। तो आपको माइक्रोस्पोरेंजिया दिख गया, ठीक है। माइक्रोस्पोरेंजिया किस पे दिखेगा? माइक्रोस्पोरेंजिया आपको लीफ पे दिखेगा। तो मैं आपको लीफ भी बना देता हूं। ये रही, आपको दिख गई क्या? ये दिख गई लीफ। इस लीफ को बोला मैंने माइक्रोस्पोरोफिल। और ये माइक्रोस्पोरोफिल किस पर होगी? स्पोरोफाइट पर होगी। तो स्पोरोफाइट पर है माइक्रोस्पोरोफिल, ये रही माइक्रोस्पोरोफिल। इसमें आपका है येलो कलर का क्या है? इसमें येलो कलर का है माइक्रोस्पोरेंजिया। येलो कलर का क्या है? येलो कलर का क्या है आपका? येलो कलर का है आपका माइक्रोस्पोरेंजिया। और माइक्रोस्पोरेंजिया में व्हाइट कलर से क्या है? माइक्रोस्पोर मदर सेल है। इस सेल में क्या हुआ? इस सेल में हुआ मियोसिस। क्या बना? जापना तुसी ग्रेट हो। क्या बना? माइक्रोस्पोर बना। अरे क्या बना? माइक्रोस्पोर बना। तो इसमें मियोसिस हुआ तो आपका एक स्ट्रक्चर बना जिसको मैंने बोला माइक्रोस्पोर। और माइक्रोस्पोर कितने बनेंगे? माइक्रोस्पोर आपके चार बनेंगे। मैं एक बना रहा हूं। माइक्रोस्पोर मदर सेल में मियोसिस हुआ तो क्या बना? माइक्रोस्पोर बना। अरे आ गया होगा समझ में, माइक्रोस्पोर आपका बन गया, ठीक। ये माइक्रोस्पोर आपका बनाएगा एक चीज जिसको हम बोलते हैं मेल गैमेटोफाइट। क्या बोलते हैं? Male gametophyte. Microspore haploid, male gametophyte आपका हैप्लॉइड होता है, ठीक है। तो इसने आपका क्या बनाया? इसने आपका बनाया मेल गैमेटोफाइट। ये रहा आपका मेल गैमेटोफाइट। तो अच्छे से समझना, स्पोरोफाइट पर जो मेल लीफ है उसका नाम है माइक्रोस्पोरोफिल। इस माइक्रोस्पोरोफिल पर है माइक्रोस्पोरेंजिया। इस माइक्रोस्पोरेंजिया में है माइक्रोस्पोर मदर सेल। ये देखिए, इस माइक्रोस्पोर मदर सेल में हुआ मियोसिस, क्या बना? माइक्रोस्पोर। माइक्रोस्पोर ने क्या बनाया? माइक्रोस्पोर चेंज हुई किसमें? मेल गैमेटोफाइट में। और ये मेल गैमेटोफाइट आपके क्या बनाएंगे? ये मेल गैमेटोफाइट आपके बनाएंगे मेल गैमेट्स। क्या बनाएंगे? मेल गैमेटोफाइट ने बनाया आपका मेल गैमेट। क्या बताया? Male gamete. आया समझ में? अरे आ गया समझ में। माइक्रोस्पोरोफिल पर माइक्रोस्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर microspore mother cell, microspore mother cell में मियोसिस हुआ तो माइक्रोस्पोर बनी, माइक्रोस्पोर ने मेल गैमेटोफाइट बनाया और मेल गैमेटोफाइट ने प्रोड्यूस किया मेल गैमेट। तो अब ये मेल गैमेट कहां से रिलीज हो गया? ये मेल गैमेट कहां से रिलीज हुआ? माइक्रोस्पोरेंजिया से रिलीज हुआ। तो मेल गैमेट जो होंगे, अब आपके मेल गैमेट, मेल गैमेट।
release from, male gamete release from microsporangia. Microsporangia से मेल गैमेट बाहर आ गया, तो हम यहां बाहर बना देते हैं, ये हमने बना दिया बाहर, ये है आपका मेल गैमेट। देख लीजिए, लीफ है माइक्रोस्पोरोफिल, माइक्रोस्पोरोफिल पर है माइक्रोस्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर है माइक्रोस्पोर मदर सेल, उसमें क्या हुआ? मियोसिस। क्या बना? माइक्रोस्पोर। माइक्रोस्पोर ने क्या बनाया? Male gametophyte. मेल गैमेटोफाइट ने क्या प्रोड्यूस किया? Male gamete. ये मेल गैमेट किसके अंदर है? Microsporangia. Male gamete release from microsporangia, बाहर आ गया। ठीक, अब जरा यहां पर आइए, मेगास्पोरोफिल, तो मेगास्पोरोफिल बना देते हैं यहां पर। तो ये हमने बना ली यहां पर मेगास्पोरोफिल। मेगास्पोरोफिल पर क्या है? मेगास्पोरोफिल पर है मेगास्पोरेंजिया। तो ये है आपकी मेगास्पोरोफिल, ये है मेगास्पोरेंजिया, और मेगास्पोरेंजिया में आपका प्रेजेंट है क्या? मेगास्पोरेंजिया में आपका प्रेजेंट है मेगास्पोर मदर सेल। आ गया। अब मेगास्पोर मदर सेल, ये दोनों तरह की लीफ स्पोरोफाइट पर है। एक पेड़ है, पेड़ का नाम क्या है? स्पोरोफाइट, क्योंकि टेरिडोफाइट क्या एक पेड़ है और टेरिडोफाइट की मेन Plant बॉडी क्या है? स्पोरोफाइट है। तो ये आपका एक पेड़ है, पेड़ को मैं बोल रहा हूं स्पोरोफाइट। किसका पेड़ है? स्लेजनेला का पेड़ है। उस पे दो तरह की पत्तियां हैं। ये वाला मैंने आपको एक्सप्लेन किया, अब मैं ये एक्सप्लेन करूंगा। इस स्पोरोफाइट पर है मेगास्पोरोफिल, मेगास्पोरोफिल में मेगास्पोरेंजिया, और मेगास्पोरेंजिया को ही बोलते हैं ओव्यूल। क्या बोलते हैं? ओव्यूल। मेगास्पोरेंजिया के अंदर मेगास्पोर मदर सेल, इस मेगास्पोर मदर सेल के अंदर, इस मेगास्पोर मदर सेल के अंदर आपका हुआ मियोसिस। क्या हुआ? मियोसिस। और मियोसिस होने की वजह से आपका बना मेगास्पोर। क्या बना? मेगास्पोर। तो यहां पे मियोसिस हुआ और ये आपका बना मेगास्पोर। तो ये इसकी लेबलिंग हो गई मेगास्पोर। ये है मेगास्पोर मदर सेल, ये मेगास्पोर। ये कैसी होगी? मियोसिस से बनी हैप्लॉइड होगी। मेगास्पोर किसमें कन्वर्ट होगी? मेगास्पोर कन्वर्ट होगी फीमेल गैमेटोफाइट में। अब यहां से फीमेल गैमेटोफाइट बनेगा। ये रहा आपका फीमेल गैमेटोफाइट। क्या है ये? Female gametophyte. और फीमेल गैमेटोफाइट में आपका प्रेजेंट होगा क्या? फीमेल गैमेटोफाइट में आपका मिलेगा एग, जिसको आप बोलते हैं फीमेल गैमेट। क्या बोलते हैं? Female gamete. अब आप ध्यान से समझना, पूरा का पूरा फोकस करना। अगर मैं इसको थोड़ा सा फिर से बनाऊं, ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके बनाऊं, ये मैंने यहां से मिटा दिया और इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके बनाता हूं, ठीक है, देखिएगा ये मैंने बड़ा करके बनाया, ठीक है। ये मैंने क्या बनाया, ये मैंने बनाया मेगास्पोरोफिल। इस मेगास्पोरोफिल के अंदर ये जो मैंने येलो से दिखाया, ये मैंने दिखाया मेगास्पोरेंजिया। क्या दिखाया? मेगास्पोरेंजिया। मेगास्पोरेंजिया के अंदर मैंने एक सेल दिखाई, ये दिखाई सेल जिसका नाम है मेगास्पोर मदर सेल। इस मेगास्पोर मदर सेल में हुआ मियोसिस, और मियोसिस होने के बाद आपकी एक चीज बनी जिसको मैंने बोला मेगास्पोर। तो ये पिंक कलर का जो है ये है मेगास्पोर, ग्रीन कलर का है megaspore mother cell, yellow colour का है मेगास्पोरेंजिया और लीफ का नाम है मेगास्पोरोफिल। अब इस मेगास्पोर ने क्या बनाया? इस मेगास्पोर ने एक चीज बनाई, इस मेगास्पोर ने एक चीज बनाई, ये बनाई, इस मेगास्पोर ने एक चीज बनाई, ये बनाई, इसको मैंने बोला फीमेल गैमेटोफाइट। और इस फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर आपका प्रेजेंट है एक चीज, क्या है? इस फीमेल गैमेटोफाइट में एक चीज आपकी प्रेजेंट है जिसको मैंने बोला एग। फिर से सुनना, ये बड़ी लीफ क्या है? मेगास्पोरोफिल, ठीक है, ये है आपकी मेगास्पोरोफिल, ठीक है। मेगास्पोरोफिल में येलो कलर से बनाया मेगास्पोरेंजिया, ठीक। इस मेगास्पोरेंजिया के अंदर व्हाइट कलर, इस मेगास्पोरेंजिया के अंदर, इस मेगास्पोरेंजिया के अंदर प्रेजेंट है मेगास्पोर मदर सेल। इस मेगास्पोर मदर सेल में हुआ मियोसिस, क्या बना? पिंक कलर का स्ट्रक्चर, उसको मैंने क्या बोला? मेगास्पोर। मेगास्पोर ने बनाया फीमेल गैमेटोफाइट। फीमेल गैमेटोफाइट मतलब ये वाला जो गोला है ये फीमेल गैमेटोफाइट, और फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर प्रेजेंट है एग। आ गया? लो फिर से आओ, ये बार ये लीफ है मेगास्पोरोफिल, मेगास्पोरोफिल पर ऑन मेगास्पोरोफिल पर प्रेजेंट है मेगास्पोरेंजिया। मेगास्पोरेंजिया की लेबलिंग है येलो कलर का गोला।
मेगास्पोरेंजिया के अंदर प्रेजेंट है मेगास्पोर मदर सेल। अगर येलो कलर का गोला मेगास्पोरेंजिया है तो इसमें है megaspore mother cell. Megaspore mother cell में हुआ मियोसिस, क्या बना? मेगास्पोर। तो मेगास्पोर मदर सेल में हुआ मियोसिस, क्या बना? मेगास्पोर। तो मेगास्पोर की लेबलिंग है पिंक वाली। मेगास्पोर ने बनाया फीमेल गैमेटोफाइट। फीमेल गैमेटोफाइट मतलब व्हाइट कलर का गोला, तो इससे बना व्हाइट कलर का गोला जिसको बोला फीमेल गैमेटोफाइट। इस फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर प्रेजेंट है एग। आ गया समझ में? तो ये जो मेल गैमेट है, ये मेल गैमेट यहां से रिलीज हुआ और किसको फर्टिलाइज किया जाकर? एग को क्या किया? फर्टिलाइज किया। जब एग को फर्टिलाइज किया तो क्या बनेगा? एग को फर्टिलाइज किया तो तुम्हारा बनेगा जाइगोट, और इस जाइगोट से तुम्हारा बनेगा एम्ब्रियो। सीड क्यों नहीं बना? ध्यान से समझना। ये जो स्ट्रक्चर है जो व्हाइट कलर से दिख रहा है, इसको बोलते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। ध्यान से समझना, ये मेल गैमेट यहां से रिलीज हुआ और कहां गया? कहां गया? मेगास्पोरोफिल पर गया। मेगास्पोरोफिल पर कहां गया? मेगास्पोरेंजिया में गया। मेगास्पोरेंजिया में कहां गया? फीमेल गैमेटोफाइट में गया। फीमेल गैमेटोफाइट में किसके पास गया? एग के पास गया। और किसको फर्टिलाइज किया? एग को फर्टिलाइज किया। भाई ये क्या है? ये आपका क्या है? ये आपका एग है। क्या बना? आपका जाइगोट बना। जाइगोट से आपका क्या बना? एम्ब्रियो बना। सीड क्यों नहीं बना फिर? सीड क्यों नहीं बना? सीड इसलिए नहीं बनता क्योंकि ये फीमेल गैमेटोफाइट जिस पर एम्ब्रियो बना, ये यहां से निकल के बाहर आ जाएगा, ये यहां से निकल के बाहर आ जाएगा, इसलिए सीड नहीं बनना। सीड तभी बनेगा जब ये फीमेल गैमेटोफाइट परमानेंट यहीं पर रहता, परमानेंट मेगास्पोरोफिल पर रहता। अगर ये फीमेल गैमेटोफाइट परमानेंट मेगास्पोरेंजिया पे रहता, मेगास्पोरेंजिया मेगास्पोरोफिल पर था और मेगास्पोरोफिल स्पोरोफाइट पर था। स्पोरोफाइट मेन Plant बॉडी होती है, डोमिनेंट बॉडी होती है। फिर से समझना, ये मेल गैमेट गया, एग को फर्टिलाइज किया, जाइगोट बना, जाइगोट से एम्ब्रियो बना। सीड क्यों नहीं बना? क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर है बड़ा सा, जिसको आप फीमेल गैमेटोफाइट बोलते हैं, एम्ब्रियो बनने के बाद ये फीमेल गैमेटोफाइट घर को छोड़ देता है। ये वाला जो गोला है व्हाइट कलर का, ये बाहर निकल कर आ जाएगा, बाहर निकल कर आ जाएगा। ये वाला गोला जो है फीमेल गैमेटोफाइट, ये बाहर निकल कर आ जाएगा। फीमेल गैमेटोफाइट मेगास्पोरेंजिया से बाहर आ जाएगा। फीमेल गैमेटोफाइट फर्टिलाइजेशन के बाद फीमेल गैमेटोफाइट पर फर्टिलाइजेशन हुआ, वहाँ एम्ब्रियो बना, वहाँ जाइगोट बना, तो फीमेल गैमेटोफाइट मेगास्पोरेंजिया से बाहर आ गया। और मेगास्पोरेंजिया से बाहर आया मतलब उसने किसको छोड़ दिया? मेगास्पोरोफिल को छोड़ दिया। मतलब उसने किसको छोड़ दिया? स्पोरोफाइट को छोड़ दिया। फिर से समझना, मेल देखिए ये बड़ी सी लीफ क्या थी? मेगास्पोरोफिल। मेगास्पोरोफिल पे येलो कलर से क्या था? मेगास्पोरेंजिया। मेगास्पोरेंजिया में क्या है? मेगास्पोर मदर सेल। कहाँ है लेबलिंग? ये रही। मेगास्पोर मदर सेल में क्या हुआ? मियोसिस। क्या बना? मेगास्पोर। कहाँ है लेबलिंग? ये रही। मेगास्पोर ने क्या बनाया? मेगास्पोर फॉर्म। मेगास्पोर ने क्या बनाया? Female gametophyte. Labelling white colour का गोला। फीमेल गैमेटोफाइट में क्या है? एग। लेबलिंग ये रहा। इस एग को किसने फर्टिलाइज किया? मेल गैमेट ने। क्या बनाया? जाइगोट। जाइगोट से क्या बनाया? एम्ब्रियो। तो ये जो जाइगोट से एम्ब्रियो बना, ये जो फर्टिलाइजेशन हुआ, ये किसके अंदर हुआ? व्हाइट कलर के गोले में हुआ। और व्हाइट कलर का गोला क्या है? Female gametophyte. फर्टिलाइजेशन होने के बाद ये व्हाइट कलर का गोला बाहर निकल गया, मतलब इसने अपनी मेन बॉडी को छोड़ दिया। मेन बॉडी स्पोरोफाइट थी, इसलिए यहाँ पर सीड नहीं बना। तो आप बताइए फीमेल गैमेटोफाइट का रिटेंशन स्पोरोफाइट पर परमानेंट रहा या वेरिएबल पीरियड के लिए रहा? वेरिएबल पीरियड के लिए रहा। यही लाइन है ncert की, जिसको एक्सप्लेन करने में आधा घंटा चला जाता है, जिसको सिर्फ इसी को एक्सप्लेन करने में आधा घंटा चला जाता है। अब आप देखिए जरा ध्यान से क्या लाइन है, देखिएगा जरा, ये देखिए। हाँ, genera like Selaginella, Salvinia which produce two kind of spore, macro, macro मतलब लार्ज, आप मैक्रो भी बोल सकते हैं, और दूसरा है आपका माइक्रो, माइक्रो मतलब small, are known as heterosporous. The megaspore, megaspore मतलब macrospore, and microspore germinate give rise to female and male gametophyte. जो मैंने अभी आपको लाइफ साइकिल बताई, माइक्रोस्पोर से क्या बनता था? Male gametophyte. मेगास्पोर से क्या बनता था? Female gametophyte. The female gametophyte in these plant retain on parent sporophyte for variable period. Female gametophyte बाहर आ गया। The development of zygote into young embryo takes place within female gametophyte. This event is precursor to seed habit and considered important step in evolution. ये जो स्टेप हुआ जहां पर फर्टिलाइजेशन कहां पर हुआ? फीमेल गैमेटोफाइट में हुआ। जहां पर फर्टिलाइजेशन फीमेल गैमेटोफाइट में हुआ, इसको सीड फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट स्टेप माना गया। इसको सीड फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट स्टेप माना गया। क्यों? क्योंकि ऐसा ही जिम्नोस्पर्म में होता है, ऐसा ही एंजियोस्पर्म में होता है। फीमेल गैमेटोफाइट पर ही जाइगोट बनता है, फीमेल गैमेटोफाइट पर ही एम्ब्रियो बनता है। ऐसा जिम्नोस्पर्म में भी होता है, एंजियोस्पर्म में भी होता है। बस डिफरेंस ये है कि यहां पर ये फीमेल गैमेटोफाइट बाहर आ जाता है, वहां बाहर नहीं आता, वहां बाहर नहीं आता। यहां ये फीमेल गैमेटोफाइट बाहर आ जाएगा, वहां पे बाहर नहीं आएगा। यहां पर फर्टिलाइजेशन फीमेल गैमेटोफाइट में हुआ, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में भी फर्टिलाइजेशन फीमेल गैमेटोफाइट में हुआ। तो मतलब टेरिडोफाइट सिमिलरिटी शो कर रहे हैं उन Plant के साथ जो सीड बनाते हैं। तो सर इसमें और उनमें क्या डिफरेंस है? यहां सीड क्यों नहीं बने? इसलिए नहीं बना क्योंकि ये फीमेल गैमेटोफाइट फर्टिलाइजेशन के बाद बाहर आ गया। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में वो घर में ही रुकता है, फीमेल गैमेटोफाइट बाहर नहीं आता, वो स्पोरोफाइट पर ही रुकता है, इसलिए वहां पर सीड बन जाते हैं। तो बच्चों अच्छे से आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। फिर आपका दिया है क्लासिफिकेशन ऑफ टेरिडोफाइट, सिलोप्सिडा, ठीक है, लाइकोप्सिडा, ये आपकी प्रिमिटिव क्लास होती है। कैसी क्लास है? प्रिमिटिव क्लास है। इसके ज्यादातर मेंबर जो हैं एक्सटिंक्ट हो गए हैं। इसके ज्यादातर मेंबर क्या है आपके? एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। लाइकोप्सिडा और सिफनोप्सिडा, इन दोनों क्लास के अंदर कोन मिलता है, इनमें आपका कोन मिलता है, यहां आपका कोन नहीं मिलता। यहां पर आपकी स्मॉल लीफ होती है, स्मॉल लीफ यहां भी कैसी है आपकी स्मॉल लीफ होती है, ठीक है। और उस स्मॉल लीफ को आप बोलते हैं माइक्रोफिल, और इस स्मॉल लीफ को आप बोलते हैं मेगाफिल। और यहां सॉरी इस स्मॉल लीफ को आप बोलते हैं माइक्रोफिल। यहां जो लीफ है वो लार्ज होती है और लार्ज लीफ को आप बोलते हैं मेगाफिल। लार्ज लीफ को आपने बोला मेगाफिल। तो ये आप इसके अंदर याद रखिएगा, ठीक है। लाइकोप्सिडा, सिफनोप्सिडा, टेरोप्सिडा, तो ये चीजें आप इसके अंदर याद रखिएगा। दूसरा आप क्या याद रखेंगे, एग्जाम्पल याद रखिएगा। इसका एग्जाम्पल है आपका सिलेजिनेला और है आपका लाइकोपोडियम। इसका एग्जाम्पल है आपका इक्विसिटम। क्या है? इक्विसिटम, जिसको आप बोलते हैं हॉर्सटेल। और यहां पर जो स्टेम होती है उसका कुछ पार्ट अंडरग्राउंड होता है। स्टेम का कुछ पार्ट क्या है? अंडरग्राउंड है, उसको आप बोलते हैं राइजोम। जब स्टेम जमीन के अंदर हो तो उसको राइजोम बोलते हैं। टेरोप्सिडा, इसमें एग्जाम्पल आता है आपका सेल्विनिया, आपका आता है एजोला, आपका आता है मार्सिलिया। एजोला जो होता है इसके अंदर एक ब्लू ग्रीन Algae मिलता है जिसका नाम है एनाबिना। ब्लू ग्रीन Algae कैसे रिलेशन में रहता है? सिम्बायोटिक रिलेशन में रहता है। तो अगर राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज करना हो तो उसके लिए एजोला चाहिए होता है। राइस की फील्ड में एजोला को लगा दो, एजोला के अंदर एनाबिना होता है और एनाबिना नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है। सेल्विनिया, एजोला, मार्सिलिया और आपका आता है एडिएंटम। एडिएंटम का कॉमन नेम याद रखना, बस रट्टा मार के रखना, वॉकिंग फन, और इसी को बोलते हैं मेडन हेयर फन। तो एडिएंटम, मार्सिलिया, एजोला, सेल्विनिया और आपका आ गया टेरिस, और आपका आ गया ड्रायोप्टेरिस, और आपका आ गया ऑफियोग्लोसम। ऑफियोग्लोसम में सबसे ज्यादा क्रोमोसोम मिलते हैं, ऑफियोग्लोसम में सबसे ज्यादा क्रोमोसोम मिलते हैं। तो बच्चों हमने क्लासिफिकेशन भी पढ़ लिया, पूरा एनसीईआरटी बेस पढ़ा है और पूरा का पूरा डिटेल में पढ़ा है। नेक्स्ट है आपका जिम्नोस्पर्म। अब मैं थोड़ा पानी पी लेता हूं। ठीक है बच्चों, कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट है आपका जिम्नोस्पर्म। बच्चों जिम्नोस्पर्म के अंदर एम्ब्रियो, वेस्कुलर टिश्यू और सीड आपके प्रेजेंट होते हैं। तो फर्स्ट टाइम अगर मैं आपसे पूछूं सीड कहां बने, तो जिम्नोस्पर्म में बने। जिन Plant में सीड बनते हैं उन Plant को स्पर्मेटोफाइट बोलते हैं। जिन Plant में सीड बनते हैं उनको स्पर्मेटोफाइट बोलते हैं। मतलब जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म दोनों में सीड बनेंगे तो दोनों के दोनों स्पर्मेटोफाइट होते हैं। जिम्नोस्पर्म की मेन Plant बॉडी क्या है? स्पोरोफाइट है। क्या है? स्पोरोफाइट है।
जो कैसी है? डोमिनेंट है और कैसी है? इंडिपेंडेंट है। कैसी है? इंडिपेंडेंट है। तो जब मैंने आपको टेरिडोफाइट पढ़ाया था उसमें भी मेन Plant बॉडी स्पोरोफाइट थी, यहां भी मेन Plant बॉडी स्पोरोफाइट है, बट उसका जो गैमेटोफाइट था वो इंडिपेंडेंट था, इसका जो गैमेटोफाइट है वो इंडिपेंडेंट नहीं होता। अभी हम आपको बताएंगे वो चीज। सेक्स ऑर्गन बच्चों, यहां पर एंथ्रीडिया एब्सेंट होता है, यहां आपका एंथ्रीडिया एब्सेंट होता है, यहां आपका सिर्फ आर्चिगोनिया मिलता है, आपका आर्चिगोनिया प्रेजेंट होता है। फ्रूट इनमें नहीं बनते, फ्रूट इनमें नहीं बनते। अब आप देखिए ध्यान से, एंजियोस्पर्म में क्या होता है, एक चीज होती है जिसको आप बोलते हैं ओवरी। ये है आपकी क्या है? ओवरी। एंजियोस्पर्म में होती है ओवरी, और ओवरी के अंदर आपका प्रेजेंट होता है ओव्यूल। क्या प्रेजेंट होता है? ओव्यूल। ओवरी के अंदर आपका प्रेजेंट है ओव्यूल। तो फर्टिलाइजेशन के बाद, आफ्टर फर्टिलाइजेशन जो ओवरी होती है, ओवरी किसमें चेंज हो जाती है? जो आपकी ओवरी है, ओवरी आपकी किसमें चेंज हो गई? ओवरी आपकी चेंज हो गई फ्रूट के अंदर। ये है आपका फ्रूट। और ओव्यूल किसमें चेंज हो गया? ओव्यूल आपका चेंज हो गया सीड में। ये है आपका सीड। तो एंजियोस्पर्म में जो सीड होते हैं वो कवर्ड होते हैं किससे? फ्रूट से। मतलब यहां पर जो सीड है वो नेकेड नहीं है, नेकेड नहीं है, बट कवर्ड है, but covered by, covered by किससे? फ्रूट से। और जो फ्रूट की वॉल होती है, फ्रूट की वॉल को आप बोलते हैं पेरिकार्प। भाई फ्रूट की जो वॉल है उसको क्या बोलते हैं? पेरिकार्प। जैसे आ, जैसे आम का छिलका, आम जो आप खाते हो वो सब क्या है? पेरिकार्प है। तो यहां पर सीड नेकेड नहीं है क्योंकि सीड कवर्ड है किससे? फ्रूट से कवर्ड होते हैं। किसमें? एंजियोस्पर्म में। बट जिम्नोस्पर्म में ऐसा नहीं होता। जिम्नोस्पर्म में ये रहा आपका सीड, यहां सॉरी ये रहा आपका ओव्यूल। क्या है?
ओव्यूल। देखिए ओव्यूल, ओव्यूल, बट यहां ओवरी मैंने नहीं बनाई क्योंकि यहां ओवरी एब्सेंट होती है। तो जब ओवरी ही नहीं है, जब ओवरी ही नहीं है, तो जब ओवरी ही नहीं है तो फ्रूट भी नहीं बनेगा, फ्रूट भी नहीं बनेगा। यहां ओवरी थी, ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट हुई, ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हुआ। यहां पर आपकी ओवरी नहीं है, सिर्फ ओव्यूल है, तो ओव्यूल क्या बनाएगा? ओव्यूल बनाएगा सीड। बताइए क्या ये सीड फ्रूट से कवर्ड है? अरे फ्रूट तो है ही नहीं दीवाने। इसका मतलब सीड जो है कैसा है? एक्सपोज्ड है, मतलब कैसा है? नेकेड है, मतलब not covered by fur, not covered by fruit, fruit से कवर्ड नहीं है। तो यहां पर आपका ओव्यूल बिफोर फर्टिलाइजेशन, ओव्यूल क्या है? बिफोर फर्टिलाइजेशन। और सीड कब बनता है? सीड बनता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन से पहले जो स्ट्रक्चर है वो भी नेकेड है और फर्टिलाइजेशन के बाद जो स्ट्रक्चर है वो भी नेकेड है। तो ओव्यूल और seed naked before fertilization, after fertilization. Fertilization से पहले ओव्यूल नेकेड है, फर्टिलाइजेशन के बाद सीड नेकेड है, लेकिन एंजियोस्पर्म में ऐसा होता है। नेक्स्ट, इट इंक्लूड, इसके अंदर आपके आते हैं श्रब, इसके अंदर आपके आते हैं टॉल ट्री और आपके आते हैं मीडियम साइज ट्री। तो जो टॉल ट्री है उसमें आपका आ गया पाइनस, मीडियम साइज ट्री में आपका साइकस और श्रब में आपका आ गया है एफेड्रा। तो आप यहां पर देख सकते हैं इस चीज को, अगर आप देखना चाहें, ये देखिए ये एफेड्रा है, ठीक, ये टॉल ट्री है, ये देखिए ये पाइनस है आपका टॉल ट्री है, और ये आपका मीडियम साइज ट्री है जिसको मैं बोल रहा हूं साइकस। क्या बोल रहा हूं? साइकस। तो आप यहां पे देख भी सकते हैं। आ जाओ, टॉलेस्ट जिम्नोस्पर्म, सबसे बड़ा जिम्नोस्पर्म जो है वो आपका होता है सिक्वा। क्या होता है? सिक्वा। जिम्नोस्पर्म की जनरली रूट कैसी होती है? टैप रूट होती है। टैप रूट वो रूट होती है जो एराइज होती है रेडिकल पार्ट ऑफ सीड। कहां से एराइज होती है? रेडिकल पार्ट ऑफ सीड। तो बच्चों रेडिकल पार्ट ऑफ सीड, ठीक है, रेडिकल पार्ट ऑफ सीड एक चीज होती है जिसको बोलते हैं सीड, और सीड में एक स्ट्रक्चर होता है जिसको बोलते हैं एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो का पार्ट होता है रेडिकल। देखिए एक चीज है जिसको आपने बोला सीड, सीड के अंदर मिलता है एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो का एक पार्ट होता है रेडिकल। उस रेडिकल से अगर रूट बनती है तो ऐसी रूट को बोलते हैं tap root. But in some genera, but in some genera, कुछ जेनरा में, कुछ जेनरा में, बट इन सम जेनरा, जैसे एग्जाम्पल हो गया पाइनस, पाइनस के अंदर माइकोराइजल रूट मिलती है। कैसी रूट मिलती है? माइकोराइजल रूट। अब इसका मतलब क्या है ये समझिएगा, माइकोराइजल रूट का मतलब समझिएगा क्या है। ये देखिए पाइनस के अंदर देखिए आप, पाइनस के अंदर देखिए माइकोराइजल रूट, ये है आपका स्टेम, ठीक, ये है आपकी रूट, क्या है? रूट। तो ये पाइनस है, ठीक है, ये क्या है? ये है आपका स्टेम, क्या है? स्टेम। ये पाइनस की क्या है? रूट। क्या आपको रूट हेयर दिख रहे हैं? नहीं दिख रहे। और ये है आपका सॉइल, ये क्या है आपका सॉइल। तो यहां पाइनस में आपको रूट हेयर नहीं दिख रहे, मतलब रूट हेयर आपको एब्सेंट दिख रहे हैं। तो बच्चों अगर रूट हेयर होते तो क्या होता? सरफेस एरिया बढ़ जाता, एब्जॉर्प्शन बढ़ जाता। अब रूट हेयर एब्सेंट है तो यहां पर एब्जॉर्प्शन क्या हो रहा है? एब्जॉर्प्शन डिक्रीज हो रहा है। तो इस एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करने के लिए इसके ऊपर फंगस आके लेट जाता है। ये देखिए, ये जो व्हाइट व्हाइट कलर से पूरा थ्रेड दिख रहा है ये फंगस है, ये पूरा का पूरा फंगस है। तो इसके ऊपर आके कौन लेट गया? इसके ऊपर आके लेट गया फंगस। फंगस की बॉडी को बोलते हैं माइसीलियम। अब बताइए फंगस की वजह से सरफेस एरिया क्या हो गया? फंगस की वजह से सरफेस एरिया क्या हो गया? इंक्रीज हो गया, जिसकी वजह से एब्जॉर्प्शन आपका इंक्रीज हो गया। तो दो लोगों की दोस्ती है, किस किस की दोस्ती है? एक तो दोस्ती है root of higher plant, root of higher plant किसकी रूट है? पाइनस की रूट है। और दूसरी दोस्ती है किसके साथ? फंगस के साथ। ऐसी सिम्बायोटिक एसोसिएशन को बोलते हैं माइकोराइजा। तो यहां माइकोराइजल रूट मिलती है। इसके दो टाइप होते हैं बट सिलेबस में नहीं है। एक को बोलते हैं एक्टोट्रॉपिक और दूसरे को बोलते हैं एंडोट्रॉपिक। एक को एक्टोट्रॉपिक और एक को बोलते हैं एंडोट्रॉपिक। तो माइकोराइजल रूट, माइकोराइजल रूट आपको समझ में आ गया होगा। Root of higher plant, higher plant की root plus fungus, mycorrhizal root, ठीक है। पाइनस के अंदर एक्टोट्रॉपिक माइकोराइजल रूट मिलती है बट वो सिलेबस में नहीं है, आप सिर्फ इतना याद रखना। आ गया समझ में? तो सरफेस एरिया को बढ़ा दिया, तो अब जिसकी वजह से क्या होगा, एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो जाएगा। तो जो फंगस वाला पार्ट होता है वो रूट में वाटर और मिनरल के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, बदले में फंगस को खाना मिलता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो हम इसको ऊपर ले जाते हैं, ये हम इसको यहां पे नीचे यहां पे हम ले आए, ठीक है। कोरोलॉइड रूट आपकी मिलती है कहां पर, साइकस के अंदर मिलती है। तो बच्चों अब आप देखिए, ये है साइकस, ठीक है। साइकस के अंदर आपकी नॉर्मल रूट मिलेंगी जो नीचे की तरफ जा रही हैं, ठीक है, जिनको आपने क्या बोला, जिनको आपने बोला टैप रूट। बट यहां कुछ रूट ऐसी भी मिलती हैं जो ऊपर की तरफ है। तो ऊपर की तरफ है मतलब ग्रेविटी से अलग है। तो ये जो रूट है कोरोलॉइड रूट, इन रूट को बोलते हैं कोरोलॉइड रूट। ये रूट कैसी होती है, ये रूट आपकी रू-, ये रूट आपकी कैसी होती है, देखिए ये नीचे की तरफ नहीं है, ये ऊपर की तरफ है। रूट तो नीचे की तरफ जाती है तो आप रूट को पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक बोलते हैं, बट ये रूट ऊपर की तरफ जा रही है, इन रूट को बोलते हैं नेगेटिवली जियोट्रॉपिक। तो साइकस के अंदर एक स्पेशल रूट मिलती है जिसको आप क्या बोलते हैं, जिसको आप बोलते हैं coralloid root. Coralloid root Cycas से मिलती है। कैसी होती है, नेगेटिवली जियोट्रॉपिक होती है, मतलब ये ऊपर की तरफ जाती है, away from soil, away from soil, ठीक है, अवे फ्रॉम सॉइल। ये तो नॉर्मल टैप रूट है, ये रूट है कोरोलॉइड रूट, और इस रूट के अंदर मिलता है एक ब्लू ग्रीन Algae, और उस ब्लू ग्रीन Algae का नाम है आपका एनाबिना। ब्लू ग्रीन Algae का नाम है एनाबिना। तो आपको समझ में आ गया होगा। और ये वहां पर क्या करेगा? ये वहां पर करेगा नाइट्रोजन फिक्सेशन। ठीक है, क्या करेगा? नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा। और ये रिलेशनशिप भी कैसी होती है? ये रिलेशनशिप भी सिम्बायोटिक होती है। मतलब एक ऐसी रिलेशनशिप जिसमें दोनों का फायदा होता है उसको सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बोलते हैं। ठीक है, इसका जो स्टेम है दो टाइप का हो सकता है, या तो स्टेम में मिलेंगी ब्रांच या स्टेम कैसी मिलेगी? अनब्रांच। अब आप देखिए जरा ध्यान से, ब्रांच और अनब्रांच को फील करिएगा। ये देखिए यहां स्टेम से ब्रांच निकली है, बट यहां स्टेम से ब्रांच नहीं निकली है। ये देखिए यहां पर स्टेम से ब्रांच निकली है, ये स्टेम है, ये स्टेम है, यहां देखिए स्टेम से ब्रांच निकली है, यहां स्टेम से ब्रांच नहीं निकली, मतलब ये अनब्रांच है। साइकस में जो स्टेम होती है वो अनब्रांच होती है। तो अगर मैं आपको बोलता हूं कि अगर मैं आपको बोलता हूं यहां पर कि स्टेम ब्रांच है और अनब्रांच है, तो जो पाइनस है और सिड्रस है यहां पर स्टेम ब्रांच होती है, और जो साइकस होता है वहां स्टेम अनब्रांच होती है। नेक्स्ट आता है लीफ। लीफ के बारे में समझिएगा, लीफ के बारे में। Leaf in gymnosperm adapted to extreme temperature, humidity and wind. तो जो लीफ होती है वो कैसी हो जाती है? लीफ नीडल लाइक हो जाती है। नीडल लाइक होने की वजह से लीफ का जो सरफेस एरिया है बच्चों वो डिक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से जो ट्रांसपीरेशन होता है, वाटर लॉस, वो भी क्या हो जाएगा? वाटर लॉस भी डिक्रीज हो जाएगा। दूसरा है उसके अंदर कि जो लीफ है, लीफ आपकी कवर्ड है by wax like substance, by wax like substance, जिसको बोलते हैं आप क्यूटिन। क्या बोलते हैं? क्यूटिन। तो बच्चों लीफ यहां पर वैक्स लाइक सब्सटेंस होता है जिससे आपका क्यूटिन से कवर्ड होता है। ठीक है, तो जिस ये वाटर के लिए क्या होता है, ये क्यूटिन भी वाटर के लिए इम्परमिएबल होता है। तो इसका मतलब ये भी ट्रांसपिरेशन को, वाटर लॉस को क्या करता है? प्रीवेंट करता है। मतलब यहां क्यूटिकल प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है? आपका क्यूटिकल प्रेजेंट होता है। तो एक हो गया आपका नीडल लाइफ, एक आपका क्यूटिकल हो गया।
और तीसरा हो गया सनकन स्टोमेटा। क्या हो गया? सनकन स्टोमेटा। मतलब लीफ पर जो स्टोमेटा मिलेंगे वो बहुत नीचे की तरफ मिलेंगे, डीपली सिटेड मिलेंगे, ठीक है। तो लीफ में जो स्टोमेटा है वो डीपली सिटेड होते हैं। कैसे होते हैं? डीपली सिटेड होते हैं। स्टोमेटा से पानी का लॉस होता है। अगर लीफ के ऊपर सरफेस पर ही स्टोमेटा होंगे तो पानी का लॉस ज्यादा होगा। अगर लीफ में स्टोमेटा नीचे धसे हुए होंगे, डीपली सिटेड होंगे, तो पानी का लॉस कम होगा। तो यहां पर स्टोमेटा डीपली सिटेड होते हैं, जिसकी वजह से ट्रांसपीरेशन क्या होता है आपका, कम होता है। आ गया होगा। जितने भी जिम्नोस्पर्म हैं, सारे के सारे जिम्नोस्पर्म कैसे होते हैं? सारे के सारे जिम्नोस्पर्म हेटेरोस्पोरस होते हैं। मतलब उनमें दो टाइप की स्पोर मिलती है। एक को आप कहते हैं माइक्रोस्पोर, जो आपकी कैसी है, स्मॉल होती है, और इसी स्पोर को बोलते हैं मेल स्पोर। और दूसरी है आपकी मेगास्पोर, जिसको आप मैक्रोस्पोर भी बोल देते हैं। मैक्रोस्पोर बोलो या फिर आपने इसको मेगास्पोर बोला, और ये स्पोर आपकी होती है फीमेल स्पोर। तो दो टाइप की स्पोर मिलती है पूरे जिम्नोस्पर्म में, इसलिए ये हेटेरोस्पोरस है। जिम्नोस्पर्म जो होता है वो मोस्टली डायशियस होता है, डायशियस, जैसे एग्जाम्पल हो गया आपका साइकस, ठीक है। लेकिन जो पाइनस है वो आपका मोनोशियस होता है। ये आपका डायशियस हो गया, या मैं कहूं आपका जिंगो बाइलोबा, ये भी आपका डायशियस हो गया। पाइनस है मोनोशियस। अब डायशियस और मोनोशियस का मतलब समझ लीजिए, देख लीजिए। मान लीजिए ये केस है साइकस का और ये केस है पाइनस का, तो ध्यान से देखिएगा। तो यहां पर ये ट्री है मेल ट्री, ये है फीमेल ट्री। तो साइकस के अंदर दो पेड़ होंगे, ये वाला पेड़ देगा मेल गैमेट, क्या देगा? Male gamete. ये वाला पेड़ देगा क्या? ये वाला पेड़ देगा आपका फीमेल गैमेट। तो साइकस के अंदर मेल गैमेट और फीमेल गैमेट अलग-अलग पेड़ से मिलते हैं, इसलिए साइकस डायोसियस होता है। पाइनस के अंदर एक ही पेड़ पर आपको मेल गैमेट प्रोड्यूस होगा और इसी पेड़ पर आपको प्रोड्यूस होगा क्या? आपको प्रोड्यूस होगा फीमेल गैमेट। यहीं पर फीमेल गैमेट प्रोड्यूस होगा। तो एक ही पेड़ पर आपके दोनों गैमेट मिल रहे हैं मोनोशियस, अलग-अलग पेड़ पे गैमेट मिल रहे हैं डायशियस। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं लाइफ साइकिल ऑफ जिम्नोस्पर्म। तो ध्यान से समझिएगा, लाइफ साइकिल ऑफ जिम्नोस्पर्म पूरा का पूरा जितना फोकस कर सकते हो उतना फोकस करिएगा, ठीक है। तो मैंने लाइफ साइकिल बतानी है जिम्नोस्पर्म की। इसको हम यहां पर ऐसे करके ये हमने ब्लैक कर दिया है यहां पर, ठीक है। देखिए अब मैंने यहां लिखा स्पोरोफाइट, एक ही बार स्पोरोफाइट लिखा। कितनी बार स्पोरोफाइट लिखा? स्पोरोफाइट मतलब ये पेड़ है, ट्री है, ठीक है, ट्री है। स्पोरोफाइट क्या है? मेन बॉडी है। कैसी बॉडी है? मेन बॉडी है जिम्नोस्पर्म की। मैंने स्पोरोफाइट लिखा मतलब एक ही बार लिखा, मतलब मैं किसकी लाइफ साइकिल बता रहा हूं? मैं पाइनस की लाइफ साइकिल बता रहा हूं। अगर मैं दो पेड़ बनाऊं, ठीक है, मैंने कितना पेड़ बनाया? मैंने एक ही पेड़ बनाया। मैंने कितना पेड़ बनाया? मैंने आपका एक ही पेड़ बनाया। एक पेड़ बनाया मतलब पाइनस। तो अगर मैं साइकस की लाइफ साइकिल बताता तो मैं दो पेड़ बनाता, मैं दो बार स्पोरोफाइट लिखता। लेकिन मैं पाइनस की लाइफ साइकिल बना रहा हूं, इसलिए मैं पेड़ कितने बना रहा हूं? मैं एक ही पेड़ बना रहा हूं। समझ में आ गया होगा। तो मेन बॉडी क्या है? स्पोरोफाइट। स्पोरोफाइट कैसा होता है? डिप्लॉइड होता है, ठीक है। मेन बॉडी है स्पोरोफाइट, और स्पोरोफाइट कैसा होता है? डिप्लॉइड होता है। तो अब आप ध्यान से समझिएगा बच्चों, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट, चलो ये पॉइंट बाद में बताऊंगा, ठीक है, ये वाला पॉइंट बाद में बताऊंगा, एक सेकेंड। हम्म, तो ध्यान से देखिएगा, स्पोरोफाइट, ठीक है, स्पोरोफाइट क्या है आपका? ट्री है, ठीक है। कहीं पर एक पेड़ लगा हुआ है पाइनस का, उस पेड़ को मैं स्पोरोफाइट बोल रहा हूं क्योंकि मेन बॉडी है स्पोरोफाइट। तो मैंने स्पोरोफाइट एक बार लिखा। अब इस स्पोरोफाइट पर आपको मिलेंगी लीफ, क्या मिलेंगी? लीफ। तो ऑन स्पोरोफाइट, ऑन स्पोरोफाइट आपको क्या मिलेंगी? लीव्स मिलेंगी। स्पोरोफाइट पर आपको मिलेंगी लीव्स। तो ऑन स्पोरोफाइट आपको मिलेंगी लीफ, उन लीफ को बोलते हैं माइक्रो स्पोरोफिल। क्या बोलते हैं? माइक्रोस्पोरोफिल। और यहां पर जो लीफ मिलेंगी उनको हम बोलते हैं मेगा स्पोरोफिल। अब बताइए, स्पोरोफिल के एग्रीगेशन को आपने टेरिडोफाइट में क्या बोला था? कोन बोला था। तो अगर माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट कर जाए, अगर माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट कर जाए तो जो चीज बनेगी उसको बोलेंगे मेल कोन और उसी को बोलेंगे माइक्रोस्पोरेंजिएट। क्या बोलेंगे? माइक्रोस्पोरेंजिएट। ध्यान समझना, बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूं, पूरा फोकस करना। स्पोरोफाइट है पेड़, स्पोरोफाइट पे मिलती है लीफ, तो स्पोरोफाइट पर जो लीफ मिली उसका नाम है माइक्रोस्पोरोफिल। अगर ये माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट कर जाए, क्या कर जाए? एग्रीगेट कर जाए। देखिए ये है माइक्रोस्पोरोफिल, ये माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट कर गया, तो एग्रीगेट करके माइक्रोस्पोरोफिल ने क्या बनाया? मेल कोन बनाया, और मेल कोन को बोलते हैं माइक्रोस्पोरेंजिएट। तो मैं आपको मेल कोन का, मेल कोन का डायग्राम बताता हूं, मेल कोन का डायग्राम बताता हूं। ये देखिएगा, ये मेल कोन का डायग्राम बताता हूं। ये है एक्सिस, ये है एक्सिस, और इस पर आपकी ये स्पाइरली अरेंज, कैसी अरेंज है? स्पाइरली अरेंज। ये है आपकी माइक्रोस्पोरोफिल। तो ये ग्रीन कलर से है माइक्रोस्पोरोफिल, ये ब्लू कलर से जो है ये है एक्सिस। क्या है? एक्सिस। और ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर यहां से लेके यहां तक ये है मेल कोन। फिर से समझना, मेल कोन में क्या है? मेल कोन में एक एक्सिस होती है और उसके चारों तरफ स्पाइरली अरेंज लीफ होती है। तो ये जो स्पाइरली अरेंज लीफ होती है, ये जो स्पाइरली अरेंज लीफ होती है अराउंड एक्सिस, स्पाइरली अरेंज आपकी लीफ है, किसके अलोंग, किसके अलोंग? एक्सिस। इन लीफ को बोलते हैं माइक्रोस्पोरोफिल। फिर से समझना, अच्छे से समझना। स्पोरोफाइट पर है माइक्रोस्पोरोफिल, माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट कर गए, क्या बन गया? मेल कोन। मेल कोन को क्या बोलते हैं? माइक्रोस्पोरेंजिएट बोलते हैं। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है मेल कोन का? एक्सिस होगी और उसके अलोंग स्पाइरली अरेंज होंगी क्या? माइक्रोस्पोरोफिल। ग्रीन कलर की माइक्रोस्पोरोफिल, ये एक्सिस और इस पूरे स्ट्रक्चर को बोला मेल कोन। आ गया। अब इस माइक्रोस्पोरोफिल पर, इस माइक्रोस्पोरोफिल पर आपके प्रेजेंट होते हैं माइक्रोस्पोरेंजिया। तो माइक्रोस्पोरोफिल पर मतलब ऑन माइक्रोस्पोरोफिल पर आपके प्रेजेंट हैं।
माइक्रोस्पोरेंजिया। कैसे होते हैं? Two N. माइक्रोस्पोरोफिल कैसा? Two N. ये है माइक्रोस्पोरेंजिया। माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर प्रेजेंट होती है माइक्रोस्पोर मदर सेल। कैसी है? डिप्लॉयड है। कैसी है? डिप्लॉयड है। और इस माइक्रोस्पोर मदर सेल में आपका होता है मियोसिस। क्या बनता है? माइक्रोस्पोर बनता है। क्या बनता है? माइक्रोस्पोर बनता है। और ये माइक्रोस्पोर जो है ये आपका चेंज होता है किसमें? मेल गैमेटोफाइट में। क्या बोलेंगे? Male gametophyte. और इसको हम बोल रहे हैं आपका पॉलन ग्रेन। क्या बोल रहे हैं? Pollen grain. फिर से सुनिएगा, माइक्रोस्पोरेंजिया, ठीक है, देखिए माइक्रोस्पोरोफिल पर है माइक्रोस्पोरेंजिया। इस माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर होगा माइक्रोस्पोर मदर सेल। तो अगर मैं माइक्रोस्पोरेंजिया आपका बनाऊं, ये रहा आपका माइक्रोस्पोरेंजिया। ये डायग्राम किसका हो गया? ये डायग्राम हो गया माइक्रोस्पोरेंजिया का। माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर क्या प्रेजेंट है? माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर प्रेजेंट है माइक्रोस्पोर मदर सेल। उससे क्या बना? उससे आपका बना माइक्रोस्पोर, और माइक्रोस्पोर से आपका बना मेल गैमेटोफाइट, जिसको आप बोल रहे हैं पॉलन ग्रेन। क्या बोल रहे हैं? पॉलन ग्रेन। ठीक है, क्या बोल रहे हैं? Pollen grain. अब ये पॉलन ग्रेन जो है, ये जो पॉलन ग्रेन है, ये कहां से बाहर आएगी? ये पॉलन ग्रेन आपकी बाहर आएगी। Pollen grain released from, pollen grain released from, कहां से बाहर आई पॉलन ग्रेन? पॉलन ग्रेन आपकी रिलीज्ड हुई है माइक्रोस्पोरेंजिया से। तो पॉलन ग्रेन आपकी रिलीज्ड हुई माइक्रोस्पोरेंजिया से, और इस प्रोसेस को आपने बोला पॉलिनेशन। और ये होता है विंड के थ्रू। किसके थ्रू होता है? विंड के थ्रू। तो पॉलन ग्रेन यहां से निकली है और कहां जाएंगी भाई? कहां जाएंगी? फीमेल के पास जाएंगी। किसके पास जाएंगी? फीमेल के पास जाएंगी। तो ये मेल डिपार्टमेंट है, यहां से पॉलन ग्रेन निकली है और फीमेल के पास जाएंगी। किसकी किसकी हेल्प से जाएंगी? विंड की हेल्प से जाएंगी। इनको आप बोलते हैं पॉलिनेशन। पूरा फोकस करना, पूरा समझ में आएगा। मेगास्पोरोफिल, बच्चों मेगास्पोरोफिल जो होता है, मेगास्पोरोफिल के एग्रीगेशन को आप बोलते हैं फीमेल कोन। क्या बोलते हैं? फीमेल कोन। और इसी को आप बोलते हैं मैक्रोस्पोरेंजिएट। क्या बोलते हैं? मैक्रोस्पोरेंजिएट। तो ध्यान से समझिएगा, मेगास्पोरोफिल के एग्रीगेशन को आपने बोला फीमेल कोन। क्या बोला? फीमेल कोन। और इसी को आपने बोला मैक्रोस्पोरेंजिएट। तो मेगास्पोरोफिल के एग्रीगेशन को फीमेल कोन, इसी को बोला मैक्रोस्पोरेंजिएट। कैसा होता है? माइक्रोस्पोर कैसी है? हैप्लॉइड है। मेल गैमेटोफाइट पॉलन ग्रेन कैसी है? हैप्लॉइड है। माइक्रोस्पोर मदर सेल डिप्लॉइड है। अब बताइए मेगास्पोरोफिल पर आपके क्या मिलेंगे? मेगास्पोरोफिल पर आपका मिलेगा मेगास्पोरेंजिया। मेगास्पोरेंजिया को ही बोलते हैं ओव्यूल। मेगास्पोरोफिल भी डिप्लॉइड है, ये आपका डिप्लॉइड है। अब जरा मैं यहां मेगास्पोरेंजिया का डायग्राम बना देता हूं। ये देखिए, ये मैंने आपका बना दिया यहां पर डायग्राम, ये मैंने डायग्राम बना दिया। किसका डायग्राम बनाया? ओव्यूल का डायग्राम बनाया। किसका डायग्राम बनाया? ओव्यूल का डायग्राम बनाया। ये जो बाहर आपको कवरिंग दिख रही है, इस कवरिंग को बोलते हैं, ये मैंने ओव्यूल का डायग्राम बनाया, मेगास्पोरेंजिया का डायग्राम बनाया, इस कवरिंग को बोलते हैं इंटेग्यूमेंट। क्या बोलते हैं? इंटेग्यूमेंट। इसी को मैं बोल रहा हूं कवरिंग ऑफ ओव्यूल। पूरा फोकस करना, अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। इंटेग्यूमेंट, ये मैंने ओव्यूल बना दिया। इसके अंदर आपकी डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट होती हैं, इसके अंदर आपकी प्रेजेंट होती है डिप्लॉइड सेल। ये जो डिप्लॉइड सेल्स हैं, ये जो डिप्लॉइड सेल्स हैं, इन डिप्लॉइड सेल्स को आप क्या बोलते हैं? इनको आप बोलते हैं न्यूसेलस। क्या बोलते हैं? न्यूसेलस। ये जो डिप्लॉइड सेल्स हैं इन्हीं को बोलते हैं न्यूसेलस। तो अब आप देखिएगा, मेगास्पोरोफिल पर होंगे मेगास्पोरेंजिया। तो ये डायग्राम मैंने किसका बनाया? ये डायग्राम मैंने बनाया मेगास्पोरेंजिया का। मेगास्पोरेंजिया में डिप्लॉइड सेल्स प्रेजेंट हैं, जिनको मैंने क्या बोला? जिनको मैंने न्यूसेलस बोला। तो अब देखिए क्या होगा, अब देखिए क्या होगा। तो न्यूसेलस की कोई एक सेल, ठीक है, न्यूसेलस की कोई एक सेल, देखिए ध्यान से देखिएगा, one of the cell of nucellus behave as, nucellus की कोई एक सेल बिहेव करेगी, किसकी तरह बिहेव करेगी, किसकी तरह बिहेव करेगी? वो बिहेव करेगी मेगा स्पोर मदर सेल की तरह। अब बताइए इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि न्यूसेलस की सेल ही मेगास्पोर मदर सेल होती है। ये है ओव्यूल, ओव्यूल की कवरिंग है इंटेगुमेंट, बीच में जो सेल्स हैं न्यूसेलस, वो सेल्स का नेचर डिप्लॉयड। इसमें से कोई एक सेल किसकी तरह बिहेव करेगी? मेगास्पोर मदर सेल की तरह। तो मेगा स्पोरेंजिया के अंदर आपकी प्रेजेंट होती है मेगा स्पोर मदर सेल। कैसी होती है? डिप्लॉयड होती है। और मेगास्पोर मदर सेल किसकी सेल है? मेगास्पोर मदर सेल सेल है किसकी? न्यूसेलस की। आ गया होगा। तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं यहां पर ये ओव्यूल बनाऊंगा। ये मैंने यहां पर ओव्यूल बनाया, ठीक, और इसमें एक सेल दिखा देता हूं आपको। ये रही इसके अंदर वो सेल, न्यूसेलस की सेल, जिसको मैं बोल रहा हूं MMC, megaspore mother cell, megaspore mother cell. देख लीजिए, एक सेल मैंने बना दी। ये सेल किसकी थी? ये सेल बच्चों किसकी थी? ये सेल थी बच्चों आपकी किसकी? ये सेल थी बच्चों आपकी न्यूसेलस की सेल थी। किसकी सेल थी? न्यूसेलस की। अब इस सेल के अंदर क्या हुआ? इस सेल के अंदर आपका हुआ मियोसिस। मियोसिस से आपकी कितनी मेगास्पोर बनी? मियोसिस से आपकी चार मेगास्पोर बनी। तो इसने कितनी मेगास्पोर बनाई? इसने मियोसिस करके चार मेगास्पोर बनाई, एक, दो, तीन और चार। कितनी मेगास्पोर बनाई? चार मेगास्पोर बनाई। अब ओव्यूल का ये वाला जो एंड होता है, इस एंड को बोलते हैं माइक्रोपाइल, और ओव्यूल का ये जो बेसल एंड होता है इसको बोलते हैं चलेजा। तो ओव्यूल के कितने एंड हो गए? दो। ये वाला जो एंड होता है इसको बोलते हैं माइक्रोपाइल, और ये जो बेसल पार्ट होता है ओव्यूल का, ओव्यूल के बेसल रीजन को बोलते हैं चलेजा, ओव्यूल के टिप को बोलते हैं माइक्रोपाइल। तो ये वाला रीजन, ये जो पोर है, ये जो ओपनिंग है जहां इंटेगुमेंट एब्सेंट है, देखिए यहां इंटेगुमेंट है, यहां इंटेगुमेंट है, बट यहां बीच में इंटेगुमेंट एब्सेंट है।
यहां बीच में इंटेगुमेंट आपका एब्सेंट है। तो जहां आपका इंटेगुमेंट एब्सेंट होता है उस रीजन को माइक्रोपाइल बोलते हैं, उस रीजन को माइक्रोपाइल बोलते हैं। तो ये पूरा का पूरा ओव्यूल है, इसमें न्यूसेलस की सेल है। न्यूसेलस की सेल ने बिहेव किया मेगास्पोर मदर सेल की तरह। तो न्यूसेलस की सेल ही क्या है, सेल्स ऑफ न्यूसेलस को मैंने बोला मेगास्पोर मदर सेल। ओव्यूल का पीछे वाला रीजन, बेसल वाला रीजन क्या है, चलेजा। और ओव्यूल की जो टिप है, जहां पर ये छेद दिख रहा है, जहां पर इंटेगुमेंट एब्सेंट है, उसको बोलते हैं माइक्रोपाइल, उसको बोलते हैं माइक्रोपाइल। अब चार मेगास्पोर में से तीन मेगास्पोर डीजनरेट हो गई। कितनी डीजनरेट हो गई? तीन मर गई, तीन डीजनरेट हो गई। तो आपकी कितनी बची? आपकी बची वन फंक्शनल मेगास्पोर। एक फंक्शनल मेगास्पोर बची है। कितनी फंक्शनल मेगास्पोर बची है? एक फंक्शनल मेगास्पोर आपकी बची है। तो अब मैं इसके अंदर एक फंक्शनल मेगास्पोर बना देता हूं, ठीक है। तो देखिए ये मर गई, देखिए कितनी मर गई, देखिए ध्यान से देखिएगा, ये मर गई, ये मर गई, ये मर गई। कितनी बची है? एक बची है। जो एक बची है वो किस एंड की तरफ है? माइक्रोपाइल के ज्यादा क्लोज है या चेलेजा के क्लोज है? चेलेजा के क्लोज है। तो जो एक बची है वो कौन सी बची है? जो बची है वो चेलेजल एंड वाली बची है। ध्यान से समझना, कितनी बनी थी? चार। कितनी डीजनरेट हो गई? तीन। कितनी बची है? एक। तो ये जो एक बची है ये किसकी तरफ है? चेलेजा एंड की तरफ है। माइक्रोपाइल से ये दूर है, मतलब जो एक बचती है वो चेलेजल एंड वाली बचती है, बाकी तीन डीजनरेट हो जाती हैं। अब ये फंक्शनल मेगास्पोर आपकी फॉर्म करेगी एक स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। अब बनेगा फीमेल गैमेटोफाइट। तो अब आप ध्यान से देखिएगा क्या बनेगा, ध्यान से समझिएगा। अब आपका एक स्ट्रक्चर बनेगा जिसको आप बोलेंगे फीमेल गैमेटोफाइट। तो अब आपका यहां एक स्ट्रक्चर बन गया अंदर, ये देखिए ये आपका एक स्ट्रक्चर बन गया जिसको आप बोलेंगे फीमेल गैमेटोफाइट। क्या बोलेंगे? Female gametophyte. तो फीमेल गैमेटोफाइट में आप देखिए आपको दो तरह की सेल दिखेंगी। कितनी तरह की सेल दिखेंगी? दो तरह की। एक सेल आपको येलो कलर से दिख रही है और एक सेल आपको पिंक कलर से दिख रही है। तो ये जो ब्राउन कलर का गोला है, इस ब्राउन कलर के गोले को मैंने बोला है फीमेल गैमेटोफाइट। क्या बोला? Female gametophyte. फिर से सुनना, हमारे पास क्या था? मेगास्पोरोफिल था। मेगास्पोरोफिल का क्या हुआ? एग्रीगेशन हुआ। क्या बनेगा? फीमेल कोन, या क्या बोलेंगे? मैक्रोस्पोरेंजिएट। तो फीमेल कोन की यूनिट क्या है? मेगास्पोरोफिल। मेगास्पोरोफिल पर क्या है? मेगास्पोरेंजिया। मेगास्पोरेंजिया किसको बोलते हैं? ओव्यूल। उसका डायग्राम बनाया यहां पर। ओव्यूल में बाहर कितनी इंटेग्यूमेंट है? एक इंटेग्यूमेंट है। दोनों तरफ कितनी इंटेग्यूमेंट है? एक इंटेग्यूमेंट है। ये टिप वाला रीजन क्या है जहां पर इंटेग्यूमेंट एब्सेंट है? उसको बोलते हैं माइक्रोपाइल। ये बेसल रीजन को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं चलेजा। अंदर जो डिप्लॉइड सेल्स हैं उनको क्या बोलते हैं? न्यूसेलस बोलते हैं। न्यूसेलस की cell, one of the cells of nucellus किसकी तरह ऐड करेगी? मेगास्पोर मदर सेल। उसको किस कलर से दिखाया? पिंक कलर से दिखाया। अब मेगास्पोर मदर सेल में क्या हुआ? मियोसिस। कितनी मेगास्पोर बनी? चार बनी। उसमें से कितनी मर गई? तीन मर गई। कितनी बची? एक। किस एंड पे बची? Chalazal end. वो फंक्शनल मेगास्पोर ने क्या बनाया? फीमेल गैमेटोफाइट। उसको मैंने ब्राउन कलर से दिखाया। बहुत डिटेल में पढ़ाऊं ना, पूरा ध्यान समझना। इसके अंदर दो तरह की सेल्स हैं। ये जो सेल्स येलो कलर से दिख रही हैं इनको बोलते हैं एंडोस्पर्म। क्या बोलते हैं? एंडोस्पर्म। क्या बोलते हैं? एंडोस्पर्म। अब मुझे बताइए, फीमेल गैमेटोफाइट का पार्ट है एंडोस्पर्म, तो फीमेल गैमेटोफाइट यहां कैसा है? हैप्लॉइड है। फंक्शनल मेगास्पोर कैसा है? हैप्लॉइड है। तो इसका मतलब फीमेल गैमेटोफाइट किसको रिप्रेजेंट करता है? एंडोस्पर्म को रिप्रेजेंट करता है। फीमेल गैमेटोफाइट की ये वाली सेल्स एंडोस्पर्म की तरह काम करेंगी और एंडोस्पर्म न्यूट्रिशन का काम करता है। किसका काम करता है? न्यूट्रिशन का। तो जब यहां फर्टिलाइजेशन होगा, जब यहां फर्टिलाइजेशन होगा, जब यहां एम्ब्रियो बनेगा, जाइगोट बनेगा, तो उसको खाना देने का काम कौन करेगा? एंडोस्पर्म करेगा। ठीक है। और ये क्या है? ये जो पिंक कलर की सेल्स है, ये पिंक कलर की सेल, तो फीमेल गैमेटोफाइट में कितनी तरह की सेल है? दो तरह की सेल है। एक आपकी कौन सी सेल है? एक आपकी पिंक कलर की सेल है और दूसरी कौन सी सेल है? दूसरी येलो कलर की सेल है। तो कितनी टाइप की सेल हो गई? दो तरह की सेल होगी। ये सेल क्या फॉर्म करेंगी? ये सेल फॉर्म करेंगी आर्चिकोनिया। ये सेल फॉर्म करेंगी आर्चिकोनिया। और ये सेल किसकी तरह काम करेंगी?
एंडोस्पर्म की तरह काम करेंगी। तो मेगास्पोर अगर हैप्लॉइड है तो हैप्लॉइड से हैप्लॉइड ही बनेगा। मेगास्पोर हैप्लॉइड, मेगास्पोर से बना female gametophyte, female gametophyte haploid, और फीमेल गैमेटोफाइट का ये वाली सेल्स किसका काम करेंगी? एंडोस्पर्म। तो जिम्नोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म होता है वो हैप्लॉइड होता है। जब मैं आपको एंजियोस्पर्म पढ़ाऊंगा तो वहां बताऊंगा एंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होता है, यहां आपका हैप्लॉइड होता है। समझ में आ गया होगा। तो मैं एक डायग्राम और आपका यहां पे बनाता हूं, यहां तक आपको समझ में आ गया। तो अब मैं इसको यहां से थोड़ा सा कॉपी कर लेता हूं, यहां से हम स्लाइड को ऐड कर लेते हैं। ये हमने स्लाइड को ऐड कर लिया, ठीक है। पहले हमने यहां पर क्या किया, आपका कॉपी किया, ठीक है, ये हमने यहां पर कॉपी किया। तो मैं अब क्या करता हूं, इतना पोर्शन मैं यहां से मिटा देता हूं, ये पोर्शन मैं आपका यहां से मिट गया, ठीक है। इतना पोर्शन मैंने आपका यहां से मिटा दिया और इस पोर्शन को मैं ऊपर लेके चलता हूं, ऊपर लेके आ गया, ठीक है। इस पोर्शन को भी मैं आपका ऊपर लेके चलता हूं, ये मैं ऊपर लेके आ गया, ठीक है। और ये पोर्शन यहां से मिटा देता हूं। ये देखिए यहां तक हो गया था हमारा, यहीं तक तो हुआ था हमारा, क्यों भाई? ये देखिए यहां तक मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है। ये देखिए यहां तक हमारा हो गया था, ठीक है। अब क्या डायग्राम बनेगा, अब देखिए क्या बनेगा। ये वाली सेल्स क्या बनाएंगी, आर्चीगोनिया बनाएंगी। तो अब आप फाइनल डायग्राम देखिए, अब आप फाइनल डायग्राम देखिए, देखिए ये है इंटेग्यूमेंट, ये क्या है, इंटेग्यूमेंट। इंटेग्यूमेंट के अंदर ये है आपका क्या, ये है फीमेल गैमेटोफाइट, ये है आपका फीमेल गैमेटोफाइट। इसको मैंने बोला आपका फीमेल गैमेटोफाइट, इसको मैंने आपका बोला फीमेल गैमेटोफाइट। तो ध्यान से समझना, इसको मैंने आपका बोला फीमेल गैमेटोफाइट। फीमेल गैमेटोफाइट में बहुत बेसिक से बता रहा हूं, ये वाला रीजन क्या था, ये रीजन था आपका एंडोस्पर्म। क्या था, ये रीजन था एंडोस्पर्म। और यहां पर इन सेल्स ने बना लिया आर्चीगोनिया। आर्चीगोनिया का नंबर दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पांच हो सकता है, छह हो सकता है। आर्चीगोनिया का नंबर वेरी करता है। तो ये जो स्ट्रक्चर बना है, इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं आर्चीगोनिया।
और आर्चीगोनिया में प्रेजेंट है आपके एग। क्या प्रेजेंट है? एग। आ गया होगा समझ में? तो देखिए फीमेल गैमेटोफाइट में दो तरह की सेल्स थी, इन सेल्स ने बनाया आर्चीगोनिया और इन सेल्स ने काम किया एंडोस्पर्म की तरह। तो endosperm haploid, female gametophyte haploid. अब आर्चीगोनिया में क्या है? आर्चीगोनिया में प्रेजेंट है फीमेल गैमेट, जिसको बोलेंगे हैप्लॉइड। तो ये जो पॉलन ग्रेन यहां से रिलीज हुई थी, ये पॉलन ग्रेन आपकी यहां से पहुंचेगी अंदर, अंदर पहुंचेगी, ठीक है, अंदर पहुंचेगी। और पॉलन ग्रेन जो जा रही है अंदर, तो पॉलन ग्रेन जा रही है हवा के थ्रू। और ये देखिए मैं पॉलन ग्रेन दिखा देता हूं, तो ये पॉलन ग्रेन आपकी अंदर आ गई, ठीक है, आपकी ये पॉलन ग्रेन क्या आ गई है, अंदर आ गई है, ठीक है। ये रही आपकी पॉलन ग्रेन, ये रही आपकी पॉलन ग्रेन, और इस पॉलन ग्रेन में आपकी है, ये निकल रही है पॉलन ट्यूब। तो पॉलन ग्रेन में क्या होगी? पॉलन ग्रेन में पॉलन ट्यूब होगी। तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखा, ये आपकी क्या है? पॉलन ट्यूब है। और ये है आपका पीजी। पीजी मतलब, पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं है बेटा, वो जिस पीजी में तुम रहते हो वो नहीं है। पीजी मतलब है पॉलन ग्रेन। तो ये जो स्ट्रक्चर था आपका येलो येलो, ये देखिए पॉलन ग्रेन जा रही है, ये कौन जा रही है? पॉलन ग्रेन जा रही है। और पॉलन ग्रेन में क्या है? पॉलन ट्यूब है। और पॉलन ट्यूब किसको कैरी कर रही है? पॉलन ट्यूब कैरी कर रही है मेल गैमेट को। तो मैं यहां अच्छे से बना देता हूं पॉलन ग्रेन का डायग्राम। ये रही पॉलन ग्रेन, इस पॉलन ग्रेन से क्या निकल रही है? इस पॉलन ग्रेन से निकल रही है पॉलन ट्यूब। ये है आपकी पॉलन ट्यूब, और पॉलन ट्यूब अपने अंदर कैरी करती है दो मेल गैमेट को। ये क्या है? ये है मेल गैमेट। क्या है? Male gamete. ये भी क्या है आपका? मेल गैमेट है। Male gamete haploid, male gamete haploid, pollen grain haploid. ये देखिए पॉलन ग्रेन जा रही है, और ये देखिए ये वाला डायग्राम मैंने यहां बनाया, ढंग से यहां बनाया। ये येलो येलो पॉलन ग्रेन, इसमें ये पिंक कलर का पॉलन ट्यूब, इसमें ये दो डॉट मेल गैमेट, ठीक है। अब, अब ये जो आपकी मेल गैमेट है, तो अब यहां क्या होगा? मेल गैमेट देखिए, पॉलन ट्यूब।
discharge male gamete. Pollen tube ने मेल गैमेट को डिस्चार्ज किया। कहां डिस्चार्ज किया? Near mouth of archegonia, near mouth of archegonia. तो जहां आर्चिगोनिया का माउथ है वहां पर क्या रिलीज हो गए? मेल गैमेट रिलीज हो गए। कितने मेल गैमेट? दो। दो में से एक डीजनरेट हो जाता है, तो one of male gamete degenerate. एक मेल गैमेट आपका क्या होगा? एक मेल गैमेट आपका डीजनरेट होगा। एक मेल गैमेट आपका क्या होगा? डीजनरेट होगा। एक मर गया, एक मेल गैमेट मर गया, ये देखो मर गया। अब मुझे बताइए, क्या फीमेल गैमेटोफाइट यहां से बाहर निकला? नहीं निकला। टेरिडोफाइट में निकलता था, इसलिए वहां सीड नहीं बने। यहां फीमेल गैमेटोफाइट ओव्यूल के अंदर ही है, क्योंकि फीमेल गैमेटोफाइट बाहर निकलकर नहीं रह सकता। फीमेल गैमेटोफाइट बाहर निकल के नहीं रह सकता। तो यहां नोट डालिएगा, तो मेल एंड फीमेल गैमेटोफाइट जो होते हैं, मेल एंड फीमेल गैमेटोफाइट जो होते हैं, उनका do not have free living independent existence. कहां पर, कहां पर गैमेटोफाइट बाहर नहीं आ सकता? अगर गैमेटोफाइट बाहर नहीं आ सकता, इसका मतलब यह हुआ कि गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट के बिना नहीं रह सकता। गैमेटोफाइट किसमें है? ओव्यूल में है। ओव्यूल को क्या बोला? मेगास्पोरेंजिया। अगर ये गैमेटोफाइट बाहर आ जाता, जैसा कि टेरिडोफाइट में हुआ था, तो हम कहते कि गैमेटोफाइट का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है, बट गैमेटोफाइट बाहर आकर रह ही नहीं सकता। तो हम कहेंगे कि मेल और female gametophyte do not have free living और इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस। ये लाइन किसके लिए बोली जाती है? ये लाइन बोली जाती है जिम्नोस्पर्म के लिए और एंजियोस्पर्म के लिए। याद रखना, ये लाइन किसके लिए बोली जाती है? ये लाइन बोली जाती है जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म के लिए। लेकिन ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में गैमेटोफाइट का फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस होता है। But, but in Bryo and pterido. Bryophyte में तो गैमेटोफाइट मेन Plant बॉडी थी और टेरिडोफाइट का गैमेटोफाइट फोटोसिंथेटिक था, जिसको मैंने प्रोथैलस बोला था। But in bryo and pteridophyte जो गैमेटोफाइट होता है वो आपका इंडिपेंडेंट होता है और उसका फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस होता है, उसका फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस होता है। आ गया होगा समझ में? तो बच्चों अंदर कितना मेल गैमेट बचा? एक मेल गैमेट बचा। और वो एक मेल गैमेट किसको फर्टिलाइज करेगा? वो एक मेल गैमेट आपका किसको फर्टिलाइज करेगा? फीमेल गैमेट को फर्टिलाइज करेगा। फीमेल गैमेट एन एन। और फीमेल गैमेट किसके अंदर है? आर्चिगोनिया के अंदर है। तो यहां एक ही आर्चिगोनिया यूज होगा, दूसरा यूज ही नहीं होगा। तो फर्टिलाइजेशन के बाद आपका क्या बनेगा? फर्टिलाइजेशन के बाद आपका जाइगोट बनेगा और जाइगोट से आपका बनेगा एम्ब्रियो। एम्ब्रियो भी कैसा होगा? Two N. और एम्ब्रियो से जहां से कहानी शुरू हुई थी वहां से कहानी खत्म होगी, स्पोरोफाइट। तो बच्चों पॉलन ट्यूब मेल गैमेट को कैरी करती है। पॉलन ट्यूब किसको कैरी करती है? मेल गैमेट को कैरी करती है। फिर से सुनना, फिर से सुनना, पूरा अच्छे से सुनना, ध्यान से सुनना। ये है फीमेल गैमेटोफाइट। इसमें ये वाली जो सेल्स हैं, ये वाली सेल्स ने क्या बनाया? इन वाली सेल्स ने आर्चिगोनिया बनाया। आर्चिगोनिया का नंबर दो, तीन, चार, पांच, छह हो सकता है, मैंने दो बनाए हैं। आर्चिगोनिया में मिलता है एग, एग, एक आर्चिगोनिया में एक एग, एक आर्चिगोनिया में एक एग, ठीक है। ये वाली जो सेल्स हैं किसकी तरह काम करेंगी? एंडोस्पर्म की तरह काम करेंगी। पॉलिनेशन हुआ तो यहां से पॉलन ग्रेन निकली, ये पॉलन ग्रेन अंदर गई। पॉलन ग्रेन में पॉलन ट्यूब है। पॉलन ट्यूब कितने मेल गैमेट लेके जा रही है? दो मेल गैमेट लेके जा रही है। ये देखिए, ये पिंक कलर का पॉलन ट्यूब है, इसमें दो डॉट है मेल गैमेट। अब ये मेल गैमेट कहां रिलीज हुए? Pollen tube discharge male gamete near the mouth of archegonia. Archegonia के माउथ पर दो मेल गैमेट निकाल दिए। आर्चिगोनिया के माउथ पे क्यों निकाले? क्योंकि आर्चिगोनिया के अंदर ही फीमेल गैमेट है। दो मेल गैमेट में से एक मेल गैमेट डीजनरेट हो गया, एक जो फंक्शनल मेल गैमेट बचा उसने एक एग को फर्टिलाइज किया, एक जाइगोट बना, एक एम्ब्रियो बना, एक स्पोरोफाइट बना। क्या ये फीमेल गैमेटोफाइट बाहर निकल कर आया? नहीं आया। टेरिडोफाइट में आया था? आया था, क्योंकि वहां पर उसका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस था। यहां नहीं आया। इसका मतलब मेल और फीमेल गैमेटोफाइट का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में नहीं होता, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में होता है।
और जो ये मूवमेंट होता है ये केमिकल के रिस्पॉन्स में होता है। पॉलन ग्रेन इसके पास जा रही हैं क्योंकि यहां पर कुछ केमिकल हैं जो पॉलन ग्रेन को बुला रहे हैं, जो पॉलन ट्यूब को गाइड कर रहे हैं। तो पॉलन ग्रेन को अट्रैक्ट कर रहे हैं, ओव्यूल में कुछ केमिकल हैं, मेगास्पोरेंजिया में कुछ केमिकल हैं जो पॉलन ग्रेन को अपने पास बुलाते हैं। इसलिए पॉलन ग्रेन का जो मूवमेंट होता है वो कैसा मूवमेंट होता है, वो आपका कीमोट्रोपिक मूवमेंट होता है। किसका मूवमेंट? पॉलन ट्यूब का मूवमेंट, पॉलन ग्रेन का मूवमेंट। तो बच्चों ये आप याद रखिएगा, पॉलन ग्रेन जो होती है यहां उसका मूवमेंट कैसा होता है, उसका मूवमेंट कीमोट्रॉपिक होता है। ओव्यूल में कुछ केमिकल होते हैं जो पॉलन ग्रेन के मूवमेंट को गाइड करते हैं, या मैं कहूं पॉलन ट्यूब के मूवमेंट को गाइड करते हैं। तो पॉलन ट्यूब का जो मूवमेंट होता है वो कीमोट्रॉपिक होता है। तो ये आपको पूरा समझ में आ गया होगा। तो आ जाओ एक बार मैं आपको इसका थोड़ा सा रिवीजन दे देता हूं, ठीक है। ये आपका क्या था? फीमेल कोन। फीमेल कोन पर क्या होगा? मेगास्पोरोफिल हो, सॉरी फीमेल कोन की यूनिट क्या होगी? मेगास्पोरोफिल। मेगास्पोरोफिल पर क्या होगा? मेगास्पोरेंजिया। मेगास्पोरेंजिया किसको बोलते हैं? ओव्यूल को बोलते हैं। इसके अंदर कौन सी सेल थी? न्यूसेलस की सेल थी। कैसी थी? डिप्लॉयड थी। उसकी एक सेल ने किसकी तरह बिहेव किया? मेगास्पोर मदर सेल की तरह बिहेव किया। ये रही मेगास्पोर मदर सेल। इस मेगास्पोर मदर सेल में क्या हुआ? मियोसिस हुआ। कितनी मेगास्पोर बनी? चार बनी। कितनी डिजनरेट हो गई? तीन। कितनी बची? एक। किस एंड की तरफ है? चैलेजल एंड की तरफ। वो जो एक बची उसने क्या बनाया? Female gametophyte. फीमेल गैमेटोफाइट में कितनी तरह की सेल्स हैं? दो तरह की सेल्स। पिंक कलर की सेल्स आपकी क्या बनाएंगी? एक तो पिंक कलर की सेल्स है, एक येलो कलर की सेल है। येलो कलर की सेल्स किसकी तरह काम करेंगी? एंडोस्पर्म। एंडोस्पर्म जो न्यूट्रिटिव सेल्स होती हैं। और ये पिंक कलर की सेल्स क्या बनाएंगी? आर्चिगोनिया। ये देखिए पिंक कलर की सेल ने क्या बनाया? आर्चिगोनिया। हर आर्चिगोनिया में क्या है? एग। ये क्या है? एंडोस्पर्म। वहां से कौन आया? पॉलन ग्रेन आया। कितने मेल गैमेट लेकर आया? दो मेल गैमेट लेकर आया। ये दो मेल गैमेट कहां रिलीज हुए? आर्चिगोनिया के माउथ पे रिलीज हुए। उसमें से कितना मेल गैमेट डिजनरेट हो गया? एक। एक जो बचा उसने फर्टिलाइज किया किसको? आर्चिगोनिया के एक एग को। क्या बना? जायगोट। जायगोट से क्या बना? एम्ब्रियो। इस एम्ब्रियो को खाना कौन देगा? इस एम्ब्रियो को खाना देगा एंडोस्पर्म। बच्चों ncert पूरा का पूरा 99.9% आपका ncert हो गया है। ये वाला जो पोर्शन है ये आउट ऑफ ncert, देखो मैंने पहले ही लिखा हुआ है, ठीक है, इसलिए मैंने ये स्लाइड में पहले से लिखा हुआ है, ठीक है। ये ऑर्डर्स हैं, जिम्नोस्पर्म के ऑर्डर हैं, साइकेडेल्स, कॉनिफरेल्स, नीटेल्स, जिंगोल्स। ये किसके ऑर्डर हैं? ये जिम्नोस्पर्म के ऑर्डर हैं। कितने ऑर्डर हैं? चार ऑर्डर हैं। एक को मैं बोल रहा हूं साइकेडेल्स, दूसरे को कॉनिफरेल्स, तीसरे को नीटेल्स, चौथे को जिंगोल्स। साइकेडेल्स में आते हैं साइकस, साइकस है आपके लिविंग फॉसिल्स। क्या है? लिविंग फॉसिल्स, बहुत कम ये पाए जाते हैं, ठीक, लिविंग फॉसिल्स। इसका मेल कोन लार्ज होता है, इसका मेल कोन क्या होता है? लार्ज होता है। इसमें फीमेल कोन नहीं मिलता, इसमें सिर्फ कौन सा कोन मिलता है? एनसीईआरटी की लाइन है ये। साइकस के अंदर मेल कोन एंड मेगास्पोरोफिल होता है, ये एनसीईआरटी में लिखा है। साइकस के अंदर मेल कोन एंड मेगास्पोरोफिल मिलता है। साइकस के अंदर मेगास्पोरोफिल एग्रीगेट नहीं करते, इसलिए वहां फीमेल कोन नहीं लिखा, वहां लिखा है male cone and megasporophyll in Cycas. In some genera male cone and megasporophyll present. Cycas में मेल कोन है, मतलब साइकस में माइक्रोस्पोरोफिल एग्रीगेट करके मेल कोन बना लिए, लेकिन मेगास्पोरोफिल एग्रीगेट करके फीमेल कोन नहीं बनाए, तो वहां फीमेल कोन वर्ड यूज नहीं करते, वहां मेगास्पोरोफिल वर्ड यूज करते हैं। बट पाइनस में दोनों कोन मिलते हैं, मेल कोन भी मिलता है और फीमेल कोन भी मिलता है, क्योंकि वहां माइक्रोस्पोरोफिल और मेगास्पोरोफिल दोनों ही एग्रीगेट करते हैं और आपका मेल कोन और फीमेल कोन बनाते हैं। तो साइकस के अंदर आपका सिर्फ कौन सा कोन मिलता है? साइकस में आपका सिर्फ ओनली मेल कोन मिलेगा, और क्या मिलेगा? मेगास्पोरोफिल मिलेगा। मेगास्पोरोफिल एग्रीगेट नहीं करता। बट पाइनस के अंदर, पाइनस कॉनिफेरल्स में आता है, ठीक है, इसकी जो पॉलन ग्रेन होती है पाइनस की, उसमें विंग्स प्रेजेंट होते हैं जो पॉलन ग्रेन को उड़ने में हेल्प करते हैं। और पाइनस के अंदर मेल कोन भी होता है और फीमेल कोन भी होता है। अब देखिए, साइकस का फीमेल गैमेट बहुत बड़ा है, साइकस का ओव्यूल बड़ा है, साइकस का मेल कोन बड़ा है, ठीक है। साइकस का मेल गैमेट मोटाइल है, टॉप शेप है, मल्टीसीलिएटेड है, ठीक है, बहुत सारे सीलिया जैसे स्ट्रक्चर मिलते हैं। तो साइकस साइकेडेल ऑर्डर का है, लिविंग फॉसिल्स है, इसका मेल कोन बहुत बड़ा है, इसका ओव्यूल सबसे बड़ा है, इसका फीमेल गैमेट सबसे बड़ा है। साइकस में फीमेल कोन नहीं होता, फीमेल कोन की जगह मेगास्पोरोफिल वर्ड यूज करते हैं। साइकस का मेल गैमेट मोटाइल है, टॉप शेप है और बहुत सारे सीलिया प्रेजेंट है। पाइनस में मेल कोन फीमेल कोन दोनों प्रेजेंट होते हैं। नीटेल्स में आते हैं नीटम, एफिड्रा, वेलविशेसिया। नीटेल्स के अंदर तीन लोग हैं, नीटम, एफिड्रा, वेलविशेसिया। इन तीनों में एक्सेप्शनली आर्चिगोनिया एब्सेंट होता है, इनमें आपका आर्चिगोनिया एब्सेंट होता है। हमने देखा जिम्नोस्पर्म में आर्चिगोनिया मिला, बट इन तीनों में आर्चिगोनिया एब्सेंट होता है। ये हायर जिम्नोस्पर्म है और हायर जिम्नोस्पर्म इसके जो मेल गैमेट है वो नॉन मोटाइल है। जो कॉनिफ्रेल्स होते हैं ये भी हायर जिम्नोस्पर्म है। पाइनस का मेल गैमेट भी नॉन मोटाइल है, पाइनस का मेल गैमेट भी कैसा है? नॉन मोटाइल है। साइकस का मोटाइल है, पाइनस का नॉन मोटाइल है, इनका मेल गैमेट भी नॉन मोटाइल है। जिंगोल्स, जिंगोगोल्स ऑर्डर है, उसमें आता है जिंगो बाइलोबा, कैसा है? डायशियस है, बट इसका मेल गैमेट कैसा है? मोटाइल है। तो ये आउट ऑफ एनसीईआरटी है। हमने यहां पर क्वालिटी के साथ जिम्नोस्पर्म खत्म किया। अब मैं फिर से पानी पीऊंगा। तो बच्चों नेक्स्ट है आपका एंजियोस्पर्म। तो आप देखिए मैंने आपको algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm पूरा डिटेल में पढ़ाया और पूरा बोर्ड पर लिख के पढ़ाया, ठीक। अब मैं एंजियोस्पर्म की मैंने पीपीटी लगाई है, लेकिन आप ये मत समझिएगा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, आप ये समझिएगा कि ये एक वन शॉट होता है, ये एक बैकलॉग सीरीज होती है जहां हम 60% 50% भी पढ़ाएंगे तो भी चलेगा, लेकिन हम आपको पूरा 100% डिटेल में क्वालिटी के साथ पढ़ा रहे हैं। तो मैं ये वाला टॉपिक पीपीटी से पढ़ाऊंगा, आसान है, समझाने की जिम्मेदारी भाई की है। एक एक वर्ड आपके अंदर समझा दूंगा, एक एक वर्ड समझाऊंगा पूरा डिटेल में, घबराना नहीं, ठीक। आइए आओ आओ मेरे मेरे छोटा भाई बहन, आजा बेटा। और कमेंट करके जरूर बताइएगा लेक्चर कैसा लगा। आपका एक कमेंट हमें मोटिवेट करता है लेक्चर को और बेहतर बनाने में, ठीक। आइए जनरल कैरेक्टर, सबसे पहले है एंजियोस्पर्म के general character. Angiosperm flowering plant होते हैं। कैसे Plant है? फ्लावरिंग Plant है, मतलब इनके अंदर फूल खिलता है। अभी तक जितने भी Plant थे, Algae से लेके टेरिडोफाइट तक, Algae से लेके जिम्नोस्पर्म तक, कहीं पे फूल नहीं था। यहां आपका सीड भी है और आपका ओवरी भी है। तो अगर सीड भी है ओवरी भी है, तो यहां ओवरी है तो आपका फ्रूट है, और फ्रूट की जो वॉल होती है उसको बोलते हैं पेरिकार्प। क्या बोलते हैं? पेरिकार्प। यहां पर सीड फ्रूट के द्वारा एनक्लोज्ड है। पहले ही बता दिया था सीड किससे कवर होता है? फ्रूट से कवर होता है, क्योंकि यहां पर ओवरी मिलती है। लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ Plant, तो लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ Plant आपके होते हैं एंजियोस्पर्म। बहुत सारे Plant इसके अंदर आते हैं। Found diverse habitat, found diverse habitat मतलब बहुत डिफरेंट डिफरेंट हैबिटेट में ये पाया जाता है। इसमें एम्ब्रियो प्रेजेंट है, वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट है, ना ही एंथ्रीडिया मिलेंगे और ना ही आर्चिगोनिया मिलेंगे। No antheridia, no archegonia. Main body है स्पोरोफाइट। आ गया समझ में? फ्लावरिंग Plant है, सीड मिलेंगे, सीड है, ओव्यूल है तभी सीड मिले, ओवरी है तो फ्रूट है, फ्रूट की वॉल को पेरिकार्प बोला, सीड को कवर किया है फ्रूट ने। लार्जेस्ट ग्रुप होता है Plant का, अलग-अलग डिफरेंट हैबिटेट में मिलते हैं, एम्ब्रियो मिलता है, जाइलम फ्लोएम मिलता है, एंथ्रीडिया आर्चिगोनिया नहीं मिलता। मेन बॉडी जो होती है वो स्पोरोफाइट होती है। एक कॉलम हो गया, क्वालिटी के साथ हुआ, पूरा समझ में आया। दूसरा डब्बा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में डिफरेंस। ठीक, जिम्नोस्पर्म में सीड है, यहां भी सीड है, यहां ओवरी नहीं है, यहां ओवरी है, यहां फ्रूट नहीं है, यहां फ्रूट है। जिम्नोस्पर्म के अंदर नेकेड सीड है क्योंकि वो सीड ओवरी से कवर्ड नहीं होती, लेकिन यहां पर आपके नेकेड सीड एब्सेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि यहां सीड ओवरी से कवर्ड होता है। यहां फ्लावर नहीं मिलते, यहां फ्लावर मिलता है। यहां कोन मिलता है, यहां कोन नहीं मिलता। याद करिए जिम्नोस्पर्म में मेल कोन और फीमेल कोन, यहां कोन की जगह भगवान जी ने फ्लावर दिया है, तो यहां कोन की जगह हम फ्लावर वर्ड यूज करते हैं। यहां माइक्रोस्पोरोफिल है, यहां माइक्रोस्पोरोफिल की जगह स्टेमन वर्ड यूज करते हैं। यहां मेगास्पोरोफिल है, यहां हम उसकी जगह पिस्टिल यूज करते हैं, फीमेल सेक्स ऑर्गन। यहां एंडोस्पर्म हैप्लॉइड था, याद करो मैंने बताया था मेगास्पोर से फीमेल गैमेटोफाइट बना था, फीमेल गैमेटोफाइट की सेल्स जो थी वो एंडोस्पर्म की तरह काम कर रही थी, और यहां एंडोस्पर्म फर्टिलाइजेशन से पहले बना था, फर्टिलाइजेशन से पहले बना था। यहां एंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होता है, ये पॉइंट मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा। यहां पे बच्चों एंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होता है और फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है, मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा। यहां पॉलन ग्रेन सीधा ओव्यूल पे गिरी थी, यहां पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे गिरती है क्योंकि यहां फ्लावर प्रेजेंट होता है, तो स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, फिर जाके ओव्यूल के दर्शन होंगे। तो एंजियोस्पर्म में पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे गिरती है, तो यहां डायरेक्ट ओव्यूल पे पॉलन ग्रेन गिरती है, तो इस जर्मिनेशन को बोलते हैं डायरेक्ट जर्मिनेशन। तो पॉलन ग्रेन एंजियोस्पर्म में सीधा ओव्यूल पे गिरती है और ऐसे जर्मिनेशन को बोलते हैं डायरेक्ट जर्मिनेशन। यहां पॉलन ग्रेन सीधा ओव्यूल पे नहीं गिरती, वो आपके स्टिग्मा पे गिरती है, इसलिए आप बोलते हैं इनडायरेक्ट जर्मिनेशन।
यहां जाइलम के अंदर वेजल्स एब्सेंट होती हैं, यहां जाइलम के अंदर वेजल्स प्रेजेंट होती है। यहां सिर्फ आर्चिगोनिया मिलता है, यहां एंथ्रीडिया आर्चिगोनिया दोनों एब्सेंट होता है। यहां फीमेल गैमेटोफाइट को एंडोस्पर्म बोलते हैं, यहां फीमेल गैमेटोफाइट को एम्ब्रियो सैक बोलते हैं। ये वर्ड भी मैं एक्सप्लेन करूंगा। यहां फीमेल गैमेटोफाइट को एंडोस्पर्म बोलते हैं, यहां फीमेल गैमेटोफाइट को एम्ब्रियो सैक बोलते हैं। ये पॉइंट मैं भी एक्सप्लेन करूंगा। यहां पॉलिनेशन विंड के थ्रू होता है, यहां पॉलिनेशन विंड, वाटर और इंसेक्ट के थ्रू होता है। तो बच्चों ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर से डिफरेंस देख लीजिए। नेकेड सीड प्रेजेंट, यहां नेकेड सीड नहीं होते क्योंकि सीड ओवरी से कवर्ड होते हैं। यहां फ्लावर नहीं मिलता, यहां फ्लावर मिलता है। यहां कोन मिलता है, यहां कोन नहीं मिलता, यहां कोन की जगह फ्लावर मिलता है। यहां माइक्रोस्पोरोफिल, मेगास्पोरोफिल प्रेजेंट होते हैं। यहां माइक्रोस्पोरोफिल को स्टेमन बोलते हैं और मेगास्पोरोफिल को पिस्टिल बोलते हैं। यहां एंडोस्पर्म हैप्लॉइड होता है, यहां ट्रिप्लॉइड होता है। यहां एंडोस्पर्म फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, यहां बाद में बनता है। ये मैं एक्सप्लेन करूंगा। यहां पॉलन ग्रेन सीधा ओव्यूल पे गिरती है, इसलिए जर्मिनेशन डायरेक्ट है। यहां पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे गिरती है, इसलिए जर्मिनेशन इनडायरेक्ट है। यहां जाइलम में वेजल्स एब्सेंट हैं, यहां जाइलम में वेजल्स प्रेजेंट हैं। यहां सिर्फ आर्चिगोनिया मिलता है, यहां दोनों एब्सेंट होते हैं। यहां फीमेल गैमेटोफाइट एंडोस्पर्म को रिप्रेजेंट करता है, यहां फीमेल गैमेटोफाइट एम्ब्रियो सैक को रिप्रेजेंट करता है। ये पॉइंट मैं भी आपको बताऊंगा। यहां पॉलिनेशन विंड से होता है, यहां विंड, वाटर और इंसेक्ट से होता है। Similarity between gymnosperm and angiosperm, दोनों की मेन Plant बॉडी स्पोरोफाइट है, दोनों ही डिप्लॉयड है, दोनों ही स्पर्मेटोफाइट है। स्पर्मेटोफाइट मतलब दोनों में सीड का फॉर्मेशन होता है। एंजियोस्पर्म को दो क्लास में डिवाइड किया, एक को बोला डाइकॉट, एक को बोला मोनोकॉट। डाइकॉट में दो कॉटिलिडन है, मोनोकॉट में एक कॉटिलिडन है। ठीक है, डाइकॉट में कितनी कॉटिलिडन है? दो। जब आप किसी सीड को, बीज को धरती मां में डालते हो तो उसमें कुछ इनिशियल स्टेज पर कुछ लीफ जैसा स्ट्रक्चर मिलता है जो अपने अंदर फूड स्टोर करता है। उस स्ट्रक्चर को कॉटिलिडन बोलते हैं। यहां दो है, यहां एक है। यहां रेटिकुलेट वेनिएशन है, यहां पैरेलल वेनिएशन है। रेटिकुलेट वेनिएशन जैसे पीपल का पत्ता होता है, बीच में एक मिडरिब होती है और साइड से वेनलेट्स निकली होती हैं। रेटिकुलेट एक नेटवर्क होता है वेन और वेनलेट्स का। पैरेलल के अंदर जैसे बनाना का आपने देखा होगा, बैम्बू का पत्ता देखा होगा, उसमें जो वेनलेट्स होती हैं वो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं।
यहां चार सेपल और चार पेटल मिलते हैं इनके फूल में, तो इसको टेट्रामेरस बोलते हैं। यहां पर आपका ट्राइमेरस कंडीशन है, थ्री सेपल और थ्री पेटल्स। ये ज्यादा एडवांस होते हैं किसके कंपेयर में, डाइकॉट के एडवांस में। सबसे छोटा एंजियोस्पर्म है वोल्फिया और सबसे बड़ा एंजियोस्पर्म है यूकेलिप्टस। थ्योरेटिकल पॉइंट था, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, फ्लावर, ध्यान से समझिएगा, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। फ्लावर एक मॉडिफाइड स्टेम है, फ्लावर एक मॉडिफाइड शूट है, ठीक। ये है फ्लावर की स्टॉक जिसको आप पेडिसिल बोलते हैं। आप किसी को अगर फूल देते हैं तो आपने जो चीज पकड़ी हुई है फूल की उसको बोलते हैं पेडिसिल, उसको बोलते हैं स्टॉक ऑफ फ्लावर। तो ये है आपका पेडिसिल। ये पेडिसिल स्वेल कर गया और स्वेल करने के बाद पेडिसिल ने ये स्ट्रक्चर आपने बनाया, ये स्ट्रक्चर आपने बनाया जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहा है। ये ग्रीन कलर का जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये स्वेलन पार्ट है किसका, पेडिसिल का। इस पेडिसिल का टिप स्वेल कर गया और उसने बनाया थैलेमस। थैलेमस पे नोड प्रेजेंट है। ये रेड कलर का डॉट पहली नोड, ये वाला रेड कलर का डॉट दूसरी नोड, ये तीसरी नोड, ये चौथी नोड। इसका मतलब इस स्ट्रक्चर पर थैलेमस पर नोड प्रेजेंट है। अगर थैलेमस पे नोड प्रेजेंट है इसका मतलब ये हो गया कि थैलेमस एक शूट है, एक स्टेम है, क्योंकि नोड और इंटरनोड थैले नोड और इंटरनोड स्टेम का कैरेक्टर होता है। किसका कैरेक्टर होता है? स्टेम का कैरेक्टर होता है। तो अगर यहां थैलेमस पे नोड और इंटरनोड है, दो नोड के बीच में जो ग्रीन कलर का रीजन है, दो रेड कलर के डॉट के बीच में है इंटरनोड। ये देखिए, ये था स्टॉक, स्टॉक का पोर्शन स्वेल किया तो ये ग्रीन का स्वलन पोर्शन बन गया, इसको बोलते हैं थैलेमस। इस थैलेमस पे ये डॉट पहला नोड, दूसरा डॉट दूसरा नोड, तीसरा डॉट तीसरा नोड और चौथा डॉट चौथा नोड। दो नोड के बीच में इंटरनोड। तो थैलेमस में नोड और इंटरनोड मिलती हैं, इसलिए थैलेमस एक स्टेम की तरह है। पहली नोड से निकला आपका, पहली नोड से क्या निकला आपका, सेपल निकला, जो कि एक मॉडिफाइड लीफ है। दूसरी नोड से निकला आपका क्या, पेटल, जो कि एक मॉडिफाइड लीफ है। तीसरी नोड से निकला स्टेमन, जो कि एक मॉडिफाइड लीफ है। और चौथी नोड से निकला पिस्टिल, जो कि एक मॉडिफाइड लीफ है। तो फूल में काफी सारे सेपल्स होते हैं। कलेक्शन ऑफ सेपल कैलेक्स बोलते हैं, ऐसे कलेक्शन ऑफ पेटल को कोरोला बोलते हैं। ऐसे बहुत सारे स्टेमन होंगे, इन सारे स्टेमन को मिलाकर एंड्रोशियम बोलते हैं। और ऐसे पिस्टिल होंगे काफी सारे, इन पिस्टिल्स को मिलाकर बोलते हैं गाइनोशियम। तो एक, एक पार्ट को बोलते हैं सेपल। ऐसे अगर बहुत सारे सेपल्स होंगे, उन सभी सेपल्स को मिलाकर बोलेंगे कैलेक्स। एक पार्ट को बोलते हैं पेटल, इन सारे पेटल्स को मिलाकर बोलेंगे कोरोला।
ये दोनों एसेंशियल वॉल होते हैं, एंड्रोशियम और गाइनोशियम। एंड्रोशियम की यूनिट स्टेमन, गाइनोशियम की यूनिट पिस्टिल, और ये दोनों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, इसलिए ये एसेंशियल वॉल होते हैं और ये दोनों आपके नॉन एसेंशियल और एसेसरी वॉल होते हैं। देख लीजिए कितने आराम से आपको समझाया, समझ में आ गया होगा। अब मैंने ये स्टेमन यहां पर बना लिया, ठीक, ये स्टेमन मैंने यहां पर आपका बना लिया। स्टेमन का ये वाला पोर्शन को बोलते हैं एंथर, ठीक, और ये जो ग्रीन कलर का डंडा है इसको मैंने बोला फिलामेंट। इस फिलामेंट के दो एंड हैं, ये वाला एंड को बोलते हैं डिस्टल पार्ट और फिलामेंट का नीचे वाला है प्रॉक्सिमल पार्ट। फिलामेंट का ये वाला कोना है डिस्टल पार्ट, फिलामेंट का नीचे वाला कोना है प्रॉक्सिमल पार्ट। अब बताइए इस फिलामेंट का ये जो नीचे वाला कोना है प्रॉक्सिमल पार्ट, वो किस पर अटैच है? या तो वो थैलेमस पे अटैच हो सकता है या वो पेटल पर अटैच हो सकता है। और इस फिलामेंट का डिस्टल एंड कहां पर अटैच है? एंथर पे अटैच है। तो फिलामेंट का प्रॉक्सिमल पार्ट थैलेमस पर अटैच हो सकता है या किसी पेटल पे अटैच हो सकता है। और इस फिलामेंट का कौन सा वाला पार्ट, इस फिलामेंट का डिस्टल वाला पार्ट कहां अटैच है? एंथर पर अटैच है, ठीक है। देखिए अब ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले हम मेल पार्ट को एक्सप्लेन करेंगे। किसको एक्सप्लेन करेंगे? मेल पार्ट को एक्सप्लेन करेंगे। तो मैंने एक स्टेमन बनाया, इस स्टेमन में ये ग्रीन कलर का डंडा क्या है? ये ग्रीन कलर का डंडा आपका फिलामेंट है। क्या है? फिलामेंट है। तो ग्रीन कलर का जो डंडा है वो आपका क्या है? वो आपका फिलामेंट है। एक मिनट, ग्रीन कलर का जो डंडा है वो आपका क्या है? वो आपका फिलामेंट है। एक सेकेंड, हम्म, ठीक है, देखिएगा <coughs> ये है फिलामेंट और ये है आपका एंथर। एंथर के कितने लोब हैं? दो लोब हैं, एक लोब ये रहा, एक लोब ये रहा। यहां पर देखिए एंथर के कितने लोब हैं? दो लोब हैं, एक लोब ये रहा, एक लोब ये रहा। तो एंथर के दो लोब आपके होते हैं, एंथर के आपके दो लोब हैं। तो एक लोब में कितने गोले दिख रहे हैं? एक लोब में दो गोले दिख रहे हैं। इनको मैंने बोला माइक्रोस्पोरेंजिया और अभी मैंने इनको पॉलन सैक भी बोल दिया। दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है जो क्लास ट्वेल्थ में बताया जाता है, अभी इसकी जरूरत नहीं है। अभी बस इतना समझ लेना, माइक्रोस्पोरेंजिया मोर और लेस पॉलन सैक ही है, ठीक है। तो एक लोब में कितने ब्लू कलर के गोले हैं?
एक लोब में ब्लू कलर के दो गोले हैं, तो एक लोब में कितने माइक्रोस्पोरेंजिया? दो माइक्रोस्पोरेंजिया। इस लोब में ब्लू कलर के कितने गोले हैं? दो गोले हैं, तो कितने माइक्रोस्पोरेंजिया हो गए? दो माइक्रोस्पोरेंजिया। टोटल कितने माइक्रोस्पोरेंजिया हो गए? चार। इस कंडीशन को बोलते हैं टेट्रास्पोरेंजिएट। तो एंजियोस्पर्म में जनरली चार माइक्रोस्पोरेंजिया मिलते हैं, एक लोब में दो मिलते हैं, दो लोब में चार मिलते हैं। कंडीशन को बोलते हैं माइक्रोस्पोरेंजिएट। इसके अंदर रेड कलर की जो सेल दिखाई वो है माइक्रोस्पोर मदर सेल, उसको मैंने बोला पोलन मदर सेल। उसमें होगा मियोसिस तो आपकी बनेगी पोलन ग्रेन। पोलन ग्रेन को मैंने बोला माइक्रोस्पोर। थोड़ा सा डिफरेंस है, सही समय आने पे आपको बता दिया जाएगा। अभी याद रखना माइक्रोस्पोर और पोलन ग्रेन एक ही चीज है, हल्का सा डिफरेंस है, उतना ही डिफरेंस है जितना डिफरेंस माइक्रोस्पोरेंजिया और पोलन सैक में है। बता देंगे जब सही समय आएगा, अभी जरूरत नहीं है। तो माइक्रोस्पोर और पोलन ग्रेन कितनी बनी? चार बनी। कैसा स्ट्रक्चर है? हैप्लॉइड है। एक पोलन ग्रेन से दो मेल गैमेट बनते हैं। एक पोलन ग्रेन से कितने मेल गैमेट बनते हैं? दो। देखिए आपके पास एक पोलन मदर सेल है जो कैसी है? डिप्लॉइड है। उसमें क्या हुआ? मियोसिस हुआ। कितनी पोलन ग्रेन बनी? चार पोलन ग्रेन बनी। एक पोलन ग्रेन से कितने मेल गैमेट बनते हैं? दो। इससे कितने बनेंगे? दो। इससे कितने बनेंगे? दो। इससे कितने बनेंगे? दो। टोटल मेल गैमेट कितने बने? आठ। तो अगर एक पोलन ग्रेन से आठ मेल गैमेट बनते हैं तो दस पोलन ग्रेन से अस्सी मेल गैमेट बनेंगे। आया समझ में? एक पोलन ग्रेन से कितने मेल गैमेट बनते हैं? एक पोलन ग्रेन से दो मेल गैमेट बने। देखिए एक पोलन मदर सेल में मियोसिस हुआ, कितनी पोलन ग्रेन बनी? चार। एक पोलन ग्रेन दो मेल गैमेट फॉर्म करती है, तो कितनी पोलन ग्रेन है? चार। इससे दो मेल गैमेट, इससे दो मेल गैमेट, तो टोटल मेल गैमेट कितने हो गए? आठ। आया समझ में? अरे आया। अब जरा यहां पर देखिएगा, ये एक खतरनाक क्वेश्चन मैंने आपको दिया। मैंने कहा कि मेरे पास, मैंने कहा कि मेरे पास दस फ्लावर है, एक Plant है जिसमें मेरे पास कितने फ्लावर हैं? मेरे पास दस फ्लावर हैं और एक फ्लावर में पांच स्टेमन है और बीस pollen mother cell present in each pollen sac. तो total number of pollen grain और मेल गैमेट कितने होंगे? ठीक है, देखिए एक फ्लावर में कितने स्टेमन है? पांच, ये लिखा हुआ है। एक स्टेमन में कितने पोलन सैक होते हैं?
चार। तो फिर एक फ्लावर में कितने पॉलन सैक हुए? ट्वेंटी। सिंपल है। एक फ्लावर में क्वेश्चन में दिया है पाँच स्टेमन है, ठीक है। एक स्टेमन में कितने पॉलन सैक होते हैं? चार। तो एक स्टेमन में चार पॉलन सैक, तो फिर एक फ्लावर में कितने पॉलन सैक होंगे? एक स्टेमन में चार पॉलन सैक, एक फ्लावर में पाँच स्टेमन, एक स्टेमन में चार पॉलन सैक, तो एक फ्लावर में कितने होंगे? एक फ्लावर में होंगे five into four, five into four, twenty pollen sac. एक पॉलन सैक में ट्वेंटी पॉलन मदर सेल, तो एक फ्लावर में ट्वेंटी पॉलन सैक है, तो ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी। देखिए एक पॉलन सैक में बीस पॉलन मदर सेल है और एक फ्लावर में बीस पॉलन सैक है, तो एक पॉलन सैक में बीस मदर सेल, तो बीस पॉलन सैक में बीस मदर सेल। <laughs> देखिए भाई फिर से सुनिए, एक फ्लावर में कितने पॉलन सैक हैं? ट्वेंटी पॉलन सैक है। आपने कैलकुलेट किया ना अभी, एक पॉलन सैक में क्वेश्चन में ट्वेंटी पॉलन मदर सेल दिया है, तो एक पॉलन सैक में अगर ट्वेंटी पॉलन मदर सेल है तो बच्चों मेरे पास तो ट्वेंटी पॉलन सैक है, तो twenty into twenty four hundred pollen mother cell एक फूल में। दस फूल में कितनी पॉलन मदर सेल? चार हजार पॉलन मदर सेल। एक पॉलन मदर सेल में मियोसिस से चार पॉलन ग्रेन बने, तो चार हजार पॉलन मदर सेल में सोलह हजार पॉलन ग्रेन बने। एक पॉलन ग्रेन से दो मेल गैमेट बने, तो सोलह हजार से बत्तीस हजार मेल गैमेट बने। नहीं आया? लो फिर से समझो। एक फूल में कितने स्टेमन है? पांच। एक स्टेमन में कितने पॉलन सैक होते हैं? चार। तो फिर पाँच स्टेमन में कितने हुए? Five into four twenty, twenty pollen sac एक फूल के अंदर। एक पॉलन सैक में क्वेश्चन में ट्वेंटी पॉलन मदर सेल दी हैं, तो फिर ट्वेंटी पॉलन सैक में कितनी होंगी? ट्वेंटी में होंगी चार सौ पॉलन मदर सेल, तो चार सौ पॉलन मदर सेल हो गई तेरी एक फूल में। दस फूल हैं तो दस फूल में कितनी पॉलन मदर सेल हो गई? चार हजार हो गई। एक पॉलन मदर सेल से चार पॉलन ग्रेन बनती हैं, तो चार हजार से कितनी बनेगी? सोलह हजार पॉलन ग्रेन बनेगी। एक पॉलन ग्रेन से दो मेल गैमेट बनते हैं, तो सोलह हजार से कितने बनेंगे? सोलह हजार से बत्तीस हजार मेल गैमेट बनेंगे। अब मेल पार्ट तुमने पढ़ा, अब तुम कौन सा पार्ट पढ़ोगे? अब तुम पढ़ोगे फीमेल पार्ट। देखिएगा जरा ध्यान से देखिएगा। Release of pollen grain from anther और stamen called pollination. Pollen grain release हो गई, पॉलन ग्रेन रिलीज हुई, यहां से आपकी क्या निकल गई? पॉलन ग्रेन रिलीज हुई, और पॉलन ग्रेन किसके ऊपर लैंड कर गई? पॉलन ग्रेन लैंड कर गई स्टिग्मा पर। ये वाला पार्ट है स्टाइल और ये वाला पार्ट है ओवरी।
तो जो बेसल और स्वेलन रीजन होता है उसको ओवरी बोलते हैं, और ओवरी के अंदर मिलता है ओव्यूल। ओवरी के अंदर क्या मिलेगा? ओव्यूल। तो ये डायग्राम मैंने बनाया आपका किसका? ओव्यूल का डायग्राम बनाया। किसका डायग्राम मैंने आपका बनाया? ओव्यूल का डायग्राम बनाया। देखिए पिस्टिल के कितने पार्ट हैं? तीन पार्ट हैं, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। जो पतला रीजन है जो स्टिग्मा और ओवरी को कनेक्ट करता है उसको स्टाइल बोलते हैं। जो बेसल और फूला हुआ रीजन है उसको ओवरी बोलते हैं। और यहां पर लैंड कर गई पॉलन ग्रेन। अब फीमेल पार्ट हम पढ़ रहे हैं, ओवरी के अंदर होता है ओव्यूल। ये रहा डायग्राम ओव्यूल का। इस ओव्यूल में ऊपर की तरफ एंड है चेलेजा बेसल एंड। ये है सेल्स किसकी? न्यूसेलस की। कैसी है? डिप्लॉइड है। ये वाला एंड है माइक्रोपाइल। तो ये वाला जो होता है ओव्यूल की टिप, इसको माइक्रोपाइल बोलते हैं और इस एंड को बोलते हैं चेलेजा एंड। क्या बोलते हैं? चेलेजा एंड। तो अब सेल्स ऑफ न्यूसेलस, इसमें एक सेल न्यूसेलस की कैसी हो गई? लार्ज हो गई। बाकी सेल्स ऑफ न्यूसेलस के कंपेयर में न्यूसेलस की वो सेल जो माइक्रोपाइल एंड की तरफ थी वो लार्ज हो गई और उस सेल को हम बोल रहे हैं मेगास्पोर मदर सेल। क्या बोल रहे हैं? Megaspore mother cell. क्या बोल रहे हैं? Megaspore mother cell. फिर से सुनना, ये ओव्यूल है, किसके अंदर है? ओवरी के अंदर है। ये किसकी सेल्स हैं? न्यूसेलस की सेल है। इनमें से न्यूसेलस की एक सेल का साइज बढ़ गया, जिसका साइज बढ़ गया उसको बोलते हैं megaspore mother cell. Size large है, डिप्लॉयड है, न्यूसेलस की सेल है और किस एंड पर है? माइक्रोपाइल। उसमें मियोसिस हुआ तो चार मेगास्पोर फॉर्म्ड हुई, जिसमें से तीन मरेंगी, एक बचेगी। ये देखिए एक मेगास्पोर बची, किस एंड पर बची? चेलेजल एंड पे बची। तो जो फंक्शनल मेगास्पोर बची है ओव्यूल के अंदर, वो किस एंड पे बची? वो आपकी चेलेजल एंड पे बची है। किस एंड पे बची है? चेलेजल एंड पे बची है। तो आपकी चार थी, चार में से तीन मर गई, कितनी बची? एक बची। और ये जो एक बची है ये आपकी चेलेजल एंड पे बची है। अब देखिए, फिर से देखिएगा, है ना, फिर से पूरा देखिएगा। अब आपकी क्या थी? फीमेल पार्ट, ये थी मेगास्पोर मदर सेल। किसकी सेल थी? न्यूसेलस की सेल थी। कहां पर थी? माइक्रोपाइल। क्या हुआ था? मियोसिस। कितनी मेगास्पोर बनी थी? चार। कितनी डिजनरेट हुई थी? तीन। कितनी बची थी? एक। ये देखिए कितनी बची थी? एक। किस एंड पे थी? चेलेजल एंड पे थी। One functional megaspore left at chalazal end. एक फंक्शनल मेगास्पोर बची और वो किस एंड पे बची? वो आपकी बची चेलेजल एंड पे।
इस फंक्शनल मेगास्पोर ने एक सेल बनाई। देखिए इस फंक्शनल मेगास्पोर को मैंने बड़ा करके दिखा दिया, ये देखिए बड़ा करके दिखा दिया। ये फंक्शनल मेगास्पोर है ग्रीन कलर की, इसको मैंने बड़ा करके आपको दिखा दिया। तो जो आपको ग्रीन कलर की फंक्शनल मेगास्पोर दिख रही है, जिसको मैंने आपको बड़ा करके दिखाया है, ये रहा। और ये देखिए वन फंक्शनल मेगास्पोर, ये देखिए इसकी लेबलिंग, और इसके अंदर प्रेजेंट है न्यूक्लियस। इसके अंदर क्या प्रेजेंट है? इसके अंदर आपका प्रेजेंट है न्यूक्लियस, इसके अंदर आपका प्रेजेंट है न्यूक्लियस। अब देखिए इसके अंदर माइटोसिस हुआ। माइटोसिस में पहले कैरियोकाइनेसिस होता है, बाद में साइटोकाइनेसिस होता है। तो जब कैरियोकाइनेसिस हुआ तो न्यूक्लियस डिवाइड किया, कितने न्यूक्लियस बन गए? दो, बट साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ। तो अब एक फंक्शनल मेगास्पोर के अंदर कितने न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं? आपके दो न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं। क्या साइटोकाइनेसिस हुआ? नहीं हुआ। साइटोकाइनेसिस होता तो यहां दो सेल बनती, बट सेल अभी भी एक है और उसमें न्यूक्लियस का नंबर दो है, मतलब साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ। दोबारा से अब क्या हुआ? दोनों न्यूक्लियस अपोजिट पोल पे चले गए, both nucleus migrate towards opposite pole. ये है चलेजा पोल, ये है माइक्रोपाइल पोल। तो एक न्यूक्लियस चलेजा की तरफ चला गया, एक न्यूक्लियस माइक्रोपाइल की तरफ चला गया। तो मैंने आपको यहां से बताया था ओवरी में क्या था? ओव्यूल था। किसकी सेल्स थी? न्यूसेलस की सेल्स थी। कैसी थी? डिप्लॉइड थी। उसमें से एक न्यूसेलस की सेल का साइज बढ़ गया, जिसका साइज बढ़ गया, जिसका साइज बढ़ गया, जिसका साइज बढ़ गया, उसको बोला मेगास्पोर मदर सेल। उस मेगास्पोर मदर सेल में हुआ मियोसिस। आपकी कितनी मेगास्पोर फॉर्म्ड हुई? आपकी चार मेगास्पोर फॉर्म्ड हुई। चार में से तीन मर गई और एक बची। जो एक बची वो किस एंड की तरफ बची? वो चलेजा एंड की तरफ बची। इसी चीज को दोबारा यहां बताया गया। मेगास्पोर मदर सेल किसकी सेल है? न्यूसेलस की। Megaspore mother cell micropylar end पर है, बट जो मेगास्पोर बचती है वो चलेजल एंड पे है। इसको बनाने वाली सेल माइक्रोपाइलर एंड पे है, बट जो मेगास्पोर बचती है वो चलेजल एंड पे है। मियोसिस हुआ, चार बनी, तीन डिजनरेट हुई, only one functional megaspore left कहां पर है? चलेजल एंड पे। इस मेगास्पोर को बड़ा करके दिखाया, इसमें ये न्यूक्लियस है। जब इसने माइटोसिस किया तो इसमें सिर्फ कैरियोकाइनेसिस हुआ, इसमें आपका साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ, इसमें आपका साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ। तो आपके सिर्फ सेल एक ही है, न्यूक्लियस दो हो गए। अब ये दोनों न्यूक्लियस अपोजिट पोल पर माइग्रेट कर गए, एक चैलेजल एंड की तरफ आया, एक माइक्रोपाइलर एंड की तरफ आया। अब इन दोनों न्यूक्लियस में दोबारा से माइटोसिस हुआ। जब यहां माइटोसिस होगा, माइटोसिस में पहले क्या हुआ, कैरियोकाइनेसिस हुआ, तो यहां ऊपर कितने न्यूक्लियस बन गए, दो, नीचे कितने न्यूक्लियस बन गए, दो। साइटोकाइनेसिस अभी भी नहीं हुआ। अब सेल एक है, न्यूक्लियस कितने हैं, चार हैं। तो इसको बोलेंगे आप फोर न्यूक्लिएटेड, इसको आप बोलेंगे फोर न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियो सैक। क्या बोलेंगे, four nucleated embryo sac, four nucleated embryo sac. तो ये जो स्ट्रक्चर आपका बना, इसको मैंने बोला फोर न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियो सैक। अब ये जो ऊपर दो न्यूक्लियस हैं, इनमें फिर माइटोसिस हुआ, तो दो से ऊपर कितने बन गए, चार। इन दो में माइटोसिस हुआ, फिर नीचे कितने बन गए, चार। थर्ड नंबर का माइटोसिस, अभी तक साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ। तो अब आपका जो एम्ब्रियो सैक बना वो एट न्यूक्लिएटेड हो गया। कितना हो गया, एट न्यूक्लिएटेड हो गया। तो ऊपर जो चार न्यूक्लियस हैं उनमें से एक न्यूक्लियस सेंटर में आ गया, नीचे जो चार न्यूक्लियस हैं उसमें से एक न्यूक्लियस सेंटर में आ गया। तो ऊपर तीन बचे, नीचे तीन बचे, और बीच में आपके हैं कितने, दो। बीच में आपके कितने हैं, दो। देखिए फिर से देखिए, आराम से पूरा अच्छे से समझाऊंगा, पीपीटी में लिखा हुआ है लेकिन पूरा अच्छे से समझा रहा हूं, देख लीजिए। फंक्शनल मेगास्पोर कितनी है, एक। कितना न्यूक्लियस है, एक। इसमें क्या हुआ, डिवीजन। कितने न्यूक्लियस हुए, दो। इसको क्या बोला, कैरियोकाइनेसिस। क्या नहीं हुआ, साइटोकाइनेसिस। इसलिए दो सेल नहीं बनी, सेल एक ही है, न्यूक्लियस दो है, दोनों न्यूक्लियस अपोजिट पोल पे चले गए। उसके बाद आपका यहां पर क्या हुआ, सेकेंड माइटोसिस हुआ, यहां कैरियोकाइनेसिस हुआ, दो न्यूक्लियस बने, यहां पे कैरियोकाइनेसिस हुआ, दो न्यूक्लियस बने, तो यहां माइटोसिस, यहां माइटोसिस, ठीक है। अब तीसरा माइटोसिस, ये ऊपर दो न्यूक्लियस हैं, इनमें माइटोसिस होगा तो दो से कितने बनेंगे, चार। यहां दो से कितने बनेंगे, चार। ऊपर से एक न्यूक्लियस सेंटर में आया, नीचे से एक सेंटर में आया, तो ऊपर बचे तीन, नीचे बचे तीन, बीच में आ गए दो। One nucleus from each pole migrate toward centre, हर एक पोल से एक न्यूक्लियस सेंटर की तरफ आया, तो बार बार न्यूक्लियस डिवाइड करता है, इसको बोलते हैं फ्री न्यूक्लियर डिवीजन। और इस कंडीशन की वजह से ये एम्ब्रियो सैक मल्टी न्यूक्लिएटेड हो गया, इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस आ गए, इसको बोलते हैं सीनोसिटिक। जॉन सीना नहीं, इसको बोलते हैं सीनोसिटिक। तो सीनोसिटिक कंडीशन में एक सेल में बहुत सारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं। अब इसके बाद देखिए क्या हुआ।
इसके बाद देखिएगा आपका क्या हुआ, ध्यान से देखिएगा इसके बाद क्या हुआ। अब कैसा है, एट न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियो सैक है। अब जाके साइटोकाइनेसिस हुआ, तो जब अब जाके साइटोकाइनेसिस हुआ तो नीचे जो तीन न्यूक्लियस थे वो तीन सेल में कन्वर्ट हो गए। जो नीचे तीन न्यूक्लियस थे उन सबको थोड़ा थोड़ा साइटोप्लाज्म मिला। ले भाई तू भी साइटोप्लाज्म ले, इसने भी साइटोप्लाज्म लिया, इसने भी साइटोप्लाज्म लिया, इसने भी साइटोप्लाज्म लिया। तो नीचे के जो तीन न्यूक्लियस थे वो तीन सेल में कन्वर्ट हो गए, जिसमें से एक सेल पिंक कलर से दिखाई है जो आपका कैसा है, एग है। कैसी सेल है, हैप्लॉइड है। ये सारे स्ट्रक्चर हैप्लॉइड ही होंगे क्योंकि ये मेगास्पोर से बन रहे हैं, और मेगास्पोर कैसा था, हैप्लॉइड। और ये जो दो सेल दिखाई हैं इनको सिनर्जिड सेल्स बोलते हैं। सिनर्जिड सेल का नंबर दो होता है, एग का नंबर एक होता है। सिनर्जिड सेल का नंबर दो है, ये दोनों सेल सिनर्जिड है और ये एक आपका एग सेल है। तो नीचे जो तीन न्यूक्लियस थे उन्होंने साइटोप्लाज्म लिया और वो तीनों न्यूक्लियस तीन सेल में कन्वर्ट हो गए, जिसमें से एक सेल एग है और दो सेल सिनर्जिड है। इन दोनों को मिलाकर बोलते हैं एग एपरेटस। तो एक एग एपरेटस के अंदर एक एग होता है और दो सिनर्जिड होते हैं। तो एग एपरेटस में टोटल सेल कितनी है, तीन सेल है। टोटल न्यूक्लियस कितने हैं, टोटल न्यूक्लियस भी आपके तीन हैं। तो थ्री सेल्ड और थ्री न्यूक्लिएटेड हैं। और ये किस एंड पर होता है, ये वाला एंड होता है माइक्रोपाइल। तो एग एपरेटस आपका माइक्रोपाइल एंड पर प्रेजेंट होते हैं। ऊपर के जो तीन न्यूक्लियस थे उन तीन न्यूक्लियस कन्वर्ट हो गए, आंटी पुलिस बुला लेगी। इन सेल्स को बोलते हैं एंटीपोडल सेल। क्या बोलते हैं, एंटीपोडल सेल। तो चैलेजल एंड पर जो तीन न्यूक्लियस थे जब उनको साइटोप्लाज्म मिला तो वो तीनों न्यूक्लियस कन्वर्ट हो गए तीन सेल के अंदर। कितनी सेल के अंदर, तीन सेल के अंदर। इन तीन सेल को बोलते हैं एंटीपोडल सेल। और एंटीपोडल सेल थ्री सेल्ड होती है, थ्री न्यूक्लिएटेड है। ये टोटल सेल कितनी है, तीन है। ये टोटल न्यूक्लियस कितने हैं आपके, तीन है। ठीक है, कहां पर है आपका, ये आपका चलेजल एंड पे प्रेजेंट होता है। इन तीन को और इन तीन को छोड़ के जो ये बड़ी सी सेल आपको दिखी जिसके अंदर दो न्यूक्लियस हैं, इस सेल को बोलते हैं सेंट्रल सेल। सबसे बड़ी है, इसका नंबर एक है और इसके अंदर दो न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं। इन न्यूक्लियस को बोलते हैं पोलर न्यूक्लियस।
क्या बोलते हैं? पोलर न्यूक्लियाई। क्या बोलते हैं? Polar nuclei. तो इसके अंदर दो न्यूक्लियस हैं, तो ये सेल का नेचर होता है बाई न्यूक्लिएटेड। इस सेल का नेचर होता है बाई न्यूक्लिएटेड। तो ऊपर तीन सेल एंटीपोडल सेल, नीचे जो तीन सेल हैं उसमें एक एग है, दो सिनर्जिड हैं, इनको मिलाकर एग एपरेटस बोलते हैं। और जो बीच में बड़ी सी सेल है जिसका नंबर एक ही है, ये जो बड़ा सा कवच दिख रहा है सेंट्रल सेल, और इसमें दो न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं। तो टोटल सेल काउंट करिए, one two three four five six seven, seven cell. Total nucleus count करिए eight, seven cell eight nucleated embryo sac, इसी को बोलते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। अब आप याद करिए जिम्नोस्पर्म में फीमेल गैमेटोफाइट को एंडोस्पर्म बोलते थे, यहां फीमेल गैमेटोफाइट को एम्ब्रियो सैक बोलते हैं। 80% Plant में इस टाइप का एम्ब्रियो सैक मिलता है, सेवन सेल एट न्यूक्लिएटेड। आ गया होगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है, थक गए यार, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सेंट्रल सेल में जो दो न्यूक्लियस होते हैं वो आपस में फ्यूज हो जाते हैं। तो अगर सेंट्रल सेल के दो न्यूक्लियस आपस में फ्यूज हो गए तो अब एन और एन ने बनाया टू एन, तो जो डिप्लॉयड न्यूक्लियस बना उसको बोलते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस। कमेंट करके बता देना क्लास कैसी लगी। देखिए कभी-कभी इस सेंट्रल सेल में जो दो हैप्लॉइड न्यूक्लियस हैं वो दोनों न्यूक्लियस फ्यूज कर जाते हैं और फ्यूज करने के बाद आपका एक डिप्लॉयड न्यूक्लियस बन जाता है जिसको आप बोलते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस। अब देखिए एक एमएमसी में कितने मियोसिस हुए बताइए, एक एमएमसी में कितना मियोसिस हुआ? यहां से स्टार्ट करिए, एक एमएमसी में एक मियोसिस हुआ और कितनी बार माइटोसिस हुआ? तीन बार माइटोसिस हुआ। तो एक एमएमसी में एक, एक मियोसिस हुआ, तीन माइटोसिस हुआ, जिसकी वजह से आपका एक एम्ब्रियो सैक बना। तो एक एम्ब्रियो सैक बनाने के लिए कितने मियोसिस हुए एमएमसी में? एक ही बार हुआ। कितना माइटोसिस हुआ? एक, दो, तीन, तीन माइटोसिस हुआ। तो एक एमएमसी में एक मियोसिस होगा और तीन माइटोसिस होगा, तब जाके एक एम्ब्रियो सैक बनेगा। तो 101 एम्ब्रियो सैक बनाने के लिए कितने मियोसिस चाहिए? 101 मियोसिस चाहिए। अगर एक एम्ब्रियो सैक बनाने के लिए एक मियोसिस चाहिए तो 101 एम्ब्रियो सैक बनाने के लिए 101 मियोसिस चाहिए।
लो अगला देखिएगा, ठीक है। देखिए कितना आराम आराम से बता रहा हूं, कुछ भी नहीं भगाया, बहुत ही आराम आराम से पूरा का पूरा देखिएगा ध्यान से। अब देखिए पॉलन ग्रेन कहां पे लैंड हुई थी? पॉलन ग्रेन आपकी लैंड हुई थी स्टिग्मा पर, ठीक है। ये जो येलो कलर से बनाया है ये है ओवरी, ठीक। ओवरी के अंदर ये व्हाइट कलर से बनाया ये है ओव्यूल, और ओव्यूल के अंदर है आपका एम्ब्रियो सैक। तो आपको सबसे बाहर दिख रही है ओवरी, ओवरी के अंदर आपको ये व्हाइट कलर से दिख रहा है ओव्यूल, और ओव्यूल के अंदर ग्रीन कलर से दिख रहा है एम्ब्रियो सैक। ऊपर एंटीपोडल सेल, नी बीच में सेंट्रल सेल, नीचे दो सिनर्जिड, एक आपको दिख रहा है एग। तो पॉलन ग्रेन जिसको आप बोल रहे हैं मेल गैमेटोफाइट, तो पॉलन ग्रेन कहां लैंड हुआ? स्टिग्मा पे लैंड हुआ। अब पॉलन ग्रेन मूव नहीं किया, इसमें से ये रेड कलर से मैंने निकाली पॉलन ट्यूब। तो अब देखिए पॉलन ट्यूब फॉर्म्ड हुई, तो पॉलन ट्यूब पहले कहां गई? स्टिग्मा पे गई, फिर कहां गई? स्टाइल पे गई, फिर स्टाइल से कहां गई? ओवरी में गई, ओवरी से कहां गई? ओव्यूल में गई, और ओव्यूल से पॉलन ट्यूब कहां गई? एम्ब्रियो सैक में गई। पॉलन ग्रेन तो स्टिग्मा पे ही रखा हुआ है, पॉलन ग्रेन मूव नहीं करता, पॉलन ग्रेन का पार्ट मूव करता है। पॉलन ग्रेन मूव नहीं करता, पॉलन ग्रेन का पार्ट मूव करता है। यहां भी केमिकल के रेस्पेक्ट में ही मूवमेंट होता है, यहां भी केमिकल के रेस्पेक्ट में ही मूवमेंट होता है। अभी आपको बताऊंगा केमिकल के बारे में बताऊंगा, अभी बताऊंगा केमिकल के बारे में बताऊंगा, अलग से बताऊंगा। अभी आप देखिए पॉलन ग्रेन, अभी केमिकल वाला पॉइंट हटा देता हूं, यहां पे समझाया है केमिकल, यहां समझाया है, ठीक है। देखिए पॉलन ग्रेन कहां पे लैंड हुई है? पॉलन ग्रेन आपकी लैंड हुई है किसके ऊपर? स्टिग्मा के ऊपर लैंड हुई, जिसको आप पॉलिनेशन बोले थे। अब पॉलन ग्रेन मूव नहीं की, पॉलन ग्रेन से निकली पॉलन ट्यूब, वो पॉलन ट्यूब पहले स्टिग्मा पे गई, फिर पॉलन ट्यूब स्टाइल में गई, स्टाइल से पॉलन ट्यूब ओवरी में गई, ओवरी से पॉलन ट्यूब ओव्यूल में घुसेगी, और ओव्यूल से कहां घुसेगी? एम्ब्रियो सैक में घुसेगी। तो पॉलन ट्यूब स्टिग्मा पे जाएगी, फिर स्टाइल में जाएगी, फिर ओवरी में जाएगी, और ओवरी के अंदर ओव्यूल में जाएगी, और ओव्यूल के अंदर ये जो आपने एम्ब्रियो सैक बनाया ना सेवन सेल एट न्यूक्लिएटेड, इसके अंदर जाएगी, और वहां पॉलन ट्यूब रिलीज करेगी कितने मेल गैमेट? दो मेल गैमेट रिलीज करेगी। तो पॉलन ट्यूब ने कितने मेल गैमेट रिलीज किए? पॉलन ट्यूब ने दो मेल गैमेट रिलीज किए। कहां रिलीज किए? एम्ब्रियो सैक में रिलीज किए। फिर से सुनना, जो पॉलन ट्यूब है, पॉलन ग्रेन किसके ऊपर गिरी? स्टिग्मा पे गिरी। जिम्नोस्पर्म में पॉलन ग्रेन सीधा ओव्यूल पे गिरी थी, क्योंकि वहां फ्लावर नहीं होता, यहां फ्लावर प्रेजेंट होता है। तो पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे गिरी, यहां से निकली, ये रेड कलर से मैंने पॉलन ट्यूब बनाई है। तो पॉलन ट्यूब पहले कहां गई? स्टिग्मा पे गई, फिर कहां गई? स्टाइल में गई, फिर इस येलो कलर के गोले में गई। येलो कलर का गोला क्या है?
ओवरी है। उसके बाद पॉलन ट्यूब यहाँ से कहाँ गई? पॉलन ट्यूब यहाँ से इस व्हाइट कलर के स्ट्रक्चर में गई। व्हाइट कलर का स्ट्रक्चर क्या है? ओव्यूल। उसके बाद ओव्यूल में घुसने के बाद कहाँ गई? एम्ब्रियो सैक में गई। और एम्ब्रियो सैक में उसने कितने मेल गैमेट को रिलीज कर दिया? दो मेल गैमेट को रिलीज कर दिया। मेल गैमेट कैसा है? हैप्लॉइड है। एग कैसा है? हैप्लॉइड है। तो एक मेल गैमेट ने एग को फर्टिलाइज किया, एग मतलब फीमेल गैमेट। तो एक मेल गैमेट ने एग को फर्टिलाइज किया, एन और एन, फर्टिलाइजेशन के बाद बना जाइगोट। इस प्रोसेस को बोलते हैं सिनगैमी, और ये जाइगोट बनाएगा एम्ब्रियो। तो अंदर जो दो मेल गैमेट आपके आए हैं उसमें से एक मेल गैमेट एग को फर्टिलाइज करता है, प्रोसेस को सिनगैमी बोलते हैं। तो जब दो हैप्लॉइड सेल्स मिलती हैं तो एक डिप्लॉइड सेल्स बनती है जाइगोट, और जाइगोट से आपका बनेगा एम्ब्रियो। अंदर दो भाई साहब आए थे, एक भाई साहब ने खेल कर दिया, अब दूसरा भाई साहब मेल गैमेट, उसने कहा कि मैं सेंट्रल सेल को फर्टिलाइज करूँगा। तो मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर से बनाई सेंट्रल सेल, उसमें दो दिखाए polar nucleus, male gamete haploid, दोनों पोलर न्यूक्लियस हैप्लॉइड, और ये ग्रीन कलर की है सेंट्रल सेल। तो ये मैंने सेंट्रल सेल उठाया, यहाँ पे बनाया। सेंट्रल सेल में दो पोलर न्यूक्लियस थे, मैंने यहाँ पर दो पोलर न्यूक्लियस आपके बना दिए। तो एक मेल गैमेट ने आपका एक सेंट्रल सेल को फर्टिलाइज किया, एक न्यूक्लियस एन, ये न्यूक्लियस एन, ये न्यूक्लियस एन, तीनों मिलकर बन गए आपके थ्री एन। तो अब जो स्ट्रक्चर बना, अब सेंट्रल सेल का नया नाम फर्टिलाइजेशन के बाद, फर्टिलाइजेशन के बाद, फर्टिलाइजेशन के बाद अब मैं सेंट्रल सेल को बोल रहा हूँ प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल, और अंदर जो न्यूक्लियस बना एन एन एन, अंदर जो न्यूक्लियस बना है वो थ्री एन है, ट्रिप्लॉइड है। उस न्यूक्लियस को बोल रहा हूँ प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। दो पोलर न्यूक्लियस थे तो एन एन उनका हो गया और एक एन हो गया मेल गैमेट का। तो जब तीन एन साथ में आएँगे, तीन न्यूक्लियस साथ में आएँगे, तो जो न्यूक्लियस बनेगा वो थ्री एन वाला बनेगा। तो जो स्ट्रक्चर अभी बना है उस सेल को बोलते हैं प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल, जिसका नेचर है ट्रिप्लॉइड, और इसके अंदर जो न्यूक्लियस बना उसका नेचर भी ट्रिप्लॉइड है, वो भी आपका थ्री एन है। तो अब ये वाला जो सेल है प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल है, ये जाके कन्वर्ट होता है एंडोस्पर्म में। तो यहाँ एंडोस्पर्म का नेचर ट्रिप्लॉइड है, जिम्नोस्पर्म में एंडोस्पर्म का नेचर हैप्लॉइड था। यहाँ एंडोस्पर्म फर्टिलाइजेशन के बाद बना, जिम्नोस्पर्म में एंडोस्पर्म फर्टिलाइजेशन के पहले बना। तो कितनी बार फर्टिलाइजेशन हुआ? दो बार फर्टिलाइजेशन हुआ, एक बार सिनगैमी, और इस वाले प्रोसेस को बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन। तो कितनी बार हुआ? दो बार हुआ, इसलिए इसको बोलते हैं डबल फर्टिलाइजेशन, जो सिर्फ एंजियोस्पर्म में मिलता है, फिर चाहे वो डाइकोट हो या मोनोकॉट हो। तो डबल फर्टिलाइजेशन एंजियोस्पर्म का एक यूनिक कैरेक्टर होता है, एक यूनिक कैरेक्टर होता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। ये क्लास ट्वेल्थ में भी आता है। देखिए दो सिनर्जिड हैं, ठीक। सिनर्जिड में आपको ये एम कलर, एम बनाया ना मैंने, एम, ये देखिए एम, एम आपको दिख रहा होगा इसके अंदर एम। ये जो मैंने एम दिखाया है ये है फिलीफॉर्म एपरेटस। कहां पे प्रेजेंट है? सिनर्जिड सेल में प्रेजेंट है। फिलीफॉर्म एपरेटस की सेल जो होती है वो एक स्ट्रक्चर बनाती है। फिर से सुनना, सॉरी, सिनर्जिड की जो सेल्स होती हैं, कौन सी सेल होती हैं? सिनर्जिड सेल्स। जो कहां पर थी सिनर्जिड सेल, कहां पर थी? माइक्रोपाइल एंड पे थी। तो सिनर्जिड सेल्स जो होती हैं इनकी वॉल मॉडिफाई होकर एक स्ट्रक्चर बनाती हैं जिसको बोलते हैं फिलीफॉर्म एपरेटस, जो स्ट्रक्चर मैंने एम से दिखाया है। ये येलो कलर से जो सेल है ये सिनर्जिड सेल्स है। सिनर्जिड सेल्स की जो वॉल होती है वो मॉडिफाई होकर कुछ स्ट्रक्चर बनाती हैं जिनको आप फिलीफॉर्म एपरेटस बोलते हैं। और ये जो एम है ये फिलीफॉर्म एपरेटस है जो सिक्रीट करते हैं केमिकल, और इस केमिकल की वजह से पॉलन ट्यूब एम्ब्रियो सैक के पास आता है, जो गाइड करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं पॉलन ट्यूब को टुवर्ड्स एम्ब्रियो सैक। तो ये जो पॉलन ट्यूब है ये यहां कैसे आई? क्योंकि यहां सिनर्जिड पर फिलीफॉर्म एपरेटस प्रेजेंट होते हैं। फिलीफॉर्म एपरेटस सिनर्जिड की सेल वॉल से बनते हैं, और वो फिलीफॉर्म एपरेटस क्या सिक्रीट करते हैं? केमिकल सिक्रीट करते हैं, जो किसको अट्रैक्ट करते हैं? पॉलन ट्यूब को। ऐसे मूवमेंट को बोलते हैं chemotropic movement. After fertilization synergid antipodal cell degenerate. तो बच्चों हमने पूरा क्वालिटी के साथ पढ़ लिया। अब यहां टेबल है Algae, bryo, pterido, gymno, angio में कंपैरेटिव स्टडी। बेटा ये टेबल है जहां तुम्हें मजा आ जाएगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। दो टेबल मैंने बनाई है इसके अंदर, हाँ दो ही है ना, हाँ दो टेबल मैंने इसके अंदर बनाई है, ध्यान से देखिएगा बच्चों। जो आर्टिफिशियल नेचुरल क्लासिफिकेशन था, साइटोटैक्सोनॉमी, कीमोटैक्सोनॉमी, वो इजी पोर्शन है, उसको मैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में कंप्लीट कर लूंगा, क्योंकि वहां two kingdom classification, three kingdom classification, Linnaeus का क्लासिफिकेशन आर्टिफिशियल था, तो मैं वहां पे कवर करूंगा उसको, ठीक है। और सेल मेम्ब्रेन हमारा बचा हुआ है, उसको भी मैं कवर कर लूंगा। लेक्चर पूरा देखा करो, लेक्चर पूरा देख लोगे तो पता चल जाएगा कि सर ने कहा कि सेल मेम्ब्रेन को भी वो आगे आने वाले किसी चैप्टर में कवर कर लेंगे। तो जब लेक्चर पूरा देखोगे नहीं अंत तक, तभी तो कमेंट करोगे कि सर ने सेल मेम्ब्रेन नहीं कराया। करा देंगे, जो मिल रहा है उसकी कदर करो, उसकी वैल्यू को समझो।
समझ में आया? आप तो ऑलरेडी अपने बैचेस में सारी चीजें पढ़ चुके हो, मैं तो एक तरीके से आपका रिवीजन करा रहा हूं और वो भी बहुत डिटेल में करा रहा हूं, ठीक है। तो टू kingdom, तो आर्टिफिशियल, नेचुरल और फाइलोजेनेटिक हम लोग बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में कवर करेंगे, क्योंकि क्लासिफिकेशन वाला पोर्शन वहीं पर आता है, वहां मैं आपको अच्छे से रिलेट करके समझा पाऊंगा, ठीक। Algae, bryo, pterido, gymno, angio में डिफरेंस। Algae में एम्ब्रियो नहीं मिलता, ब्रायोफाइट में एम्ब्रियो मिलता है, टेरिडोफाइट में मिलता है, जिम्नोस्पर्म में मिलता है, एंजियोस्पर्म में मिलता है। तो अब आपको याद रखने की जरूरत नहीं है अलग से कहां एम्ब्रियो नहीं मिलता, Algae में, बाकी जगह एम्ब्रियो मिलता है। यहां जाइलम फ्लोएम नहीं मिलते, यहां नहीं मिलते, यहां मिलते हैं, यहां मिलते हैं, यहां मिलते हैं। तीनों में वैस्कुलर टिश्यू किस पार्ट में मिलते हैं? तीनों में वैस्कुलर टिश्यू स्पोरोफाइट वाले पार्ट में मिलते हैं। सीड फॉर्मेशन Algae में नहीं है, ब्रायोफाइट में नहीं है। यहां सीड हैबिट का प्रीकर्सर, मतलब सीड फॉर्म नहीं हुआ, बट सीड बनाने के लिए Plant पहली बार जो heterosporous condition I, precursor to seed habit, वो आपकी टेरिडोफाइट में आई। जिम्नोस्पर्म के अंदर आपका सीड का फॉर्मेशन है, फ्रूट का फॉर्मेशन नहीं है। यहां सीड का फॉर्मेशन है और फ्रूट का फॉर्मेशन भी है। एंथ्रीडिया आपका तीन में मिलेगा, इन दोनों में एंथ्रीडिया नहीं मिलेगा। यहां पर आर्चिगोनिया नहीं मिलता, यहां ऊगोनियम मिलता है, यहां आर्चिगोनियम मिलता है, यहां आर्चिगोनियम मिलता है, यहां आर्चिगोनियम मिलता है, यहां आर्चिगोनियम नहीं मिलता। रूट स्टेम लीव्स Algae में नहीं है, ब्रायो में नहीं है, टेरिडो में है, जिम्नो में है और एंजियो में है। रूट स्टेम लीफ डिप्लॉयड होती है क्योंकि ये स्पोरोफाइट का पार्ट होता है और स्पोरोफाइट डिप्लॉयड होता है। इसकी मेन Plant बॉडी गैमेटोफाइट होती है, हैप्लॉइड। इसकी मेन Plant बॉडी गैमेटोफाइट है, हैप्लॉइड है, इंडिपेंडेंट है, फोटोसिंथेटिक है, फ्री लिविंग है। इसकी मेन Plant बॉडी स्पोरोफाइट है, डिप्लॉयड है, इंडिपेंडेंट है, फोटोसिंथेटिक है, फ्री लिविंग है। इसकी मेन Plant बॉडी भी यही है, इसकी मेन Plant बॉडी भी यही है। तीनों की plant main plant body same है, टेरिडो, जिम्नो और एंजियो। इसका स्पोरोफाइट देखिए, इसका स्पोरोफाइट डिपेंडेंट है, ठीक है, इसका स्पोरोफाइट डिपेंडेंट है किस पे? गैमेटोफाइट पर। पूरी तरीके से भी डिपेंड हो सकता है और पार्शियल भी हो सकता है। पूरी तरीके से लीवर वॉट में था और पार्शियल मॉसेस में था। इसका स्पोरोफाइट डिपेंड, इसका स्पोरोफाइट जो होता है वो इंडिपेंडेंट होता है, इसका स्पोरोफाइट इंडिपेंडेंट होता है, इसका स्पोरोफाइट इंडिपेंडेंट होता है। अब देखिए यहां फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है मोस्टली, यहां इंटरनल, यहां इंटरनल, यहां इंटरनल, यहां इंटरनल। यहां फ्लावर नहीं मिलते, यहां कोन मिलता है, यहां आपका फ्लावर मिलता है।
यहां पर गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट है, यहां गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट है, प्रोटोनीमा वर्ड यूज करते हैं। यहां टेरिडोफाइट में गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट है जिसको प्रोथैलस बोलते हैं, फोटोसिंथेटिक। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि इसका गैमेटोफाइट भी इंडिपेंडेंट है टेरिडोफाइट का, और स्पोरोफाइट भी इंडिपेंडेंट है। इसका गैमेटोफाइट डिपेंडेंट है, फ्री लिविंग नहीं है। इसका भी डिपेंडेंट है, फ्री लिविंग नहीं है। इनके गैमेटोफाइट का फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस नहीं है। टेरिडोफाइट में गैमेटोफाइट भी इंडिपेंडेंट, स्पोरोफाइट भी इंडिपेंडेंट। यहां फर्टिलाइजेशन पानी के थ्रू होता है, यहां मूवमेंट कीमोटैक्टिक होता है। कीमोटैक्टिव का मतलब होता है जब सेल मूव करे, गैमेट मूव करे, पूरा सेल मूव करे, कीमोटैक्टिक। अगर सेल का सिर्फ पार्ट मूव करे, सिर्फ पॉलन ट्यूब मूव करे, chemotropic in response to chemical. तो यहां मूवमेंट कीमोट्रॉपिक होता है क्योंकि यहां मूवमेंट पॉलन ट्यूब का होता है। तो जब फर्टिलाइजेशन पानी की हेल्प से होता है तो इसको जूडियोगैमी कहते हैं, और जब पॉलन ट्यूब की हेल्प से होता है इसको सिफनोगैमी कहते हैं। ये लाइफ साइकिल आप पढ़ लेना खुद। यहाँ हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है, हैप्लॉन्टिक मैं पढ़ा चुका था। ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में हैप्लोडिप्लॉन्टिक होती है, और लाइफ साइकिल मैं आपको पढ़ा चुका हूं। जो लाइफ साइकिल मैंने आपको ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में पढ़ाई है वो हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, और जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की डिप्लॉन्टिक है। ये लाइफ साइकिल में पूरी की पूरी ये हैप्लोडिप्लॉन्टिक है। ये मैंने ब्रायोफाइट के रेस्पेक्ट में एक्सप्लेन किया, इसको पढ़ लेना, पूरा का पूरा पढ़ लेना। देखिए ncert में ये लाइफ साइकिल बनी है, किसके रेस्पेक्ट में एक्सप्लेन किया है मैंने? पहले मैंने इसको किसके रेस्पेक्ट में एक्सप्लेन किया है? मैंने ब्रायोफाइट के रेस्पेक्ट में एक्सप्लेन किया है, ठीक है, ब्रायोफाइट के रेस्पेक्ट में एक्सप्लेन किया है। चलो मैं एक्सप्लेन कर ही देता हूं। हैप्लॉन्टिक तो मैंने कर ही दी थी, डिप्लॉन्टिक और हैप्लोडिप्लॉन्टिक बची है, कर देता हूं। तो ये लाइफ साइकिल कहां मिलती है? ये लाइफ साइकिल ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में मिलती है, और पॉलीसिफोनिया रेड Algae है उसमें मिलती है, ब्राउन Algae एक्टोकार्पस है इसके अंदर मिलती है, ठीक। तो ब्रायोफाइट में हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है। तो ब्रायोफाइट की मेन Plant बॉडी है गैमेटोफाइट, ये रहा आपका गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट पर है एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया, इन दोनों ने बनाए गैमेट्स, प्रोसेस को बोला गैमेटोजेनेसिस। ये देखिए गैमेटोफाइट पर गैमेटोजेनेसिस, दो एरो दिखाए हैं, दो एरो का मतलब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट, दोनों एरो मिल गए तो प्रोसेस को बोला सिनगैमी। क्या बना? जाइगोट बना। मैंने भी जाइगोट बनाया। ब्रायोफाइट की लाइफ साइकिल है, ब्रायोफाइट खोल लो। जाइगोट से क्या बना? एम्ब्रियो बना। एम्ब्रियो से क्या बना? स्पोरोफाइट बना। इन्होंने जाइगोट से सीधा स्पोरोफाइट बनाया, तो जाइगोट से एम्ब्रियो बना, एम्ब्रियो से क्या बना? स्पोरोफाइट बना। स्पोरोफाइट के अंदर का पार्ट था कैप्सूल, कैप्सूल में प्रेजेंट थी स्पोर मदर सेल, उसमें होता था मियोसिस और क्या बनता था? स्पोर। इन्होंने डायरेक्ट स्पोरोफाइट में मियोसिस करके स्पोर बनाया। मैंने अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया कि स्पोरोफाइट के कैप्सूल वाले पार्ट में स्पोर मदर सेल थी जो मियोसिस करके स्पोर बनाता था, और स्पोर के जर्मिनेशन से आपका बना गैमेटोफाइट। अब इसी लाइफ साइकिल को टेरिडोफाइट के रेस्पेक्ट में पढ़ते हैं, इसी लाइफ साइकिल को टेरिडोफाइट के रेस्पेक्ट में पढ़ते हैं।
टेरिडोफाइट की मेन Plant बॉडी स्पोरोफाइट, तो शुरू कहां से करेंगे? स्पोरोफाइट से करेंगे। स्पोरोफाइट पे सीधा ही मियोसिस दिखा दिया। स्पोरोफाइट पर थी स्पोरोफिल, स्पोरोफिल टेरिडोफाइट की लाइफ साइकिल खोलो, स्पोरोफिल पर थे स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया के अंदर, स्पोरेंजिया के अंदर क्या प्रेजेंट थी? स्पोर मदर सेल, उसमें क्या हुआ था? मियोसिस, क्या बना? स्पोर। तो स्पोरोफाइट्स पे बनते हैं स्पोर, स्पोरोफाइट से बने स्पोर, इस तरीके से बने। स्पोर ने जर्मिनेट करके बनाया प्रोथैलस, प्रोथैलस को बोला मैंने गैमेटोफाइट, स्पोर से बना गैमेटोफाइट। प्रोथैलस पर थे एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया, इन्होंने बनाए गैमेट्स। ये देखिए गैमेटोफाइट से गैमेटोजेनेसिस, दो एरो गैमेट्स, और यहां हुआ सिनगैमी, सिनगैमी क्या बना? जाइगोट, और जाइगोट से इन्होंने स्पोरोफाइट बना दिया। मैंने जाइगोट से एम्ब्रियो बनाया और एम्ब्रियो से स्पोरोफाइट बनाया। ये देखिए पूरा का पूरा हो गया। ये लाइफ साइकिल है आपकी डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। कौन सी है? डिप्लॉन्टिक। कहां मिलती है? जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म और फ्यूकस में मिलती है। देखिए समझिएगा, इसमें जिम्नोस्पर्म या एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म के रेस्पेक्ट में बता देता हूं, ठीक है। ये है आपका स्पोरोफाइट, ये रहा स्पोरोफाइट डिप्लॉइड। स्पोरोफाइट पर माइक्रोस्पोरोफिल था, मेगास्पोरोफिल था। माइक्रोस्पोरोफिल पर माइक्रोस्पोरेंजिया था, मेगास्पोरोफिल पर मेगास्पोरेंजिया था। मेगास्पोरेंजिया में मेगास्पोर मदर सेल था, यहां माइक्रोस्पोर मदर सेल था। दोनों में मियोसिस हुआ। मियोसिस होने की वजह से क्या बनी? स्पोर्स बनी, मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर। ये रही आपकी स्पोर। उसके बाद मेगास्पोर ने बनाया फीमेल गैमेटोफाइट, माइक्रोस्पोर ने बनाया मेल गैमेटोफाइट। ये देखिए गैमेटोफाइट बन गया। मेल गैमेटोफाइट से मेल गैमेट बना, फीमेल गैमेटोफाइट से फीमेल गैमेट बना। गैमेटोफाइट पे गैमेटोजेनेसिस हुआ तो गैमेट्स बना। उन गैमेट्स में सिनगैमी हुआ, सिनगैमी हुआ तो जाइगोट बना, और जाइगोट से क्या बना? एम्ब्रियो बना, और एम्ब्रियो से बना स्पोरोफाइट। तो बच्चों चैप्टर क्वालिटी के साथ खत्म हुआ। बहुत मेहनत करके चैप्टर दिया है आपको, बहुत डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया है। कमेंट करके बताइएगा कि आपको लेक्चर कैसा लगा, ठीक है। तो मस्त होके बैठना, चौड़े होके बैठना, स्ट्रेस फ्री होके बैठना, क्योंकि भाई फिर आएगा। Thank you.